वेल दोस्तों मेरी आवाज़ आ रही है क्लियर? बताइए प्लीज़। यस, ये बताइए मेरी आवाज़ आ रही है क्लियर? वेल सो, uh, दोस्तों हम स्टार्ट करेंगे Foreign Trade Policy 2023। uh, ये Foreign Trade Policy uh, यहाँ पे बीजेपी गवर्नमेंट ने अभी नहीं लाई है। वैसे तो कोई ज़्यादा मेजर चेंजेस नहीं है, स्कीम्स वही है, बट आपको ये बता दूँ कि Foreign Trade Policy जो हम अभी डिस्कस करने वाले हैं और वो है यहाँ पे 2023। इससे रिलेटेड नोट्स जो है मैंने मैंने कस्टम मॉडल के एंड में दिया है, वहाँ आप जाके देखो और इतना ही नोट्स आपको पढ़ना है। तो <clears throat> अब आते हैं हमारे डिस्कशन पे और वो है Foreign Trade Policy. तो <clears throat> चलिए शुरू करते हैं Foreign Trade Policy। सबसे पहले तो एक लंबी सांस लीजिए और कहिए जो भी हुआ अच्छा हुआ और जो भी होगा बहुत अच्छा होगा, आए हम कुछ अच्छा करने। तो मेरी आवाज़ सभी को क्लियर आ रही है? बताइए प्लीज़। नाउ आपको ये बता दूं कि अभी हमें Foreign Trade Policy 2023 पढ़नी है। 2023 हमें Foreign Trade Policy पढ़नी है। आ, इस Foreign Trade Policy में आपको ये बताना चाहूँगा कि आ, यहाँ पे लास्ट पॉलिसी से कोई ज़्यादा मेजर चेंजेस नहीं किए, थोड़े प्रोसीजरल चेंजेस किए हैं, बट स्कीम्स वही है जो लास्ट टाइम थी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आपको ये बताना चाहूँगा कि <clears throat> अब ये Foreign Trade Policy वैसे तो बहुत बड़ा है ओके यहाँ पे, पर आपको एक बात बता दूं कि इंस्टीट्यूट ने इसका जस्ट समरी रखा है और जो 50-60 पेजेस इंस्टीट्यूट ने स्टैट्यूटरी अपडेट्स में दिए उसको भी समराइज करके मैंने यहाँ पे दिया है। तो जितना मैंने नोट्स में दिया उतना ही आपको यहाँ पे पढ़ना है। Foreign Trade Policy मेरे साथ इससे ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसका वेटेज पाँच मार्क्स से ज़्यादा आपको नहीं है। Okay, so <clears throat> Foreign Trade Policy में अगर हम देखें तो आ, मैंने इंडेक्स दिया है, हम स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, बहुत सारी स्कीम्स पढ़ेंगे ओके, और यहाँ पे EPCG scheme, EOU, EHTP, NSTP उसके बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ स्टार्ट करते हैं। थोड़ा मैं आ, आपको ये बता दूं कि ये कम्प्लीटली थ्योरी है, I repeat ये कम्प्लीटली थ्योरी है। आ, हो सकता है कि जब मैं एक्सप्लेन करूँ तो आपको बहुत ही थ्योरेटिकल लगे और ऐसा फील हो कि आ, यार इसके डेप्थ में हम नहीं जा रहे, जैसे हम जीएसटी के डेप्थ में गए, जैसे हम कस्टम्स के डेप्थ में गए, तो इसके डेप्थ में हम नहीं जा पा रहे हैं। तो बेटा जा भी नहीं पाएंगे, बहुत सरफेस लेवल पे हमें पढ़ना है क्योंकि जो 600-700 पेजेस की Foreign Trade Policy है, साथ साथ में उसके हैंडबुक्स है ओके, जो प्रोसीजरल एस्पेक्ट्स है ओके, इतना तो हमें पाँच मार्क के लिए पढ़ना है नहीं, टोटल 1000 पेजेस तो हमें पढ़ना नहीं है। हमें इंस्टीट्यूट ने 50-60 पेजेस दिए है, उसको भी मैंने समराइज करके आपको दिया है, आपको इतना ही पढ़ना है। तो हो सकता है कि आपको सरफेस लेवल पे लगे, लेकिन बेटा मैं आपको बता दूं।
कि आपको इससे ज़्यादा पढ़ना नहीं है। ईजी है, अगर आप ध्यान दोगे और मैं जितना पढ़ाऊँगा इतना अच्छे से कर लोगे तो पाँच मार्क्स भी बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि हमारा टारगेट कोई फोर्टी फिफ्टी मार्क्स नहीं है। हमारा टारगेट इस बार अस्सी पार है और अस्सी लाना इसके लिए Foreign Trade Policy का एक मार्क भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। <clears throat> और ये Foreign Trade Policy अभी मैं जितना दे रहा हूँ उतने अच्छे से पढ़ लेना। इससे रिलेटेड क्वेश्चन में जो क्वेश्चन है वो पुराने Foreign Trade Policy पे है, तो वो इग्नोर कर देना। ओके, क्वेश्चन अभी जो मैं थ्योरी आपको बना के दे रहा हूँ समरी, इसमें से ही कुछ आएगा, ठीक है। स्पेशली स्कीम्स पे आपको आएगा और लगभग 80% स्कीम दोनों किस्से में, इसलिए आपको क्वेश्चनर अगर कस्टम्स का आपके पास आएगा अगर उसमें एफटीपी के क्वेश्चंस हो गए तो मैं आपको कहूँगा कि वो रेफर मत करो। आप जितना अभी ये जो भी आपके पास अराउंड 25 पेजेस के आसपास नोट्स आई होगी, बस इतना ही, twenty two, twenty two, twenty five pages के आसपास नोट्स आई होगी, बस इतनी ही आपको पढ़ना है। Is it clear? चलिए तो यहाँ पे <clears throat> हम देखेंगे एक बेसिक स्ट्रक्चर जो एग्जाम में नहीं पूछेंगे पर आपके नॉलेज के लिए जरूरी है। <clears throat> जैसे Foreign Trade Policy गवर्न करता है foreign trade D and R act, development and regulation act. D and R मतलब development, development and regulation act 1992, जिसके तहत Foreign Trade Policy बनाती है, बनाई जाती है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये Foreign Trade Policy बनाई जाएगी। Ministry of commerce and industry जिसके अंडर ये Foreign Trade Policy बनती है, जैसे कस्टम्स और जीएसटी चलता है अपने फाइनेंस मिनिस्टर के अंडर में, तो Foreign Trade Policy जो चलती है वो ministry of commerce and industry handle करता है, जिसमें एक डिपार्टमेंट होता है DGFT, director general of foreign trade, जो ओके पाँच साल की पॉलिसी बनाता है। Foreign Trade Policy 2023 इन्होंने बनाया, फाइव इयर्स पॉलिसी ओके यहाँ पे बनाई जाती है। इसमें क्या होता है हम आगे देखेंगे, जैसे इंपोर्ट से रिलेटेड हमारी पॉलिसी क्या होगी, एक्सपोर्ट से रिलेटेड फॉरेन पॉलिसी क्या होगी। नो डाउट बीजेपी गवर्नमेंट तो इसमें बड़ी एक्टिव है। ओके, तो इंपोर्ट से रिलेटेड पॉलिसीज क्या है, एक्सपोर्ट से रिलेटेड पॉलिसीज क्या है, क्या प्रोहिबिशन है, क्या रिस्ट्रिक्शंस है, ये सब हम Foreign Trade Policy में थोड़ा सरफेस लेवल पर देखेंगे। तो what is the difference between customs and FTP? तो कस्टम्स में आपको बता दूँ कि वो फोकस करता है इंपोर्ट कैसे होगा, क्या प्रोसीजर होगी, कौन से डॉक्यूमेंटेशन आपको देने हैं क्लियरेंस के लिए और ड्यूटी क्या होगी। Foreign Trade Policy इस पे फोकस करता है, मतलब ये रिलेटेड टू एक इंपोर्ट ही है, एक्सपोर्ट ही है, पर ये फोकस करता है कौन से गुड्स अलाउड है इंडिया में, से कौन से गुड्स रिस्ट्रिक्टेड है, कौन से गुड्स प्रोहिबिटेड है। जैसे चाइना से मेडिसिन रिस्ट्रिक्टेड है, कुछ आर्म्स और एम्यूनिशंस प्रोहिबिटेड है, ओके, उसकी कंप्लीट लिस्ट देता है जो जिसको हैंडबुक कहा जाता है, तो उसको उसकी कंप्लीट यहाँ पे लिस्ट हमें प्रोवाइड करता है। ओके, और साथ साथ में सेकेंड हैंड गुड्स लाना है तो क्या नॉर्म्स है क्या नहीं है, प्लस एक्सपोर्ट प्रमोशन स्कीम भी Foreign Trade Policy में आती है, जिसको हम एग्जिम कहते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट पॉलिसी, जो एक्सपोर्टर्स को प्रमोट करने के लिए क्या क्या बेनिफिट्स दिए जा रहे हैं, ये सारे हम Foreign Trade Policy में पढ़ते हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों यहाँ पे <clears throat> DGFT FT foreign trade policy formulate भी करता है।
पूरी डिज़ाइन बनाता है, जैसे 2023 Foreign Trade Policy की डिज़ाइन बनाएगी, उसको कंट्रोल करता है, उसको सुपरवाइज भी करता है। डीजीएफटी जो है सीबीआईसी के साथ, आरबीआई के साथ मिलकर, यहाँ कंटेंट नहीं आया पर आपकी इसमें होगा, सीबीआईसी, आरबीआई और स्टेट जीएसटी डिपार्टमेंट या वैट डिपार्टमेंट, इनके साथ मिलकर ये पूरा ऑपरेट करता है। ओके, पॉलिसीज डीजीएफटी बनाता है, पर मैं आपको कह दूं कि इसका इंप्लीमेंटेशन कस्टम डिपार्टमेंट देखता है। मतलब ये प्रॉपरली, अ, जब कोई गुड्स इंपोर्ट होता है तो Foreign Trade Policies के सारे प्रोविजंस फुलफिल हो रहे हैं क्या, डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट हो रहे हैं क्या, या कोई गुड्स एक्सपोर्ट होता है तो Foreign Trade Policies के डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट हो रहे हैं क्या, ये सीबीआईसी के अंडर में ओके कस्टम डिपार्टमेंट देखता है। पर ड्राफ्ट एफटीपी बनाता डीजीएफटी है, okay, under Ministry of Commerce and Industry. I hope आपको समझा होगा। समझा होगा तो प्लीज यस टाइप कीजिएगा। <clears throat> यहाँ तक यस बताओ प्लीज, समझा तो यस टाइप कीजिएगा। Now next, अब आते हैं यहाँ, okay, introduction of FTP and legislation governing foreign trade. मेरे साथ आप रीड कीजिएगा यहाँ पे। <clears throat> अगर आपने नोट्स की प्रिंट आउट ले लिया होगा तो Ministry of Commerce and Industry, ठीक है, Ministry of Commerce and Industry govern the promotion and regulation of foreign trade in India. यहाँ पे Foreign Trade कैसा होना चाहिए हमारा, इंपोर्ट से रिलेटेड, एक्सपोर्ट से रिलेटेड, जिसको कैसे प्रमोट करना चाहिए, कैसे रेगुलेट करना चाहिए, Ministry of Commerce and Industry handle करता है। In the era of globalization, मेरे साथ रीड करना पड़ेगा क्योंकि मैं पहले कह रहा हूँ कि Foreign Trade Policy बहुत बहुत ईजी है, आपके पांच मार्क मैं तो कहूँगा फ्री के है, ओके, बस थ्योरी है, इसमें समझाने जैसा कुछ ज़्यादा नहीं है। हाँ, जहाँ डिफिकल्ट पार्ट है वो तो मैं समझा दूंगा, पर इतना आपने बीस पच्चीस पेजेस पढ़ लिया, पांच मार्क्स छोड़ना मत, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है। Uh, in the era of globalization, international trade has become a lifeline of an economy, and thus FTP is a set guidelines and instruction issued by central government which specify the policy of export, import, जिसको हम export, import यानी EXIM भी कहते हैं, E X I M, EXIM, that is foreign trade. अब तो ग्लोबलाइजेशन हो गया, कंटिन्यूस इंपोर्ट एक्सपोर्ट चालू है, तो कोई भी गुड्स हमारे यहाँ डंप नहीं कर सकता। चाइना डंप कर रहा है, कोरिया डंप कर रहा है, ओके, कोई वेस्टेज डंप कर रहा है इंडिया में। इंडिया में तो क्या है, सस्ता मिल गया अच्छी बात है, ले लो, ऐसा नहीं है। कार डंप हो रही है यूरोप से, ऐसा नहीं हो सकता। ओके, तो उसकी गाइडलाइंस होनी चाहिए, कौन सा गुड्स इंडिया में आ सकता है, इंडिया से एक्सपोर्ट हो सकता है, उसकी इंस्ट्रक्शंस होनी चाहिए, और ये पूरी गाइडलाइंस और इंस्ट्रक्शन जो है सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करता है, okay, under Foreign Trade Policy. हमें Foreign Trade Policy 2023 पढ़नी है, is notified by the CG under the Foreign Trade Development and Regulation Act 1992, जिसको शॉर्ट में F, F T D R Act कहा जाता है। FTP was earlier called as Export Import Policy, Exim Policy. Now Export Import Policy is referred at FTP, Foreign Trade Policy of country, and it covers area much beyond the export and import. ठीक है, मतलब सिर्फ एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं, इससे रिलेटेड, अ, स्कीम्स भी होती है, प्रमोशन स्कीम होती है, इंडिया के कौन से एक्सपोर्ट्स को प्रमोट करना चाहिए, कौन से सेक्टर को प्रमोशन करना चाहिए, इंडस्ट्री को प्रमोट करना चाहिए, इसमें बहुत सारी बातों का ध्यान रखा जाता है। इवन एक्सपोर्ट से रिलेटेड ट्रेनिंग भी इस पॉलिसी के तहत दी जाती है। Policy is updated every year in addition to changes that are made throughout the year. हाँ, कभी थोड़े थोड़े चेंजेस एवरी ईयर होते हैं, लेकिन बेटा वो चेंजेस हमारे समरी में नहीं है। क्या हुआ कि Foreign Trade Policy हमें क्यों पढ़ना है आपको बताओ क्या, कि जब सीए होने के बाद अगर कोई आपको ये कहे कि एडवांस ऑथराइजेशन स्कीम क्या है या ईपीसीजी स्कीम क्या है, तो स्टूडेंट्स, मुझे याद है ये Foreign Trade Policy क्यों लाया गया, क्योंकि स्टूडेंट्स उसका आंसर नहीं दे, दे पाते थे कि भाई ये ईपीसीजी क्या है, एडवांस ऑथराइजेशन क्या है। तो इंडस्ट्री से एक कंप्लेंट आई इंस्टीट्यूट को और उन्होंने कहा कि भाई ये तुम्हारे जो सीए बन जाते हैं, सीएमए बन जाते हैं या सीएस कर लेते हैं, इनको तो कुछ भी समझ में नहीं आता है फॉरेन ट्रेड का, हमारी इंडस्ट्री तो ग्लोबलाइजेशन में कितना बिजनेस कर रही है, ओके, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रही है। तो फिर हमारे इंस्टीट्यूट ने इसके ऊपर गहन गहन विचार किया और एक समरी डाल दी कि भाई ब्लैंक नहीं होना चाहिए। पर मैं सच में कहूँ तो बहुत सारे सीए स्पेशली इसमें प्रैक्टिस कर रहे हैं Foreign Trade Policy में। ओके, ये भी एरिया बहुत बड़ा एरिया है, पर चलो बेसिक तो आपको पता होना चाहिए। तो सरफेस लेवल पे हमको Foreign Trade Policy का उन्हें दिया है, ठीक है। उसके बाद में पॉलिसीज अपडेटेड एवरी ईयर, थोड़ा बहुत चेंजेस होते हैं Foreign Trade Policy में, और चेंजेस होते हैं तो वो तो मेरे अमेंडमेंट्स में कवर हो जाते हैं। ओके, यहाँ पे in general FTP aim at developing export potential, ये बहुत अच्छी बात है। ओके, बहुत सी बार हमारे इंडिया का पोटेंशियल क्या है एक्सपोर्ट में, कौन से गुड्स में वो अच्छा आ, कर सकता है, मैन्युफैक्चरिंग कर सकता है, हमारे कौन से गुड्स की डिमांड बाहर है, ये बहुत एनालिसिस किया जाता है Foreign Trade Policy में। ओके, जैसे साउथ अफ्रीका में हमारे गुड्स की बहुत अच्छी खासी डिमांड है। ओके, आ, कौन से ए, यहाँ पे एरिया वाइज जैसे कॉटन हुआ, जिसके बाद ऑरेंज हुआ, ओके, या बहुत से इंडस्ट्रियल गुड्स हुए जिसकी डिमांड बाहर है, तो ये पोटेंशियल एरिया यहाँ पे आइडेंटिफाई किया जाता है। ओके, एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया जाता है, वो इंडस्ट्री को, वो एक्सपोर्टर्स को कंटिन्यूस इंसेंटिव दी जाती है, स्कीम दी जाती है कि आप एक्सपोर्ट करो, बढ़ावा दिया जाता है, सब्सिडी दी जाती है। Encouraging foreign trade and creating favourable balance of payment position. Okay, तो ये तो थे कुछ introduction of FTP and legislation governing foreign trade. Sir exam के हिसाब से कितना इंपॉर्टेंट है, कीप इन प्रायोरिटी सी। आपको इसके ऊपर ऐसा कुछ पूछेगा नहीं कि भाई लेजिस्लेशन स्ट्रक्चर बताओ, ऐसे नहीं। जो मैं प्रायोरिटी ए, भाई साहब आपसे अगर ये भी बीस पच्चीस पेजेस पढ़ना नहीं होता है तो मैं जितना इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी ए प्लस को उतना तो भी पढ़ के जाना एटलीस्ट, ठीक है। हाँ बोलो नालायक हो, हाँ बोलो यस, हाँ ठीक है। नाउ अब आते हैं <clears throat> salient features and key attributes of FTP. ये जो है salient features of FTP 2023 priority B में रखना, <clears throat> मैं समझा देता हूँ, जिसके बारे में आगे हम बहुत सारा डिस्कशन करेंगे। ओके, ये सैलिएंट फीचर्स के बारे में आगे बहुत सारा डिस्कशन है। पहला, export import of goods and services is free unless specifically regulated by policy and any other law. Sir ये इसका मतलब क्या है कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट फ्री है? वो तो फ्री है ना सर, आप जो जमाने में जो टाइम पे जन्मे हो वो टाइम पे फ्री है। भाई मैं जो टाइम पे जन्मा था वो जब तब इंपोर्ट एक्सपोर्ट इजी नहीं था, कंप्लीटली रिस्ट्रिक्टेड था। अब भाई धीरूभाई अंबानी की कहानी आपने सुनी होगी कि अलाउड ही नहीं था ज़्यादा, without licence without permission allowed ही नहीं था। सादा हमको एक कोई सादा, आज तो क्या है आप अमेजोन से कोई गुड्स मंगवा लो, आप कोई इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट मंगवा लो, ईजी है, तब इतना ईजी नहीं था। ओके, हर छोटा सा भी गुड्स लाना है, मशीनरी लानी है, रॉ मटेरियल इंपोर्ट करना है तो लाइसेंस चाहिए थे। तो तब का ज़माना बहुत अलग था, पूरे कंप्लीटली रिस्ट्रिक्टेड पॉलिसी थी, हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज में पेमेंट के लिए पैसा नहीं था।
1992 में डॉक्टर मनमोहन सिंह ने ग्लोबलाइजेशन के बारे में सोचा, इकोनॉमी फ्री की, और आज <clears throat> बहुत आसान है भाई, आप अमेज़न से यूएस से मंगवा सकते हो, ऑस्ट्रेलिया से मंगवा सकते हो, बहुत सारी चीज़ें मंगवा सकते हो, दुबई से मंगवा सकते हो। तो ये आसान क्योंकि आप उस ज़माने में जन्मे हो जो ज़माने में ये सारी चीज़ें आसान हो गई है ग्लोबलाइजेशन में। <clears throat> तो export import of goods and services is free unless specifically regulated by policy and any other law. ठीक है। <clears throat> हाँ, कुछ गुड्स पे आज रिस्ट्रिक्शन है पर ज़्यादा नहीं। अगर समझ लो 100% गुड्स जो आज इंडिया में इंपोर्ट होते हैं, एक्सपोर्ट होते हैं, उसमें से 10-15% ऐसे गुड्स हो गए जिसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन डाला हुआ है। बाकी आज कोई भी गुड्स आप बिना कोई लाइसेंस के, बिना कोई परमिशन के इंपोर्ट कर सकते हो, कस्टम ड्यूटी दे दो, बात को खत्म खत्म करो। ठीक है। Second, export import of goods are broadly categorise as free, restricted and prohibited. ये तीनों याद रखना। जब भी कोई गुड्स इंपोर्ट होगा या एक्सपोर्ट होगा तो ये तीन कैटेगरी में डिवाइड होगा। एक फ्री इंपोर्ट्स, फ्री इंपोर्ट का मतलब फ्री कस्टम ड्यूटी नहीं, फ्री इंपोर्ट का मतलब लिखना होगा तो लिख देना, फ्री इंपोर्ट का मतलब without restriction. I repeat, free import का मतलब विदाउट रिस्ट्रिक्शन। तो जैसे आज भी 80% गुड्स ऐसे हैं कि आप विदाउट रिस्ट्रिक्शन इंपोर्ट कर सकते हो, उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। पर लेदर हुआ या कोई एनिमल्स हुए, ओके, जो प्रोहिबिटेड गुड्स है, या आर्म्स और एमिनेशंस हुए, और कोई गुड्स रिस्ट्रिक्टेड है, मेडिसिन रिस्ट्रिक्टेड है, सब्जेक्ट टू कुछ नॉर्म्स चाहिए, तो इसकी लिस्ट गवर्नमेंट एफटीपी में बनाता है कि कौन से गुड्स टोटली फ्री है, कौन से गुड्स रिस्ट्रिक्शन पे है, कौन से गुड्स प्रोहिबिटेड है कि भाई इंडिया में अलाउड ही नहीं है। इसका कंप्लीट लिस्ट जो है यहाँ पे ओके डीजीएफटी बनाता है under FTP foreign trade policy. तो तीन टाइप के गुड्स होते हैं, ओके, कि आप यहाँ पे free, restricted, prohibited. Next, some goods are free for import export but can be imported exported only through state trading enterprises. कुछ गुड्स ऐसे हैं <clears throat> जो इंडिया में आ सकता है, रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, लेकिन वो कोई भी नहीं ला सकता। स्टेट ट्रेडिंग एंटरप्राइजेस से गवर्नमेंट एंटरप्राइजेस हो सकती है, जैसे ऑयल हुआ, क्रूड ऑयल हुआ, ये गवर्नमेंट <clears throat> पीएसयू लाएगी या गवर्नमेंट एंटरप्राइजेस ही लाएगी, दूसरे को अलाउड नहीं है। ओके, जिसको गवर्नमेंट ने परमिशन दिया है, जैसे रिलायंस इंडस्ट्री को परमिशन दिया होगा, शुगर हुआ, पल्सेस हुआ, ऐसे कुछ गुड्स है जो कोई भी नहीं इंपोर्ट कर सकता, क्योंकि अगर कोई भी इंपोर्ट कर ले शुगर, पल्सेस वगैरह, तो वो तो इंडियन डोमेस्टिक मार्केट को डिस्ट्रॉय कर देगा। तो वो इंपोर्ट हो सकता है only state trading enterprises, special licence मिलते हैं स्टेट ट्रेडिंग एंटरप्राइजेस के, और उनको ही अलाउड है, जिसको हम आगे जाके एसटीई कहेंगे, लर्न कर लेना, एसटीई कहेंगे, स्टेट ट्रेडिंग एंटरप्राइजेस। उसके बाद में next, there are restriction on export and imports for strategic health. कोई स्ट्रेटेजिक गुड्स होगा, हेल्थ रिलेटेड गुड्स हो गए, डिफेंस होगा, एनवायरमेंटल गुड्स हो गए, अदर रीजन, तो उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस आ सकते हैं जो रिस्ट्रिक्टेड गुड्स में, जो ये रिस्ट्रिक्टेड गुड्स में फॉलो करते हैं। ठीक है, तो ये जो है रिस्ट्रिक्टेड गुड्स कहे जाते हैं। <clears throat> जनरली ये हेल्थ, डिफेंस, एनवायरनमेंट से रिलेटेड होते हैं। If goods are restricted for import export but not prohibited, government can give a permission or license for specific reasons. अगर गुड्स प्रोहिबिटेड है तो फिर तो अलाउड ही नहीं है। जैसे आ, कुछ गुड्स ऐसे है, आ, कुछ बुक्स है जो प्रोहिबिटेड है, ह्यूमन स्केलेटन है जो प्रोहिबिटेड है, तो कोई गुड्स प्रोहिबिटेड ही आ ही नहीं सकता इंडिया में। कुछ गुड्स है रिस्ट्रिक्टेड, रिस्ट्रिक्टेड है तो गवर्नमेंट लाइसेंस बेसिस पे या परमिशन बेसिस पे अलाउ कर सकता है। ठीक है, exports are promoted to various promotional scheme. हाँ, ये समझ में आगे मैं बहुत सारी एक्सपोर्ट प्रमोशन स्कीम पढ़ाऊंगा जो एग्जाम के हिसाब से बड़ी इंपॉर्टेंट है। Advance authorisation scheme, APCG scheme.
road tax scheme, okay, तो ड्यूटी फ्री एंटाइटलमेंट स्कीम, तो ऐसी बहुत सारी स्कीम्स है जो इंडिया से एक्सपोर्ट करने के लिए प्रमोशन स्कीम दिया गया है, मे बी मैन्युफैक्चरर को दिया है, सर्विस प्रोवाइडर को दिया है, तो ऐसी स्कीम हम आगे पढ़ेंगे। तो वो भी एक फीचर है यहाँ पे एफटीपी का। तो एफटीपी क्या क्या करता है? एफटीपी यहाँ पे रेगुलेट करता है पॉलिसी को। एफटीपी गुड्स की लिस्ट बताता है कौन से फ्री यानी विदाउट रिस्ट्रिक्शन है, कौन से रिस्ट्रिक्ट प्रोहिबिटेड है। एफटीपी ये बताता है कि कौन से गुड्स एसटी के थ्रू ही आएंगे। एफटीपी किस टाइप के गुड्स के रिस्ट्रिक्शंस डालता है, कौन किस टाइप की इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे रिस्ट्रिक्शंस डालता है। उसके बाद में exports are promoted through various promotional scheme. Goods and service to be exported but not the taxes. Goods or services to be exported but not the taxes. Hence, indirect tax on export are either exempted or refunded on both outputs and inputs through application of various scheme in the duty exemption and duty uh, drawback scheme वगैरह। <clears throat> हाँ, सर्विसेज एक्सपोर्ट तो अलाउड है, बहुत सारा एक्सपोर्ट फ्री है, अलाउड है, आप तो इंडियन गवर्नमेंट चाहती कि एक्सपोर्ट करो, लेकिन उसके टैक्सेस में सबको बेनिफिट्स नहीं है। जैसे आज अगर आपने कस्टम पढ़ा होगा तो शेड्यूल टू में कुछ गुड्स है जिसके एक्सपोर्ट पर ड्यूटी आती है, टैक्स आता है, हाँ, लेकिन कुछ केस में रिफंड मिलता है, प्रमोशन मिलता है, एग्जम्पशन मिलता है, जो स्कीम हम आगे देखेंगे। Capital goods can be imported nil duty under EPCG scheme, बहुत ही अच्छी स्कीम है, आगे पढ़ा होगा, ओके, जिसमें ईपीसीजी स्कीम, ओके, यहाँ पे export promotion capital goods scheme, EPCG मतलब export promotion capital goods scheme आगे आएगा, जिसमें कैपिटल गुड्स विदाउट ड्यूटी ला सकते हैं, पर उसके अपने कुछ कंडीशंस है, रिस्ट्रिक्शंस है, वो हम आगे देखेंगे। For units undertaking to export all their production, they are specially scheme so that they can avoid the taxes every stage under the scheme of EOU and SEZ. Okay, ये जो ईओयू के लाइसेंस मिलते हैं, एसईजेड तो यहाँ पे परमिशंस मिलती है, ये सब एफटीपी में मिलती है। ऐसे यूनिट जो स्पेशली ओनली एक्सपोर्ट में इन्वॉल्व है, तो जिसे ईओयू कहा जाता है, या एसईजेड में अगर आप फॉर्म करते हो तो वो सिचुएशन में जहाँ तक देखा जाए <clears throat> तो यहाँ हम ईओयू के स्पेशल परमिशन दी जाती है। Specified cases import get duly exemption, concession, remission for certain special purposes to enable domestic supply to compete with international supply. Supplies of domestic suppliers are treated as deemed exports. Okay, हाँ, डीम एक्सपोर्ट भी हम देखेंगे। जहाँ तक इसमें हम ये भी देखेंगे कि डीम एक्सपोर्ट कब कहा जाता है। जैसे बहुत सी बार डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर डायरेक्ट एक्सपोर्ट नहीं करता है, पर वो ऐसे बंदे को सप्लाई करता है, जीएसटी आपने पढ़ा होगा कि वो ऐसे बंदे को सप्लाई करता है जो फर्दर एक्सपोर्ट कर रहा है, तो डीम एक्सपोर्ट को भी प्रमोशन स्कीम्स इसमें रहती है। एंड एफटीपी 2023 का स्पेशल फीचर यही है, It was announced on 1st of April 2023, which is integrated policy for export import of goods and service. It shall continue to be operation unless otherwise specified or amended. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स है, प्रायोरिटी बी में रखना। सिंपल थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आ सकता है, एक्सप्लेन द फीचर्स और की एट्रीब्यूट्स ऑफ एफटीपी 2023। बेटा समझा होगा तो यहाँ पे या फीचर्स यानी यहाँ पे एस टाइप करो, एस टाइप करो, ठीक है, अगर ये पॉइंट समझोगे। थेरी है, कंप्लीटली थेरी है, <clears throat> इसमें समझाने जैसा ऐसा कुछ ज़्यादा तो नहीं है।
चलिए, administration of FTP. FTP is formulated and controlled and supervised by Director General of Foreign Trade, जिसे DGFT कहा जाता है, and attached office of Ministry of Commerce and Industry, Government of India. G-, DGFT has several offices in various parts of the country which work on the basis of policy formed by headquarters at Delhi. मतलब इसकी बहुत सारी ब्रांचेस हैं और हेडक्वार्टर दिल्ली में है। DGFT issues authorization and a permission for import export as per FTDR, Foreign Trade Development and Regulation Act. FTDR मतलब Foreign Trade Development and Regulation Act. तो बहुत सी बार, अ, लाइसेंसेस होते हैं एक्सपोर्ट प्रमोशन के, जैसे मैं आगे पढ़ा होगा एडवांस ऑथराइजेशन है, ड्यूटी फ्री एंटाइटलमेंट स्कीम है, EPCG स्कीम है, रोड टेप स्कीम है, तो ये इसके स्पेशल लाइसेंस देने की पावर सिर्फ DGFT के पास है। It also grant import export code IC number. IC number आपको पता है, अगर इंडिया में आपको इंपोर्ट करना है, एक्सपोर्ट करना है, तो IC नंबर आपके पास होना जरूरी है, जिसे इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड कहा जाता है। जैसे इनकम टैक्स में पैन होता है, जीएसटी में जीएसटी होता है, वैसे कस्टम्स में आईईसी होता है, पर आईईसी कस्टम्स एक्ट में नहीं मिलता है। आईईसी जो आपको मिलता है वो एफटीपी में मिलता है, ठीक है, और वो डीजीएफटी से मिलता है। Import export code to import exporter as import export without IC number is not permitted unless specifically exempted. DGFT decision is final and binding for interpretation of policy. ये हाईलाइट करना, जो भी पॉलिसी में डिसीजन लेगा डीजीएफटी वो फाइनल रहेगा। You can not file appeal against that. Okay, जैसे कस्टम का कोई होगा या जीएसटी का होगा तो आप ऑर्डर के अगेंस्ट में अपील फाइल कर सकते हैं, पर डीजीएफटी ने जो पॉलिसी बनाई, जो इंटरप्रिटेशन लिया, जो डिसीजन लिए, ओके, वो फाइनल रहेंगे, इसका अपील भी फाइल नहीं हो सकता। Okay, provision in handbook of procedure, appendices, आयात निर्यात forms and classification of any items of import export. Okay, in ITC HS, ITC Indian Tariff Code, ITC मतलब इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं, इंडियन टैरिफ कोड, जिसके आगे बारे में हम आगे पढ़ेंगे। HS, a policy interpretation committee PIC may be constituted aid and advised by DGFT. तो Foreign Trade Policy कैसी होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए, इसकी कमेटी बनती है और वो कमेटी डीजीएफटी के अंडर में बनती है, ठीक है। चलिए, तो ये हमने कुछ इंपॉर्टेंट एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एफटीपी के बारे में देखा, जिसमें डीजीएफटी का सारा रोल क्या होता है। आ सकता है एग्जाम में कि डीजीएफटी का क्या रोल है, तो ये सारे पॉइंट्स आपको लिखने पड़ेंगे। ओके, कि भाई it formulate, control, supervise the FTP. Okay, there are several offices of DGFT, head office Delhi में है। It provides authorization called as license, IEC codes ये प्रोवाइड करता है, decision of DGFT is binding and policy interpretation committee is working under the DGFT. Then चलिए, exemption from policy and procedure. हाँ, कुछ केस में अब भाई Foreign Trade Policy या प्रोसीजर जो होती है उसमें एग्जम्पशन मिल सकता है और ये नो डाउट डीजीएफटी ही डिसाइड करेगा। इन पब्लिक इंटरेस्ट डीजीएफटी में पास द ऑर्डर और ग्रांट एग्जम्पशन एग्जम्पशन दे सकता है, रिलैक्सेशन और relief to any person from any provision of FTP and procedure on the ground of genuine hardship and adverse impact on the trade. तो डीजीएफटी को लगा कि भाई जो एफटीपी के अंदर पुलिस प्रोसीजर फॉलो करना है, इसकी हैंडबुक मिलती है, बहुत बड़ी हैंडबुक है कि आप पर्टिकुलर गुड्स लाओगे तो कौन सा आपकी प्रोसीजर है, कौन से सर्टिफिकेशन चाहिए, उसका ओरिजिन सर्टिफिकेट चाहिए, उसके नॉर्म सर्टिफिकेट चाहिए, इसका पूरा हैंडबुक आता है। तो डीजीएफटी को ऐसा लगा कि नहीं पर्टिकुलर इंडस्ट्री को एग्जम्पशन देना चाहिए या कुछ रिलैक्सेशन देना चाहिए, रिलीफ देना चाहिए, तो डीजीएफटी वो फाइनल कर सकता है। However, DGFT may impose certain conditions after consulting norms committee, EPCG committee and policy relaxation committee. तीन कमिटीज होती है जिसके साथ डीजीएफटी काम करता है। तो जब भी कोई पॉलिसी बनानी हो या कुछ कंडीशंस का रिलैक्सेशन देना हो, एग्जम्पशन देना हो या कुछ कंडीशन ऐड करनी हो, तो ये तीनों कमेटी जो होती है ओके, इनके साथ बातचीत करके ओके वो फाइनल किया जाता है। भाई अब आपका सवाल होगा कि नॉर्म्स कमेटी क्या होती है। तो फॉर फिक्सेशन और modification of product norms under all scheme. Okay, products के नॉर्म्स क्या होते हैं, जैसे आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा कि इनपुट एक्सपोर्ट को प्रमोट करना है तो input output ratio norms fix होता है कि भाई अगर एक गवर्नमेंट ने एक्सपोर्ट को प्रमोट प्रमोशन स्कीम दिया है तो उसमें कितने इनपुट्स लगना चाहिए, कितने रेशियो का इनपुट्स लगना चाहिए, जिसके बारे में बहुत डिटेल में आगे हम बात करेंगे। तो कितने रेशियो का इनपुट लगना चाहिए, ये सारी बातें जो फिक्स करता है वो नॉर्म्स कमेटी फिक्स करता है। ईपीसीजी कमेटी कैपिटल गुड्स से रिलेटेड है, जैसे कोई इंडस्ट्री है जो एक्सपोर्ट के ऑब्लिगेशन लेती है, एक्सपोर्ट करती है और उसको मशीनरीज लाना है, कैपिटल गुड्स लाना है, ओके, क्यों? क्योंकि वो एक्सपोर्ट के ऑब्लिगेशंस ले रही है, वो गवर्नमेंट को कह रही है कि देखो हम एक्सपोर्ट करेंगे, कुछ मशीनरी हमें लाने दो, तो आप कैपिटल गुड्स बिना कस्टम ड्यूटी के ला सकते हो, पर आपको एक्सपोर्ट करने के कुछ ऑब्लिगेशंस लेने पड़ते हैं। ओके, तो ऐसे सिचुएशन में ईपीसीजी कमेटी के साथ मिलकर वहाँ कुछ नॉर्म डिसाइड होते हैं। Policy relaxation committee for all other issues. If importer export is agreed by decision order by any authority in DGFT, a specific request or personal hearing has to be made DGFT. मतलब अब कोई डीजीएफटी के रूल्स, रेगुलेशंस या पॉलिसी से कोई सेटिस्फाइड नहीं है या उसको प्रॉब्लम आ रहा है इंपोर्ट एक्सपोर्टर को, तो वो कोर्ट में नहीं जा सकता। वो जो अप्लाई करेगा वो डीजीएफटी को ही अप्लाई करेगा और डीजीएफटी उसको यहाँ पे ओके हियरिंग देगी, डीजीएफटी हियरिंग देगी। DGFT may consider the request for relaxation after consulting concerned committee and decision convey shall final and binding. अब कोई पर्टिकुलर इंपोर्टर आ रहा है, कैपिटल गुड्स इंपोर्ट करना है और वो एक कुछ फाइनल प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करने के लिए रेडी है और उसको रिलैक्सेशन चाहिए, तो वो डीजीएफटी के पास जाएगा, कहेगा कि मुझे मेरी बात को समझ लो, मुझे कुछ रिलैक्सेशन दो, आपकी प्रोसीजर टफ है, अनड्यू हार्डशिप है। फिर डीजीएफटी उसकी केस सुनता है, उसके बाद कमेटी जो ऊपर दी गई इनके साथ बातचीत करता है और बातचीत करने के बाद फाइनल करता है कि ठीक है ओके आपको इसमें से रिलैक्सेशन दिया जाएगा। Government is committed to easy and speedy redressal of grievances from trade and industry. Okay, settlement commission set up by Department of Revenue is empowered to settle matter of dispute of export obligation also. चलो ठीक है, तो ये हमने देखा रिगार्डिंग टू एग्जम्पशन और policy, exemption from policy and procedure. Okay, ये डीजीएफटी की पावर्स हमने देखी।
नेक्स्ट, यहाँ तक समझ में आ रहा है बेटा? फिर से कहता हूँ, आप मैं जितना समझा रहा हूँ उतना इनफ है। ओके, डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है और एग्जाम में ये याद रखना भी ईजी है, बस आपका थोड़ा अटेंशन चाहिए। स्टूडेंट क्या करते हैं, स्टूडेंट भाई एफ टी पी पाँच मार्क का छोड़ देते हैं, अटेंशन नहीं होता, क्वेश्चन बहुत ईजी पूछे जाते हैं। ओके, तो एग्जाम के हिसाब से मैं तो ये प्रायोरिटी सी में बोलूँगा, आपको वैसे कुछ इतना याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ओके, जो मैं एक कहूँगा एटलीस्ट उतना तो ही पढ़ के जाना, एग्जाम में मार्क्स आपको मिल जाएंगे। येस और नो? येस तो वाई टाइप कीजिएगा बेटा, ठीक है। Other authorities involved. Though FTP is formulated by DGFT, it is administered in close coordination with other agencies as under. ठीक है, अ, मैंने आपको बताया कि सीबीआईसी के साथ मिलकर यहाँ पे, अ, जो है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, जो कस्टम डिपार्टमेंट इंपोर्ट एक्सपोर्ट, जब गुड्स का वैल्यूएशन करना, उसका एग्जामिन करना, ओके, तो डीजीएफटी की पॉलिसी फॉलो हो रही कि नहीं हो रही, ये भी कस्टम डिपार्टमेंट देखता है। Since there is a GST on all goods or service except petroleum product, tobacco product, central GST authority also have to be involved for export where goods have to be cleared with without export. मतलब एक्सपोर्ट के अगर रिफंड लेना है तो नो डाउट वो भी डीजीएफटी के साथ मिलकर काम करना पड़ता है। उसके बाद में आरबीआई के साथ मिलकर specially payment, okay, monitoring import export के पेमेंट रेमिटेंस मॉनिटर होता है। और स्टेट जीएसटी डिपार्टमेंट, जिसे आप वैट डिपार्टमेंट भी कह सकते हो, ओके, तो avoid dual control, some taxable person under jurisdiction of state GST authority will then be controlling authorities here. तो ओके, अगेन ये प्रायोरिटी सी में रखना, okay, just for your knowledge कि डीजीएफटी इन सारे डिपार्टमेंट के साथ मिलकर जो है यहाँ पे काम करता है, ओके, और सारे डिपार्टमेंट मिलकर इस पॉलिसी को कंट्रोल करता है। ठीक है, चलो ठीक, अब यहाँ पे थोड़ा चेंज कर लेना, गलती से आ गया, कंटेंट ऑफ एफटीपी 2023, 2023 ये यहाँ पे चेंज कर लेना। अगर आपके इसमें चेंज होगा तो अच्छी बात है, नहीं तो चेंज कर लेना। FTP 2023, it has 11 chapter giving basic policy and is notified by the central government. Okay, इसमें हैंडबुक प्रोसीजर होते हैं, बड़े-बड़े हैंडबुक होते हैं जिसको एचबीपी कहा जाता है, ओके, पूरी प्रोसीजर उसमें दी जा, जाती है। ओके, तो, अ, ये भी प्रायोरिटी बी में रखो, कंटेंट से रिलेटेड कि एफटीपी का कंटेंट क्या होगा। Okay, it contain 11 chapters covering procedural aspects of policy and is notified by DGFT, amended from time to time as per requirement. Also it contain appendices and आयात निर्यात फॉर्म, मतलब जो फॉर्म्स होते हैं आयात निर्यात के फॉर्म्स, उसके डिटेल्स होती हैं। और standard input output norms, SION, SION याद रखना, स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट नॉर्म जिसको सियोन कहते हैं। जैसे एक एग्जांपल, कोई इंडिया का मैन्युफैक्चरर है और वो शर्ट बना रहा है, ओके, शर्ट बना रहा है और वो शर्ट को एक्सपोर्ट कर रहा है, वो शर्ट को एक्सपोर्ट कर रहा है। तो अगर एक्सपोर्ट यहाँ पे करता है तो बहुत सारे प्रमोशंस मिलते हैं, प्रमोशनल स्कीम्स होती है, आगे मैं पढ़ाऊंगा, प्रमोशनल स्कीम मिलती है, इंसेंटिव मिलता है, प्रमोशनल स्कीम मिलती है। पर एक शर्ट के लिए, ये एक आउटपुट के लिए एक वो स्टैंडर्ड बनाते हैं, और स्टैंडर्ड क्या बनाते हैं कि एक आउटपुट पे ओके लगने वाला इनपुट कितना, तो जैसे एक शर्ट के लिए टू मीटर्स ऑफ फैब्रिक्स लगेगा, तो टू मीटर्स ऑफ फैब्रिक्स इसको लगेगा, तो वन इज टू टू और टू फैब्रिक्स रहेगा।
ओके, तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म फिक्स करते हैं, स्टैंडर्ड फॉर्म फिक्स करते हैं। मतलब क्या? मतलब ये है कि अगर उनको इंसेंटिव देना है इनपुट पे, okay, under export promotion scheme, तो आप तीन मीटर यूज़ करो, चार मीटर यूज़ करो, पाँच मीटर यूज़ करो, उससे कोई लेना देना नहीं टू मैन्युफैक्चर सिंगल शर्ट। वो आपको सारे बेनिफिट्स टू मीटर के हिसाब से ही देंगे, ओके, टू मीटर्स के हिसाब से ही देंगे। तो ये जो नॉर्म्स फिक्स कर, ओके, ये ऑलरेडी नॉर्म्स फिक्स होता है, नहीं तो कोई भी बेनिफिट लेने के लिए ज़्यादा बता देगा कि भाई इनपुट जो है मैंने तो पाँच मीटर यूज़ किया, मैंने तो दस मीटर यूज़ किया, तो कोई भी ज़्यादा बता सकता है। ओके, वेस्टेज हो गया, मैं क्या करूँ, ऐसा नहीं है। ओके, जो भी गुड्स एक्सपोर्ट होते हैं और उसके इनपुट को आपको इंसेंटिव्स मिलते हैं प्रमोशनल स्कीम के तहत, आपको without import, without import duty inputs allow करते हैं, लाने अलाउ करता है, ड्यूटी ड्रॉबैक्स मिलते हैं, तो वो सिचुएशन में इनपुट के ड्यूटी ड्रॉबैक्स मिलते हैं, तो वो सिचुएशन में जो है यहाँ पे वो नॉर्म फिक्स करते हैं। और अगर उन्होंने one is to two fix किया है तो आपको दो मीटर का ही बेनिफिट मिलेगा, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। इसको मैं आगे वर्ड यूज़ करूँगा सियॉन। सियॉन मतलब स्टैंडर्ड इनपुट नॉर्म्स। बेटा अगर समझा होगा तो सियॉन टाइप करो। Okay, various product notified from time to time. Sion, uh, Sion specify the quantity and value of inputs to be used for production of specific export item and corresponding to quantity of output expected. मतलब क्वांटिटी कितनी, कितने वैल्यू का अगर होगा, ये इंपॉर्टेंट बेटा, प्लीज बताइए, समझा कि नहीं समझा सियॉन यानी क्या होता है। तो एक आउटपुट के लिए कितने क्वांटिटी और कितने वैल्यू का आप जो है इनपुट यूज करोगे वो एक स्टैंडर्ड फिक्स होता है। Based on SION, exporter can make duty-free import of inputs required for manufacture of export product under duty exemption scheme like advance authorization. अब जैसे आगे जब मैं advance authorization scheme, DFIA scheme पढ़ाऊंगा, तो ये स्कीम में देखो भाई, यहाँ पे बंदा सामने मेरे सामने बैठा है, ओके, मैं DGFT हूँ, एक्सपोर्टर है, वो कह रहा है कि सर मैं एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, इंडिया की ग्रोथ में मैं हेल्प कर रहा हूँ, मैं फॉरेन एक्सचेंज ला रहा हूँ, मुझे इसके लिए कुछ इनपुट्स इंपोर्ट करना है, तो मुझे इंपोर्ट करने दो विदाउट इंपोर्ट ड्यूटी, क्योंकि मैं एक्सपोर्ट में यूज़ करूंगा, तो वैसे भी आप बाद में ड्रॉबैक दोगे, तो पहले से ही मुझे ऑथराइजेशन दो, परमिशन दो कि आप मुझे एडवांस में ही, एडवांस में ही कुछ इनपुट्स लाने दो विदाउट इंपोर्ट ड्यूटी। तो आप ये तो एक्सपोर्टर गवर्नमेंट के लाडले, मैंने कहा अच्छा तुझे एक्सपोर्ट करना है, हाँ सर मुझे एक्सपोर्ट करना है, ओके मुझे एक्सपोर्ट करना है, अच्छा तो एक्सपोर्ट के लिए तुझे इनपुट लाना है, हाँ सर मैं शर्ट बनाने वाला हूँ, एक्सपोर्ट करना है, मुझे फैब्रिक्स इंपोर्ट करना है और उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी मुझे एग्जम्पशन चाहिए, मुझे प्लीज़ इंपोर्ट ड्यूटी मत लगाओ सर क्योंकि एक्सपोर्ट के लिए यूज़ कर रहा हूँ। तो मैंने कहा ठीक है ला भाई, पर इतनी क्वांटिटी ला सकता है, एक शर्ट के लिए दो मीटर, तो कितने शर्ट एक्सपोर्ट करेगा? तो वो कह रहा है कि सर मैं एक्सपोर्ट करूँगा यहाँ पे दस हज़ार शर्ट, दस हज़ार शर्ट के लिए ट्वेंटी थाउजेंड मीटर्स का तुम फैब्रिक्स ला सकते हो। तो ऐसे नॉर्म्स जो है, एक शर्ट का एग्जाम्पल लिया, आप कोई भी प्रोडक्ट का एग्जाम्पल हो, तो ऐसे स्टैंडर्ड ओके जो सियॉन है वो सियॉन फिक्स करता है यहाँ पे कौन, तो यहाँ पे ओके DGFT फिक्स करता है। भाई साहब समझा क्या सियॉन? समझा होगा तो थोड़ा कष्ट कीजिएगा लिखने का, ओके कि भाई हाँ समझ में आया। तो यहाँ पे सियॉन जो है ये हमने देखा। उसके बाद में ITC, ओके ITC मतलब Indian trade classification code, okay based on harmonise system of nomenclature. अब देखो इनकी जो हैंडबुक होती है HBP, ओके हैंडबुक में ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट दिए, कौन से फ्री आइटम्स हैं, कौन से रिस्ट्रिक्टेड आइटम्स हैं, ओके कौन से फ्री है कि भाई जिसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कौन से रिस्ट्रिक्टेड है, ओके रिस्ट्रिक्टेड है, और कौन से प्रोहिबिटेड है, कौन से प्रोहिबिटेड है। ओके तो समझ लो product A B C D E free है, okay F F I J K restricted है, ओके और आगे।
L M N O P, ये प्रोहिबिटेड है। तो इसको एक कोड आता है, जैसे कस्टम में हम एच एस एन कहते हैं, कस्टम में हम एच एस एन कहते हैं, वो ड्यूटी का कोड होता है। आई रिपीट, वो ड्यूटी का कोड होता है। ओके, और यहाँ पे आ, ये जो है ये एच बी पी का कोड होता है। जैसे समझ लो एट डिजिट कोड होता है, एट डिजिट कोड जो मैंने इसमें भी यूज़ किया हमारे क्वेश्चन में। ओके, तो एट डिजिट कोड ऐसा होता है जैसे zero eight zero two one one zero zero. Okay, ये एट डिजिट कोड होता है। तो एफ टी पी में ये एच एस एन नहीं बोला जाता है। एफ टी पी में जहाँ तक है ये no doubt H S N base ही होता है, लेकिन एफ टी पी में ये इंडियन ट्रेड क्लासिफिकेशन कोड कहा जाता है जो एट डिजिट होता है। अब ऑफिसर या डी जी एफ टी जब रिस्ट्रिक्शन डालता है तो वो ऐसा डालता है कि भाई ये कोड में आने वाला गुड्स को ये प्रोसीजर रहेगी, ओके, ये प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा, ये सर्टिफिकेट्स लाने पड़ेंगे, ओके, ये रिस्ट्रिक्शंस रहेंगे या ये प्रोहिबिशन। यानी जब भी डी जी एफ टी रिस्ट्रिक्शन डालता है, प्रोसीजर बताता है तो या प्रोहिबिशन डालता है, तो वो प्रोडक्ट के नाम नहीं यूज़ करता है, वो वहाँ पे उसका कोड दे देता है जो एफ टी पी का कोड है, कस्टम्स का नहीं। ओके, जो एफ टी पी का कोड है जिसको I T C H S कहा जाता है और कस्टम में हम एच एस एन कोड कहते हैं, इसको I T C H S कहा जाता है। ओके, तो इसमें भी दो शेड्यूल है, जैसे कस्टम में ड्यूटी के लिए कोड अलग, ध्यान सुनिएगा, कस्टम ड्यूटी का एच एस एन कोड अलग और Foreign Trade Policy का कोड अलग, दोनों मैच हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते हैं। इसमें भी दो शेड्यूल होते हैं, शेड्यूल वन इंपोर्ट पॉलिसी से रिलेटेड कोड दिए जाते हैं और शेड्यूल टू एक्सपोर्ट पॉलिसी। तो जब आप हैंडबुक देखते हो तो हैंडबुक में दो मिलती है, इंपोर्ट का और एक्सपोर्ट का। तो जनरली जो एफ टी पी में प्रैक्टिस करते हैं तो पहले हम कोड फिक्स करते हैं कि भाई तेरा कोड, हम प्रोडक्ट का कोड क्या है हमको देखना पड़ेगा। फिर H S N code fix होने के बाद, ध्यान सुनिएगा, H S N code fix होने के बाद फिर उससे रिलेटेड हैंडबुक ओपन करते हैं। हैंडबुक ओपन में उससे रिलेटेड प्रोसीजर क्या है, रिस्ट्रिक्शंस क्या है, गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या है, सब देखा जाता है। कोई इंसेंटिव है क्या, कोई एग्जम्पशन है क्या, कोई रिलीफ है क्या, कोई रिफंड है क्या, क्या इस पे एडवांस ऑथराइजेशन मिल सकता है क्या, इस पे ई पी सी जी मिल सकती है क्या, ये सारी चीज़ें देखी जाती है। Presently most of the goods can be imported without any authorization, मैंने जैसे कहा फ्री है without any licence. Okay, schedule two contain very few products where export is prohibited और restricted. Export of all goods is free, मतलब कुछ ही गुड्स ऐसे जो जिस पे रिस्ट्रिक्शन है, अदरवाइज सारे गुड्स एक्सपोर्ट करना अलाउड है, क्योंकि यहाँ पे जो है, यहाँ पे एक्सपोर्ट गवर्नमेंट को पैसा मिलता है, फॉरेन एक्सचेंज इंडिया में आता है, इसलिए जहाँ तक देखा जाए तो एक्सपोर्ट ऑफ ऑल गुड्स ये फ्री होगा। उसके बाद में S C O M E T SCOMET list is also provided. SCOMET list में आगे मैंने दिया है, ओके, पेज नंबर एट नाइन पे देखोगे, स्पेशल केमिकल, अगर इसका मीनिंग लिखना है तो लिख सकते हो, special chemicals, chemicals, organisms, organism, material, materials, equipment, material, equipment and technologies, technologies, ठीक है। ओके, स्पेशल इसको स्कोमेट कहते हैं, S C O M E T. Okay, तो कुछ ऐसे स्पेशल स्पेशल गुड्स है, केमिकल्स है, ओके, ऑर्गेनिज्म है, मटेरियल है, इक्विपमेंट, टेक्नोलॉजी, इसके ऊपर गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शंस डाला है, लाइसेंस डाला है, तो उसकी लिस्ट भी जो है गवर्नमेंट यहाँ पे डीजीएफटी बनाती है और वो आपको आईटीसी एचएस में पूरा डिटेल्स रहता है। उसके बाद में changes, formulation, addition of new codes in ITC HS code are done by DGFT. कुछ चेंजेस करना है, आईटीसी कोड में चेंजेस करना है तो डीजीएफटी कर सकता है। चलिए, ये हमने देखा। अब आते हैं Foreign Trade Policy versus tax laws. मतलब भाई हमारा जीएसटी लॉ है, कस्टम्स लॉ है और एफटीपी, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या कनेक्शन है, क्या डिफरेंस है, देखते हैं। FTP is closely knit with customs, GST and excise state law of India, but policy provision per se do not override tax laws. ठीक है, ख्याल रहे, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। एफटीपी जब बनाई जाती है तो कस्टम्स एक्ट, जीएसटी लॉ का और कुछ गुड्स पे आज भी एक्साइज लगती है, तो उनका ध्यान को ध्यान में रखते हुए बनाई जाती है, ठीक है। पर एक बात बहुत क्लियर कर दी उन्होंने कि policy provisions per se do not override tax law. अगर कोई पॉलिसी, Foreign Trade Policy और टैक्स लॉ में कॉन्ट्रडिक्शन होता है, ओके, टैक्स लॉ में कॉन्ट्रडिक्शन होता है, देन वो जहाँ तक देखा जाए तो टैक्स लॉ प्रिवेल हो गए ओवर द पॉलिसी, अगर कॉन्ट्रडिक्शन होता है तो। Exemption extended by FTP are given effect by issuing notification under respective tax law, जैसे custom tariff act. Actual benefit of exemption depend on language of exemption notification issued by CBIC. Most of the cases exemption notification refers to policy provision for detailed conditions. ठीक है, जो exemptions FTP में दिए गए वो कस्टम्स में भी दी जाती है, स्पेशली प्रोसीजरल एस्पेक्ट्स एग्जम्पशन जो होते हैं। Ministry of Finance, tax authorities can not question the decision of authorities under the Ministry of Commerce. ये भी अच्छा पॉइंट है कि अगर कोई डिसीजन एफटीपी में लिया जाता है और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स लेता है तो ये क्लियर कर दिया गया है कि उसके ऊपर फाइनेंस मिनिस्टर क्वेश्चन नहीं उठा सकता, ठीक है। हाँ, लॉ में कॉन्ट्रडिक्ट होगा तो फिर टैक्स लॉ प्रिवेल हो गए, लेकिन अगर कोई पॉलिसी बनाई गई तो फाइनेंस मिनिस्टर, अब फाइनेंस मिनिस्टर सोच रहा है यार इसमें तो कस्टम ड्यूटी अच्छा मिल जाता है, ओके, गवर्नमेंट का फायदा हो जाता है, करोड़ का रेवेन्यू हो जाता है, पर Foreign Trade Policy ने मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने डाल दिया कि नहीं, प्रोहिबिटेड गुड्स, रिस्ट्रिक्टेड गुड्स, तो रेवेन्यू कम हो गया कस्टम्स का, कस्टम्स का रेवेन्यू कम हो गया तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस बोल रहा है कि नहीं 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 चलेगा ऐसा, तो ऐसा नहीं हो सकता। ओके, दोनों अगर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने कोई रिस्ट्रिक्शंस डाल दिए, प्रोहिबिशंस डाल दिए, प्रोसीजर्स डाल दिए, तो वो फॉलो करना पड़ेगा। इज इट क्लियर? चलिए उसके बाद में यहाँ पे अगर हम बात करें तो trade facilitation and ease of doing business. DGFT directly, uh, delicately functions as a facilitator of export import. NCTF, National Committee of Trade Facilitation, is constituted to facilitate coordination and implementation, implementation of TFA provision. Okay, trade related कुछ प्रोविजन है, टीएफए का मतलब हम आगे देखेंगे, तो इससे रिलेटेड जो प्रोविजन है उसके लिए एक कमेटी है, ओके, और वह एनसीटीएफ वो भी कोऑर्डिनेट करती है। प्रायोरिटी सी में रखना, एग्जाम में नहीं पूछेंगे।
ठीक है। उसके बाद में aim of national trade facilitation action plan, ठीक है, एन टी एफ ए, ओके, यानी इसको श-, आप शॉर्ट में टी एफ ए भी कह सकते हो कि जैसा अभी हमने ऊपर पढ़ा था टी एफ ए, ओके, तो national trade facilitation action plan, तो उनका एम क्या होता है, improvement of ease doing of business through reduction in transaction cost and time. ये एक स्पेशल एक फैसिलिटेशन एक्शन प्लान होता है एफ टी पी में, जो ये कोशिश करता है कि कैसे एक्सपोर्टर्स बाहर, इंडिया के बाहर बिजनेस इजीली कर सके, ease of doing business, okay, अपनी ट्रांजैक्शन कॉस्ट, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कैसे कम कर सकता है, इसके ऊपर कंटिन्यूस वर्क करते रहता है। Reduction in cargo release time, बहुत सी बार एक्सपोर्ट का कार्गो कस्टम डिपार्टमेंट पर अटक जाता है, दस-दस दिन अटक जाता है, रिलीज नहीं हो पाता है, तो कम से कम उनके टाइम में कैसे रिलीज हो, इस पर भी ये जो ओके एक्शन प्लान बनाता है नेशनल टी एफ ए। उसके बाद में paperless regulatory environment, transparent and predictable legal regime and improved investment climate through better infrastructure, कुछ इसके ऊपर ओके एन टी एफ ए काम करते रहता है। और no doubt N T F A okay जो काम कर रहा है वो एन सी टी एफ यानी national committee of trade facilitation, okay, ये एन टी टी एफ का पूरा प्लान बनाती है, टी एफ ए का प्लान बनाती है, प्रोविजंस बनाती है और ये कमिटी उसके ऊपर वर्क करती है, ठीक है। चलिए okay, trade facilitation measure provided under F T P, यानी टी एफ ए मेजर क्या होते हैं ओके अंडर, uh, एफ टी पी, तो ये देख लेते हैं। ये होता है free passage will be provided to export consignment and there will be, there will not be any seizure of export related stock except exceptional cases. जितना ज़्यादा हो एक्सपोर्ट कंसाइनमेंट ओके के लिए फ्री एनवायरनमेंट क्रिएट करें, फ्री एनवायरनमेंट क्रिएट करें, जल्द से जल्द एक्सपोर्ट हो, एक्सपोर्ट के स्टॉक या गुड्स या ओके, अ, एक्सपोर्ट कंसाइनमेंट ब्लॉक ना हो और उनका सीजर ना हो, ओके, इस पर भी पूरा वर्क किया जाता है। इससे एक्सपोर्ट का एक्सपोर्टर्स डीमोटिवेट ना हो। Single window system to facilitate export of perishable agriculture produce. अगर पेरिशेबल एग्रीकल्चर प्रोड्यूस रहे, जल्दी खराब हो जाते हैं, अगर वो क्लियरेंस नहीं हुआ जल्दी तो, तो उनके लिए सारी फॉर्मेलिटीज़ एक ही विंडो पे हो, सिंगल विंडो सिस्टम उसके लिए बनाया जाता है। DGFT is implementing, implementing the Niryat Bandhu scheme. हाँ, ये निर्यात बंधु स्कीम वर्ड याद रखना। Okay, for mentioning new and potential exporter on intricacies of foreign trade through counseling, training and outreach program, including district as export hub, explain later. Okay, अब मैं आपको ये बता दूं कि ये 2023 स्कीम का स्पेशल ओके, अ, पार्ट है और वह निर्यात बंधु स्कीम। ओके, क्या कर रही है अभी बीजेपी गवर्नमेंट में, जो भी एक्सपोर्टर, अ, यहाँ पे फॉरेन ट्रेड करना चाहते हैं, इंटरेस्टेड है एक्सपोर्ट के लिए, तो उनको काउंसलिंग करना, ट्रेनिंग देना, उनके प्रोग्राम्स ओके वहाँ तक प्रोग्राम्स पहुँचाना गवर्नमेंट के, ओके, जहाँ हर डिस्ट्रिक्ट में एक्सपोर्ट हब बनाए जाएँगे और छोटे-छोटे लोगों को हेल्प किया जाएगा एक्सपोर्ट करने के लिए। जो निर्यात बंधु स्कीम में आएगा तो 2 मार्क के लिए क्वेश्चन आ सकता है निर्यात बंधु स्कीम पे, ओके, तो ये अच्छे से पढ़ के जाना है। DGFT online customer portal provides information for export import including act, rules, policy and procedure. आपको सारे डीजीएफटी यानी एफटीपी का एक्ट, उसके बाद में प्रोसीजर पॉलिसी आपको G O V dot in इस ऑनलाइन वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। DGFT has undertaken many IT initiatives to enable paperless, contactless and transparent environment for availing benefits under export promotion scheme. जैसे मेजर हम चार पांच स्कीम पढ़ने वाले हैं, उसके अंदर में आपको जल्द से जल्द बेनिफिट मिलना चाहिए, इसलिए paperless, contactless and transparent environment के लिए आईटी इनिशिएटिव्स कंटिन्यूस, अभी जीएसटी डिपार्टमेंट हो, कस्टम डिपार्टमेंट हो या एफटीपी डिपार्टमेंट हो, ये सारे अपने प्रोसीजर्स आईटी बेस ला रहा है। Dedicated 24 by 7 help desk facility to put in a place to assist the exporter in filing online application on the DGFT portal and other matter pertaining to FTP. Large number of trade facilitation measures taken by custom department like 24 by 7 custom clearance in specified sea port and airport. कुछ ऐसे पोर्ट है, एयरपोर्ट है जहाँ 24 by 7 custom clearance की फैसिलिटी है। Single window interface of trade SWIFT to lodge clearance document online, मतलब सिंगल विंडो ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स है, आपको हर जगह अलग अलग जगह जीएसटी का डॉक्यूमेंट अलग, कस्टम्स का डॉक्यूमेंट अलग, ओके एफटी के डॉक्यूमेंट अलग, ऐसा नहीं है। सारे डॉक्यूमेंट्स एक जगह दे दो, एक ही जगह ऑनलाइन सबमिट कर दो। ई संचित और e storage and computerise handling of indirect tax document facilitate trader with paperless processing. मतलब आप जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट करोगे वो स्टोर होगा, ई स्टोरेज जिसको कहा जाएगा या ई संचित आप जिसको कह सकते हो। तो ये पेपरलेस प्रोसेसिंग के लिए जहां आप डॉक्यूमेंट सेव कर सकते हो सबमिट करने के पहले। तुरंत कस्टम यानी फेसलेस असेसमेंट है कस्टम्स में। Compliance information portal CIP for information of all clearance related procedure, duties, fees and charges of import export of any goods. इस तरह से बहुत सारी चीजें ट्रेड को फैसिलिटेट करने के लिए, इंपोर्ट एक्सपोर्ट को यहाँ पे प्रमोट करने के लिए बहुत सारी चीजें जो है यहाँ पे उन्होंने दी है। ओके, तो ट्रेड फैसिलिटेशन मेजर्स जो है यहाँ पे यूज किया हुआ है, ठीक है। तो ये दिया गया रिगार्डिंग टू यहाँ एफटीपी। तो अगेन ये थ्योरी पॉइंट्स थे जो हमने यहाँ पे कुछ कवर किए हैं। डन, समझा होगा तो यस बोलिए बेटा। मेरे साथ पढ़ लो, बाद में होगा नहीं। हाँ, मेरे साथ एक बार पढ़ लो और बाद में आपको लर्न करने के हिसाब से एक बार पढ़ना है। अगर आप सोचते होंगे कि बाद में हम थोड़ा देख लेंगे, स्पीड में देख लेंगे, तो होगा नहीं। अभी मेरे साथ बैठो तो अभी हो जाएगा आपका, ठीक है। चलो कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स देख लेते हैं। Authorise economic operator AEO programme of Indian customs. Under this business, ये प्रायोरिटी बी में रखना आ सकता है, short note, AEO programme of Indian customs में। Under this business entity engage in international trade is granted AEO status if it is approved by custom as compliant with supply chain security standard. Customs में स्पेशल ये स्टेटस मिलता है एईओ स्टेटस, जो इंटरनेशनल ट्रेड करता है। बड़ी बड़ी इंडस्ट्री होगी, रिलायंस हो गया, टाटा होगा, इनके पास सब एईओ स्टेटस है। ओके, ये सारे कंप्लायंसेस है और इनका कंटिन्यूस ट्रेड चलता है, इसलिए इनको एईओ स्टेटस रहता है। Such entities are considered as a trusted trade partner of Indian customs. Okay, तो क्या होता है कि इनको बहुत सारी असेसमेंट में, चेकिंग में रिलैक्शन होता है, रिलैक्सेशन होता है। ये ट्रस्टेड पार्टनर कहे जाते हैं।
कस्टम्स के। AEO status holder get extensive benefit including preferential custom treatment in terms of reduce examination. मतलब इनके डाउट होगा तो एग्जामिनेशन होता है, अदरवाइज भाई तुम लोग ओके पार्टनर हो हमारे, ओके तुमको क्या बार बार चेक करना, क्लियर करो। Faster processing, clearance of cargo, deferment of payment duty, इनको ड्यूटी डेफरमेंट फैसिलिटी भी मिलती है। Direct port delivery entry, port से कभी कभी डायरेक्ट एंट्री इनको इनके फैक्ट्री तक हो, का होता है। Enhance board clearance privilege in mutual recognition agreement, partner countries, greater facilitation and self certification. बहुत सी बार, अ, कंट्री ऑफ ओरिजिन का सर्टिफिकेट होता है या जो भी कस्टम्स के सर्टिफिकेट होते हैं ये खुद ही बना लेते हैं, क्योंकि इनको एईओ स्टेटस होता है। ये पढ़ने में ऐसा लग रहा है ठीक है थ्योरी है, पर प्रैक्टिकल लाइफ में ये इतनी बड़ी रियायत है कि तुम्हारा कस्टम क्लियरेंस बहुत फास्ट होता है इससे, ठीक है। AEO program is based on WCO, a safe framework standard. Okay चलो ठीक है, तो ये था एईओ प्रोग्राम से रिलेटेड। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे town of export excellence, TEE, selected town which are contributing handsomely to Indian export by producing goods of specified amount may be granted recognition of TEE. हाँ, जैसे सिलेक्टेड टाउन्स है, अ, मुंबई है, उसके बाद में अभी पुणे है जो एक्सपोर्ट में बहुत अच्छा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, अहमदाबाद है, अब बहुत सारे स्ट-, आपके, आपके स्टेट के सिटीज़ हो गए, टाउन हो गए जो एक्सपोर्ट में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, वो, अ, उनको सिलेक्ट किया जाता है टीई में। They will be provided target support and infrastructure development to maximize their export. उनको पूरी तरह से सपोर्ट दिया जा रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चरल सपोर्ट दिया जा रहा है। ओके, उस टाउन में स्पेशली एक्सपोर्ट हब क्रिएट किए जा रहे हैं। ओके, तो so that maximize their export competitiveness and eleven them, enable them to move up the value chain and also tap new market by granting specified privileges to them. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट, ये एफ टी पी 2023 का स्पेशल, ओके, ये स्कीम्स है, स्पेशल पहले नहीं था पुराने एफ टी पी में, लेकिन ये प्रायोरिटी ए प्लस प्लस में पढ़ के जाना, इस पे 2 मार्क का शॉर्ट नोट आ सकता है। T E E by heart learn कर लेना बॉस, दूसरा कोई ऑप्शन आपके पास नहीं है। ये समझा या नहीं समझा प्लीज बताइए, यस और नो। चलो उसके बाद में बात करते हैं हम स्टेटस होल्डर की। Meaning, status holder are exporter firms recognized as a business leader who have excelled in international trade and have successfully contributed to country's foreign trade. पहले तो स्टेटस होल्डर ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, एग्जाम में पूछा गया है। और एक्सपोर्टर फर्म्स, ये जो बड़े-बड़े एक्सपोर्टर्स होते हैं जो अच्छा खासा एक्सपोर्ट करते हैं, recognise as a business leader, okay, वो एन एक्सपोर्ट लीडर होते हैं, वो have been excelled in international trade and successfully contributed to country in a foreign trade. मतलब ये इतने करोड़ में, बिलियंस में एक्सपोर्ट करते हैं कि यहाँ पे, अ, कंट्री के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है। Next, all exporter of goods, services and technology having an import export code number shall eligible for recognition of status holder. तो ये स्टेटस होल्डर किसको मिलता है? मैं भी एक्सपोर्ट में स्टेटस लेना चाहता हूँ, मैं भी स्टेटस होल्डर में लेना चाहता हूँ, मैं भी सारी फैसिलिटीज यहाँ पे लेना चाहता हूँ, तो ये मिलता किसको है स्टेटस होल्डर? तो दोस्तों ये जो मिलता है यहाँ पे आपके पास आईसी होना चाहिए और आपने कुछ क्राइटेरिया फुलफिल करने चाहिए। अगर आप वो क्राइटेरिया फुलफिल करते हो तो आप ये स्टेटस होल्डर का यहाँ पे बेनिफिट ले सकते हो।
चलिए, तो ये स्टेटस होल्डर देखा आपने, अब इससे रिलेटेड प्रोविजन देखते हैं। आपको स्टेटस होल्डर रिकग्नाइजेशन कब मिलता है? Status holder recognition depend upon export performance. आपका परफॉर्मेंस कितना होना चाहिए, लर्न करना पड़ेगा बॉस, हाँ, कि स्टेटस होल्डर पूरा अच्छे से लर्न करके जाना। Status recognition depend on export performance. Applicant जिसके पास आईईसी है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड है, applicant shall be categorized as a status holder upon achieving the threshold export performance in the current and preceding three financial year as indicated below. अगर नीचे जो एक्सपोर्ट टर्नओवर दिया है वो करंट ईयर में और पिछले तीन साल में अगर वो कर रहा होगा तो वो ओके स्टेटस होल्डर यानी जिसको हम स्टार मर्चेंट होल्डर भी कहते हैं, तो ये स्टेटस होल्डर का वो यहाँ पे ओके रिकग्नाइजेशन ले सकता है और बहुत सारी रियायत ले सकता है इंपोर्ट एक्सपोर्ट पॉलिसी से। पहला वन स्टार एक्सपोर्ट हाउस, अगर आपको वन स्टार का टैग लेना है तो आपका export performance threshold in USD million, okay, मतलब आपका इस साल और पिछले तीन साल कंटिन्यूअस, ओके, अगर थ्री मिलियन यूएसडी, हाँ थ्री मिलियन यूएसडी है उससे कम होगा, सॉरी थ्री मिलियन से ज़्यादा होगा, थ्रेशोल्ड तीन या तीन से ज़्यादा होगा, तो वो केस में आप जो है वन स्टार, ऐसे टू स्टार का फिफ्टीन, थ्री स्टार का फिफ्टी, फोर स्टार का टू हंड्रेड, फाइव स्टार का एट हंड्रेड थ्रेशोल्ड दिया गया। Separate FTP provision from gems and jewellery sector are not relevant for exam, मतलब जेम्स और ज्वेलरी का इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप इतना समझ लो कि स्टेटस होल्डर का अगर शॉर्ट नोट आती है तो पहले आपने मीनिंग लिया, दूसरा ये रिकग्नाइजेशन में लिमिट आपको लिखना पड़ेगा। पुराने एफटीपी में दो बार क्वेश्चन पूछा था, इसलिए आपको लर्न करना पड़ेगा। Point that merit consideration while computing export performance for grant of status holder. वह स्टेटस होल्डर को बेनिफिट्स क्या मिलते हैं? Okay, what are the benefits available, benefits available to status holder. Okay, export performance shall be counted based on FOB of export earning in freely convertible foreign currency और इंडियन रुपीस। ओके, तो उसका एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस जो एफओबी के बेस पे होता है, फ्री ऑन बोर्ड प्राइस, ये freely convertible foreign currency as well as Indian rupees भी कंसीडर किया जाता है। भाई देखो, हम एक्सपोर्ट को प्रमोट क्यों करते हैं? हम एक्सपोर्ट को प्रमोट इसलिए करते हैं क्योंकि वो फॉरेन एक्सचेंज लाता है। आई रिपीट, क्योंकि वो फॉरेन एक्सचेंज लाता है। अब सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर वो फॉरेन एक्सचेंज इंडिया में ला रहा है, सुनिए ध्यान से, अगर वो फॉरेन एक्सचेंज ला, ला रहा है तो आ, उसको इंसेंटिव्स मिलते हैं, उसको या बेनिफिट्स मिलते हैं। पर अगर इनका कुछ पैसा इंडियन रुपीस में भी आता है तो वो भी एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस के इसमें लिया जा सकता है। ये बहुत बड़ा फायदा है कि जनरली फॉरेन करेंसी में आता है तो ही कंसिडर होता है, ओके, पर इंडियन रुपीस में भी आता है तो वो भी कंसिडर किया जाता है। Deem export, FOR value of export in Indian rupees shall be converted in US dollar exchange rate notified by CBSE as applicable first April of each financial year. अच्छा, इनके एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस में अगर ये डीम एक्सपोर्ट करते हैं, ये एक्सपोर्ट नहीं कर रहे, किसी ऐसे बंदे को सप्लाई कर रहे हैं जो एक्सपोर्ट हो रहा है, तो उसकी भी वैल्यू कंसिडर होती है export performance. Granting status export performance will be necessary in all three preceding financial. सिर्फ ये फाइनेंशियल ईयर का थ्रेशोल्ड नहीं होना चाहिए, पिछले तीन साल में भी सेम थ्रेशोल्ड उसने अचीव करना चाहिए। Next, export performance is not transferable among IC holder. अब देखो क्या होगा, समझ लो मेरा ओके थ्री मिलियन का ओके समझ लो टू हंड्रेड मिलियन का एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस किया है फोर स्टार के लिए, मुझे फोर स्टार लेना है, फोर स्टार के अपने बहुत सारे बेनिफिट्स हैं।
अब इसमें क्या हुआ कि मैंने 200 मिलियंस का किया है और मेरी होल्डिंग कंपनी ने ओके 250 मिलियंस का किया है, तो फिर मैं कह रहा हूँ कि ठीक है मेरा परफॉर्मेंस मैं होल्डिंग को ट्रांसफर कर देता हूँ, ऐसा नहीं चलेगा। मेरा परफॉर्मेंस मेरी एसोसिएटेड कंपनी को ट्रांसफर कर देता हूँ, ऐसा नहीं चलेगा। ओके, तो एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस आपका किसी और को ट्रांसफरेबल नहीं होगा। ओके, हाँ, ये जो परफॉर्मेंस है ये परफॉर्मेंस बेटा current year plus previous 3 years, यानी आपका करंट प्लस 3 प्रीवियस ईयर का होना चाहिए, यानी करंट ईयर में भी होना चाहिए प्लस 3 प्रीवियस ईयर में होना चाहिए। इवन दो थ्री प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर लिखा है, पर करंट ईयर का भी स्टेटस इसमें देखा जाएगा। Now export made on re export basis shall not be counted for recognition. हाँ, अब री एक्सपोर्ट क्या होता है? री एक्सपोर्ट होता है यहाँ पे एक्सपोर्टेशन, हाँ री एक्सपोर्ट मतलब एक्सपोर्टेशन आफ्टर इंपोर्टेशन, मतलब पहले इंपोर्ट करो और फिर री एक्सपोर्ट करो, तो वो कंसीडर इसमें नहीं किया जाएगा। जैसे ड्यूटी ड्रॉबैक में हमने ये वर्ड देखा था री एक्सपोर्ट, लिखना हो तो लिख दो। ओके, री एक्सपोर्ट मतलब एक्सपोर्ट, एक्सपोर्टेशन आफ्टर इंपोर्टेशन, उसको कहा जाता है re exportation. Export item under authorisation including S C O M E T SCOMET items would be included. हाँ, ये जो स्टेटस होल्डर है, ये जो मैंने आपको अभी स्कोमेट आइटम दिया था जिसमें इक्विपमेंट, मटेरियल, केमिकल्स वगैरह मैंने कहा था, तो अगर आप स्टेटस होल्डर हो तो वो आइटम आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। To calculate export performance for grant of 1 star house status, exporter by IC holder under micro small enterprises, manufacturing unit having I S, I S O, B I certification, unit located in north, uh, northeastern state including Sikkim, Union Terri-, Territories of Jammu and Kashmir, Ladakh, and export of fruits and vegetables shall be granted double weightage once in any of these categories. तो वो डबल वेटेज स्कीम क्या है वो हमको डिटेल में नहीं जाना है, पर हाँ ओके, अगर सिंगल स्टार हाउस के लिए अगर आप स्मॉल एंटरप्राइजेस हो या कुछ स्पेसिफिक एरिया में हो तो आपके एक्सपोर्ट को डबल वेटेज देके एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस कंसिडर किया जा सकता है। भाई साहब ये लर्न करना पड़ेगा, एग्जाम में पूछा है okay regarding to this export performance, ठीक है, कि, अ, स्टेटस होल्डर के लिए कौन-कौन सी कंडीशंस आपको कंप्लीट करनी है। ओके, ये बेनिफिट्स नहीं है, सॉरी, ये conditions for recognition, conditions for recognition, आपको स्टेटस होल्डर चाहिए तो क्या-क्या कंडीशंस है, ऊपर तो थ्रेशोल्ड लिमिट दिया है पर आपके कंडीशंस फॉर रिकग्नाइजेशन इसमें दिया गया है और ये सारी कंडीशंस आप फिल करें। ओके, तो आप स्टेटस होल्डर कुछ बेनिफिट्स भी ले सकते हो और ये स्टेटस एंजॉय भी कर सकते हो, ठीक है, डन। चलो अब ये प्रिविलेजेस, ओके ये इंपॉर्टेंट है, स्टेटस होल्डर को क्या प्रिविलेजेस है। Authorisation and custom clearance of import export on self declaration basis, practical life में ना इसका बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्या है डिपार्टमेंट के पास बार बार जाओ, डिक्लेरेशन लो, आ, यहाँ पे सर्टिफिकेशन लो, बहुत दिक्कत जाती है। और अगर आप स्टेटस होल्डर हो, क्योंकि आपने वो थ्रेशोल्ड कंप्लीट किया और आपने सारी कंडीशन फुलफिल की, तो सेल्फ डिक्लेरेशन बेसिस पे ही आप क्लियरेंसेस करवा सकते हो। Fixation of input output norms on priority within 60 days by norms committee where SION does not exist and recommended recommends SION to be notified in G, DGFT. देखो सियोन मतलब स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट नॉर्म्स। जो भी गुड्स आप एक्सपोर्ट करते हो, समझ लो आप कोई स्पेशल टाइप का गुड्स एक्सपोर्ट कर रहे हो और आपका सियोन ही नहीं है, क्योंकि जब डीजीएफटी ने सियोन फिक्स किए तो वो सियोन में आपका, क्योंकि नए टाइप का गुड्स है इसलिए डीजीएफटी ने उसका फिक्स ही नहीं किया। तो क्या होता है फिर अप्लाई करना पड़ता है कि मेरे लिए सियोन फिक्स करके दो, मैं कुछ इंपोर्ट करना चाहता हूँ, कुछ इनपुट्स लाना चाहता हूँ, तो प्लीज़ मेरे लिए सियोन फिक्स करके दो। तो उसके लिए बहुत टाइम लग जाता है, कभी-कभी तो तीन तीन चार चार महीने लग जाते हैं। लेकिन आप स्टेटस होल्डर हो तो आपको साठ दिन के अंदर आपका standard output input norms fix कर दिया जाता है। ये बहुत अच्छी रियायत है। साठ दिन के अंदर आपका स्पेशल टाइप का गुड्स होगा जिसका सियोन नहीं होगा तो गवर्नमेंट से फिक्स करके मिल जाता है। उसके बाद में exemption from compulsory negotiation of documents through banks, exceptions are remittance and receipt. बहुत सी बार जो बैंक डॉक्यूमेंट्स है उसमें से बेनिफिट्स मिल जाते हैं। रेमिटेंस एंड रिसिप्ट्स में कुछ एक्सेप्शन आप इंडियन रुपीज में भी पैसा ले सकते हो। उसके बाद में exemption from furnishing bank guarantee in scheme under FTP unless otherwise specified. जैसे जब आप एक्सपोर्ट करते हो तो पैसा कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में लाओगे, उसकी बैंक गारंटी देनी पड़ती है, और अगर आप स्टेटस होल्डर हो तो बैंक गारंटी नहीं लगती है। Two star export houses and above are permitted to establish export warehouses. आप विदाउट ड्यूटी गुड्स रख सकते हो वेयर हाउस में, इंपोर्ट रख, इंपोर्ट गुड्स रख सकते हो वेयर हाउस में अगर आप टू स्टार या अबव हो गए तो। Manufacturer who has also status holder 3 star, 4 star, 5 star will be enabled for self-certify their manufactured goods as originating from India with a view to qualify for preferential treatment under specified agreement. समझ लो कोई गवर्नमेंट का स्पेशल एग्रीमेंट है और स्पेशल प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट आपको चाहिए तो आप कंट्री ऑफ ओरिजिन खुद सर्टिफाई कर सकते हो कि भाई ये इंडिया से बना है, गवर्नमेंट से ये लेटर लेने की जरूरत नहीं है, कंट्री ऑफ ओरिजिन आप खुद सर्टिफाई कर सकते हो सो that आपको यहाँ पे स्पेशल प्रेफरेंस मिले। उसके बाद में status holder shall be entitled to export freely exportable items including gems and jewellery, ये इंपॉर्टेंट है। ओके, अगर आप स्टेटस होल्डर हो तो जेम्स और ज्वेलरी का भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप फ्रीली एक्सपोर्ट कर सकते हो। Article of golds and precious metals भी फ्रीली एक्सपोर्ट कर सकते हो on free of cost basis for export promotion subject to specified annual limit. The status holder will entitled to preferential treatment and priority in handling of their consignment by concerned agency. तो ये very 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 important priority A plus पर भाई लर्न करके जाना बाय हार्ट। ओके, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है कि भाई यहाँ स्टेटस होल्डर को क्या स्पेशल बेनिफिट्स दिए गए हैं। यहाँ तक समझ में आया कि नहीं आया भाई? ठीक है, चलो तो ये हमने देखा स्टेटस होल्डर से रिलेटेड। हाँ, their skill and mentorship obligation, status holder की स्किल क्या और मेंटरशिप ऑब्लिगेशंस क्या। Status holder other than one star export house are being made partner in providing men, okay, mentoring training in international trade to specified number of trainees each year based on status they achieve.
तो उनको ट्रेनर भी बनाया जाता है कि भाई दूसरे लोगों को जाओ ट्रेन करो, तुम इतना अच्छा कर रहे हो, स्टेटस होल्डर हो, तुम्हारा एक स्टेटस है, जो लोग अच्छा नहीं कर रहे उनको ट्रेनिंग करो। गवर्नमेंट के एक पैनल होता है जिसमें उनको पार्टनर बनाया जाता है और इनके ट्रेनिंग प्रोग्राम्स पूरे इंडिया में चलाए जाते हैं। ओके डन, ठीक है। Other miscellaneous provision, developing district as export hub, ये 2023 का इंपॉर्टेंट मूव है कि इन्होंने अब डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए काम करना शुरू कर दिया है। In every district product services with export potential have to be identified and district export promotion committee at district level to be created. मतलब कौन से डिस्ट्रिक्ट में पोटेंशियल है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे अच्छा काम कर रही है, तो कौन से डिस्ट्रिक्ट से हम अच्छा पोटेंशियल दे सकते हैं। ओके, कॉटन जैसे विदर्भ, महाराष्ट्र में विदर्भ हो गया, कॉटन एक्सपोर्ट करना है, कहीं फैब्रिक्स बन रहा है, सूरत में फैब्रिक्स बन रहा है, साड़ीज बन रही है, तो वो डिस्ट्रिक्ट को आइडेंटिफाई करना। ओके, और वहाँ कमिटीज़ बनाना सो दैट कि वहाँ की वो कमिटी उस डिस्ट्रिक्ट के एक्सपोर्टर्स को support they, provide support of export promotion to increase production, grows export, generate economic activity, achieve a goal of Atmanirbhar Bharat, vocal for local and make in India, address the bottleneck of export growth in district. तो ये डिस्ट्रिक्ट से एक्सपोर्ट करने के लिए क्या दिक्कतें जाती है, कहाँ बॉटलनेक हो जाती है चीज़ें, कहाँ फंस जाती है, तो वो आइडेंटिफाई करना, उससे रिलेटेड उनको रियायत देना, ये सारी चीज़ें उसमें होती हैं। District export action plan DAP may be preferred for each district. Two three high potential product service from district may be prioritized and comprehensive plan for their export growth may be prepared and implemented. जैसे बैंगलोर, बैंगलोर हुआ, पूना हुआ, इसमें आईटी सर्विसेज प्रायोरिटाइज की गई है क्योंकि ये सिटी से, डिस्ट्रिक्ट से एक आईटी सर्विसेज एक्सपोर्ट होती है, कुछ प्रोडक्ट जो है इन्होंने प्रायोरिटाइज किया है। तो ऐसे उस पर एक्शन प्लान बनाना, उनको सपोर्ट करना, ट्रेनिंग देना, ग्रोथ के लिए यहाँ पे जो जो भी रिक्वायर्ड चीज़ें हैं उसके लिए उनको हेल्प करना, और कई चीज़ें बॉटल नेक हो रही है तो उनके सॉल्व करना सारे डिस्प्यूट, ये सारी चीज़ें यहाँ पे, अ, डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट प्लान के अंदर होगी। DGFT regional authority will be engaging with all relevant state and central agency in each district. Okay, तो ये था regarding to developing district as export hub. ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये एफटीपी 2023 का स्पेशल प्लान है, ठीक है, इस पे शॉर्ट नोट पूछी जा सकती है। हाँ, next quality complaint and trade disputes, इस पे आते हैं। For import export owner is liable to state the value, quality and description of goods, services, technology, bill of entry and shipping bill. ये तो हमने देखा कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते वक्त ओके गुड्स की वैल्यू, क्वालिटी, डिस्क्रिप्शन ये आपके बिल ऑफ एंट्री में और शिपिंग बिल में देनी पड़ती है। For export certification is needed for quality and specification being in accordance with the export contract. अभी कैसा है कि, अ, भाई इंडिया का क्वालिटी से रिलेटेड नाम खराब नहीं होना चाहिए इंटरनेशनल मार्केट में, तो क्वालिटी से रिलेटेड अगर नाम खराब नहीं होना चाहिए तो अभी बहुत अच्छा काम कर रही है गवर्नमेंट कि तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट एनालाइज करती है और कॉन्ट्रैक्ट एनालाइज करने के बाद उस कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से आपकी क्वालिटी का गुड्स है या नहीं है, ओके, वो चेक करती है, सो दैट कि कल जाके इंपोर्टर नाम बदनाम ना करे इंडिया का, क्योंकि बीच में बहुत पुअर क्वालिटी, अ, फ्रॉम इंडियंस, ओके, ये जो है एक इंटरनेशनल मार्केट में नाम बन गया होगा। हाँ, तो अब आपको उसके सर्टिफिकेशंस लेने पड़ते हैं। Necessary action is prescribe against Hearing exporters importers, मतलब जो एक्सपोर्टर इंपोर्टर्स प्रॉपरली क्वालिटी की गुड्स नहीं दे रहे हैं, इंटरनेशनल मार्केट में फॉल्ट कर रहे हैं, नाम खराब कर रहे हैं, उनके अगेंस्ट में नेसेसरी एक्शंस जो ओके वो भी लिया जाता है। Mechanism is also laid down to resolve complaint trade dispute between foreign buyer and supplier and Indian exporter importer for quality supplied and unethical commercial dealing including non-supply, partial supply, wrong supply, non-payment और non-adherence to delivery. International market में बिजनेस करने के लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या जाता है बताओ क्या आपको? सबसे बड़ा प्रॉब्लम कि हमारे साथ फ्रॉड हो जाएगा, दगाबाजी हो जाएगी, या पेमेंट्स कंडीशन नहीं होगी, क्वालिटी वाला माल नहीं आएगा, हम एक्सपोर्ट नहीं करेंगे, नॉन पेमेंट हो गए। तो इससे रिलेटेड एक मैकेनिज्म एफ टी पी 2023 बना रही है, ओके, जो ये इस डिस्प्यूट रिजॉल्व करने के लिए हेल्प करेगी। ठीक है, committee of quality complaint and trade dispute will be uh, responsible for inquiring and investigating in all quality related complaints and other trade related complaints falling under jurisdiction of prospective RA, RA मतलब regional authority, and take a prompt and effective step to readdress and resolve the grievances. तो ये कुछ क्वालिटी कंप्लेंट प्रोग्राम्स भी Foreign Trade Policy 2023 में फॉलो किए जाएंगे। ठीक है, तो चलिए ये हमने देखा यहाँ पे। नेक्स्ट आते हैं। ओके, तो थेरी है, बोर हो गए <laughs> तो थेरी है बेटा, कोई ऑप्शन ही नहीं। मेरा तो काम था कि जस्ट आपको एक्सप्लेन कर दूं, पर अगर आप अच्छे से रीड करके जाओगे और जो मैं इंपॉर्टेंट कहूँ वो रीड करके जाओगे तो पाँच में से एटलीस्ट दो या तीन मार्क्स तो आप सिक्योर कर ही पाओगे। ठीक है, डन। आ जाओ नेक्स्ट। जैसे मैंने कहा था आपको, okay, SCOMET, S C O M E T, special chemical organism material equipments and technologies, export of dual use item. ये जनरली ड्यूअल यूज आइटम्स होते हैं, कुछ मटेरियल है, कुछ इक्विपमेंट्स है, टेक्नोलॉजीज है, केमिकल्स है, including software and technologies having put potential civilians industrial application as well as use in weapons of mass destruction is regulated under FTP. कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर, टेक्नोलॉजी या dual use item, organism, equipment जो यहाँ पे वेपन्स में यूज़ किए जाएंगे फॉर मास डिस्ट्रक्शन, तो वो सारे आइटम्स पे एफटीपी पूरा ध्यान रखेगी और रेगुलेट करेगी। ये भी एफटीपी 2023 का स्पेशल पॉइंट है। ओके, यहाँ पे उसके ऊपर अब पूरा ध्यान रखा जाएगा। It is either prohibited or permitted under the authorization unless specifically exempted. ऐसे आइटम्स आइदर प्रोहिबिट कर देगी या फिर ओके परमिट करेगी सब्जेक्ट टू ऑथराइजेशन। ऑथराइजेशन मतलब लाइसेंस। इसलिए आप क्यों ना स्टेटस होल्डर हो, लेकिन अगर प्रोहिबिटेड होगा तो फिर तो वो एक्सपोर्ट भी नहीं हो सकता और इंपोर्ट भी नहीं हो सकता। हाँ, अगर वो रिस्ट्रिक्टेड होगा तो आपको लाइसेंस लेने पड़ेंगे और स्टेटस होल्डर होगा तो लाइसेंस लेने की जरूरत नहीं है। Okay, SCOMET list our national export control list of dual use items, munitions and nuclear related items including software and technology and is aligned to control list of all multilateral export control regime and convention. ये न्यूक्लियर रिलेटेड आइटम्स वगैरह इसमें भी कवर किए जाएंगे, जिसके नेशनल एक्सपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में बताया जाएगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे ये हमने देखा स्कॉमेट से रिलेटेड।
चलिए आ जाते हैं provisions regarding to import export. General provision applicable to import export of goods under FTP, foreign trade policy. Before entering into a transaction of import export one need to ascertain. अगर आपको इंडिया में गुड्स इंपोर्ट करना है, एक्सपोर्ट करना है, तो सिर्फ कस्टम्स एक्ट अप्लाई करके कुछ नहीं होगा। फिर से सुनिए, सिर्फ कस्टम एक्ट अप्लाई करके कुछ नहीं होगा, आपको और कुछ चीज़ें जरूरी है पहले देखना। पहला, वेदर आइटम इज फ्री, तो आपको एफटीपी का भी नॉलेज होना चाहिए, एफटीपी में हैंडबुक का भी नॉलेज होना चाहिए, उसका टेरिफ कोड क्या है, हैंडबुक ओपन करो, जाके देखो कि वो जो है उस पर फ्री है या कुछ रिस्ट्रिक्शन डाला हुआ है या वो प्रोहिबिटेड है। ओके, नहीं तो चले इंपोर्ट एक्सपोर्ट बाद में पता चला कि ये तो रिस्ट्रिक्टेड था, ये तो प्रोहिबिटेड था। Whether is required to be traded exclusively through STE, state trading enterprises. अगर ओके वो आप इंपोर्ट करना चाहते हो या एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो क्या आपको अलाउड है या ओनली स्टेट ट्रेडिंग एंटरप्राइजेस को अलाउड है, ये भी आपको देखना जरूरी है। If there is a restriction and authorization is required for import export, import authorizations for actual user only unless there is a condition is specifically dispensed with by DGFT. अगर उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन होगा या उसके ऊपर परमिशन चाहिए या एक्चुअल यूजर कंडीशन पे होगा, मतलब एक्चुअल यूजर कंडीशन यानी क्या, ध्यान से सुनो, एक्चुअल यूजर कंडीशन मतलब जो इंपोर्ट करेगा वही यूज करेगा। बोलो एक बार मेरे साथ फिर से, जो इंपोर्ट लिख देना वहां पे, जो इंपोर्ट करेगा वही यूज करेगा, उसको कहते हैं एक्चुअल यूजर कंडीशन। तो ये आप जरूर देखो कि कोई रिस्ट्रिक्शन है क्या, कोई लाइसेंस चाहिए क्या, या फिर एक्चुअल यूजर कंडीशन पे है क्या कि जो इंपोर्ट करेगा वही यूज करेगा। नेक्स्ट, ऑथराइजेशन यानी licence can be applied for on portal of DGFT using applicant's IC number. Prohibition on import export are imposed for specified countries, organization और इंडिविजुअल। अब आपको प्रोहिबिशन परमानेंट नहीं होता है, हो सकता है कि ये कंट्री को आप एक्सपोर्ट नहीं कर सकते या ये ऑर्गेनाइजेशन एक्सपोर्ट नहीं कर सकती या ये इंडिविजुअल बंदा एक्सपोर्ट नहीं कर सकता, वो आपने जरूर देखना चाहिए। Other product specific prohibitions are also impose, कभी कभी प्रोडक्ट को ही प्रोहिबिशन होता है। Special scheme may be devised to promote and regulate trade and strengthen economic ties with the neighbouring countries. अगर आ, कुछ कंट्री से रिलेटेड हमारी स्पेशल स्कीम्स होती है तो वो भी आप जरूर देखिएगा। Imported goods are required to comply with all domestic laws applicable to domestically produced goods unless exempted. जो डोमेस्टिक लॉ डोमेस्टिक गुड्स को अप्लीकेबल है, सेम गुड्स अगर इंपोर्ट होता है तो उसको भी वो लॉ अप्लीकेबल रहेगा unless exempted. In addition, DGFT may prescribe procedure by public notice to be followed by importer and exporter. चलिए ठीक है, other general provision regarding to import export, ITC HS हमने ये देख लिया। ओके, जो eight digit ITC HS code होता है, और ये सारा इंपॉर्टेंट है, ये टेबल में आने वाली सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट, इस पर आपको एक दो मार्क के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये टेबल में आने वाली सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है बेटा। ओके, ईजी है एफटीपी। मैं आपको ये कहूँगा कि जो मैं इंपॉर्टेंट कहूँ वो अच्छे से करके जाना, एटलीस्ट पढ़ के जाना, पाँच में से दो तीन मार्क्स भी मिल जाए तो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये आईटीसी कोड होते हैं, एट डिजिट कोड होते हैं। ओके, जो same system is use in custom, custom में भी सेम टैरिफ सिस्टम यूज़ किया गया है। ठीक है, Second, state trading enterprises S T E, okay, क्योंकि कुछ गुड्स एस टी ही इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकती है। एग्जाम्पल हो गया यहाँ पे शुगर हो गया, पल्सेस हो गया, ओके, पल्सेस जो एस टी, एस टी के थ्रू ही इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो सकते हैं। ITC HS specify against certain goods that they can be imported or exported only through STE notified by DGFT. Meaning of STE. STE are governmental or non-governmental enterprises. हो सकता है गवर्नमेंटल हो या हो सकता है non-governmental enterprises, including marketing boards which deal in a goods for export or import. Example, Food Corporation of India, ONGC, National Fertilization Limited, Indian Rare Earth Limited. ये कुछ ऐसी एंटरप्राइजेस है जो, अ, गुड्स की एक लिस्ट है, एसटी की गुड्स की एक लिस्ट है और वो इनके थ्रू ही इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो सकती है। DGFT have discretion to issue such authorization to other entity also. जैसे रिलायंस इंडस्ट्री को पेट्रोल के लिए दिया गया है तो अदर इंडस्ट्री को भी लाइसेंस एसटीई के दे सकते हैं और वो गुड्स इन्हीं एंटरप्राइजेस के थ्रू इंपोर्ट एक्सपोर्ट किए जाएंगे। Done. Next, IEC import export code. Okay, ये जैसे पैन होता है, जैसे जीएसटी होता है, वैसे इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड भी होता है। ये टेन कैरेक्टर का अल्फान्यूमेरिक कोड होता है, जो जब भी आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट करोगे तो ये कोड लगता है। ये पैन के बेस पर रहता है। Online application has to be filed for ICE. Specified category of import export exempted from obtaining IC. कुछ हो सकता है कि कुछ लोगों को एग्जम्पशन मिले। IC detail is to be electronically updated every year even if there are no changes, failing which will be deactivated till updation. हाँ, आपको आईसी की डिटेल्स हर साल अपडेट करनी पड़ती है, अगर नहीं किया तो आपका आईसी डीएक्टिवेट हो जाता है। डन। अगर आईसी रिलेटेड शॉर्ट नोट आता है तो ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। Next, mandatory documents for export. जब भी एक्सपोर्ट हो तो कुछ डॉक्यूमेंट साथ में होना जरूरी है, जैसे bill of lading, airway bill, lorry receipt, railway receipt, मतलब डॉक्यूमेंट ऑफ ट्रांसपोर्टर जो हमने कस्टम्स में देखा था, commercial invoice including packing list, okay, क्या क्या पैक किया गया उसकी लिस्ट पूरी, shipping bill, bill of export और पोस्टल यानी शिपिंग बिल यानी एक्सपोर्ट डॉक्यूमेंट। इंपोर्ट के केस में डॉक्यूमेंट ऑफ ट्रांसपोर्टर, इनवॉइस और पैकिंग लिस्ट और बिल ऑफ एंट्री, ये तो बेसिक मैंडेटरी डॉक्यूमेंट जब जब भी इंपोर्ट करोगे या एक्सपोर्ट करोगे तो आपके होने ही चाहिए। For import export of specific goods or specific cases of export import, additional documents may be notified and sought. हाँ, गुड्स वाइज इसके अलावा बाकी सब डॉक्यूमेंट्स आपको कौन-कौन से अटैच करने पड़ेंगे, जैसे मेडिसिन होगा तो ड्रग्स कंट्रोल का डॉक्यूमेंट चाहिए, ओके, तो ऐसे, अ, जैसे कुछ, अ, न्यूक्लियर से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हो गए तो गवर्नमेंट की स्पेशल परमिशन चाहिए, तो वो डॉक्यूमेंट्स हैंडबुक्स में आपको प्रिस्क्राइब किए जाएंगे और डीजीएफटी वो टाइम टू टाइम प्रिस्क्राइब करेगा। ठीक है। Next, penal action and placing an entity denied entity list, DEL. Penal action ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के हिसाब से करके जाना। In following situation person shall be liable to penal action under Foreign Trade Development Regulation Act and rules order made there under FTP and any other law. Authorization holder violate any condition of such authorization. अगर आपको कोई परमिशन दी गई है और कुछ शर्तों पे दी गई है, ऑथराइजेशन मतलब परमिशन और लाइसेंस, परमिशन और लाइसेंस।
अगर आपको कोई परमिशन दी है या कुछ कंडीशंस पे परमिशन दी है और वो कंडीशंस आपने फुलफिल नहीं की, या fail to fulfil export obligation, आपने कोई एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन लिए होंगे जिसके इंसेंटिव लिए होंगे अंडर ऑथराइजेशन स्कीम्स और वो आपने पूरे नहीं किए, fail to deposit the requisite amount within period specified demand notice. Second, any information particular furnished by applicant subsequently found untrue or incorrect. For raising the ethical standard and ease doing business, DGFT provided self-certification system. The applicant in filing up to information particulars under various scheme, और उसमें उसने गलत information दे दी। ओके, ये तो देखा हमने, पिनल एक्शन इस पे की जाएगी अगर आपने ये किया तो। Denied entity list, firm may be place under DL by concern regional authority, DGFT permanent ban कर देंगे उसके ऊपर या कुछ टाइम के लिए बैन कर देंगे। In such case, firm may refuse to grant or renewal of license, authorization, certificate, script, any instrument bestowing financial or fiscal benefit. आगे सब बताओगा आपको। आपको अगर कोई स्कीम दी गई होगी, कोई स्पेशल स्क्रिप्ट दी गई होगी, स्पेशल सर्टिफिकेट दिया होगा जिससे आपको बेनिफिट होने वाला है, वो सब बैन कर दिया जाएगा। All new licenses, authorization, script, certificate, instrument, etcetera will be block for printing, issue or renewal. Firm name can be removed from DL by such RA for reason if firm complete export obligation, pays penalty, fulfill requirement of demand notice issued by RA. हाँ, लेकिन आपने अपने एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन कंप्लीट कर दिए या आपने सारी प्रोविजंस कंप्लाई कर दी तो आपके ऊपर जो रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए वो सारे रिस्ट्रिक्शंस निकाल दिए जाएंगे, वो सारे रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पे निकाल दिए जाएंगे। तो चलिए बेटा, ओके, ये हमने यहाँ पे देखा कुछ प्रोसीजर। यहाँ पे अगर इतनी सारी प्रोसीजर एक साथ ले लूँ तो आप बोर हो जाएंगे, तो अभी ये सेशन यहीं रुकते हैं। ओके, इतना पढ़ो अच्छे से, पढ़ो आप मेरे साथ कर लेना प्लीज़, दस मिनट लगेंगे आपको पढ़ने के लिए, इतना पढ़ो। अब मेन डिस्कशन तो इसके बाद का है, ये तो जनरल प्रोसीजर थी, पर मेन डिस्कशन जो एग्जाम में पूछा जाता है जैसे स्कीम्स है, एडवांस ऑथराइजेशन, DFIS scheme वगैरह, वो ओके यहाँ पे आ, आ, पूछते हैं एग्जाम में, जो आपको बहुत अच्छे से करके जाना है। तो हम ये अब नेक्स्ट सेशन में लेंगे और ये सेशन हमारा कल मॉर्निंग में होगा। लिंक मैं जो है आपको यहाँ पे आ, यस मॉर्निंग में लिंक आपको मैं अपडेट कर दूंगा, ठीक है। नाउ अब देखते हैं provision relating to import of goods, general provision. Okay, यहाँ पे जब भी कोई गुड्स इंडिया में इंपोर्ट होते हैं तो what what is general provision related to import of goods, क्या क्या कौन सी बात है Foreign Trade Policy में आपने याद रखनी चाहिए। अगेन सरफेस लेवल पे इन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है। एक्चुअल यूजर कंडीशन, बहुत सी जगह एक्चुअल यूजर कंडीशन आती है। अब एक्चुअल यूजर कंडीशन क्या होती है? Freely importable goods may be imported by any person without any restriction. If such import require authorization, license, actual user alone may import such goods unless said condition is specifically dispensed with by DGFT.
जैसे एक्चुअल यूजर कंडीशन का मेन ऑब्जेक्ट क्या होता है, आगे कुछ प्रमोशनल स्कीम में आपके प-, पड़ा होगा और उसमें आपने ऑथराइजेशंस लिए, परमिशन लिए, पर उसमें हैंडबुक में क्लियरली लिखा है कि आपको ये परमिशन तभी मिल सकती है जब आप ये खुद यूज़ करोगे, मतलब आप अपने एसोसिएटेड कंपनी को नहीं दोगे। आपने कोई इनपुट खरी-, अ, इंपोर्ट किया है और वो एक्सपोर्ट के लिए इंपोर्ट किया है तो आपको वो खुद को ही यूज़ करना पड़ेगा। Okay, you can not transfer that inputs to anybody else, उसको कहते हैं एक्चुअल यूजर कंडीशन, मतलब actual user alone will use that goods, ठीक है। उसके बाद में second, import of specific categories of goods. अब कुछ स्पेसिफिक कैटेगरीज के गुड्स अगर लाना है तो उससे रिलेटेड जनरल प्रोविजंस क्या है। जैसे आप सैंपल इंपोर्ट करते हो, इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सैंपल इंपोर्ट कर सकते हो, तो ये sample, import of sample of restricted item is allowed without import authorization except defence security items need, uh, uh, security items, seeds, bees and new drugs. अब मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ, जो फ्री ला सकते हो, फ्री मतलब जिस पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, उस वो तो सैंपल का कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लेके आ जाओ, जो कस्टम ड्यूटी होगी वो कस्टम ड्यूटी तो आपको देना पड़ेगा। ओके, नाउ अगर कोई, अ, ऐसे आइटम्स है जो रिस्ट्रिक्शंस में आते हैं तो, अ, restricted items allowed without import authorization except defence security items, seeds, bees and new drugs. ये आइटम छोड़ के आप अगर एज अ सैंपल लाना चाहते हो तो रिस्ट्रिक्टेड आइटम्स आप ला सकते हो, उसके लिए स्पेशल ऑथराइजेशन या लाइसेंस लेने की जरूरत नहीं है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Duty free import of sample up to 3 lakhs for all exporters shall be allowed subject to notified terms and condition. अगर आप एक्सपोर्टर हो, ध्यान से सुनिएगा, अगर आप एक्सपोर्टर हो तो फिर आप, अ, इंपोर्ट के सैंपल्स बुलवा सकते हो अप टू 3 लाख, जिसके ऊपर ड्यूटी नहीं लगेगी, लेकिन बेसिक कंडीशन है कि आप एक्सपोर्टर होने चाहिए और अदर कंडीशंस तो आपको फुलफिल करनी चाहिए पड़-, पड़ेगी। तो सैंपल्स रिलेटेड मेजरली दो पॉलिसी याद रखना है। अगर आपका गुड्स रिस्ट्रिक्टेड है और एज अ सैंपल आ रहा है, ओके, इंपोर्ट हो रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, उसके लिए लाइसेंस या ऑथराइजेशन लेने की जरूरत नहीं है। और आप 3 लाख तक विदाउट ड्यूटी सैंपल ला सकते हो अगर आप एक्सपोर्टर्स हो और बाकी सारी कंडीशंस फुलफिल करते हो। गिफ्ट से रिलेटेड जनरल प्रोविजन क्या है? जब इंडिया में आप एज अ गिफ्ट इंपोर्ट करते हो तो उससे रिलेटेड जनरल प्रोविजन क्या है? Import of gift including those purchase from e commerce portal, मतलब आपने अमेजॉन से परचेस किया या कोई भी ई कॉमर्स पोर्टल से खरीदा थ्रू पोस्ट और courier where custom clearance is sought as a gift is prohibited except rakhi and life saving medicine. तो कोई भी गिफ्ट आप ई कॉमर्स पोर्टल से अगर पोस्ट या और आप उसका क्लियरेंस एज अ गिफ्ट कर रहे हो, अब थोड़ा इसमें कंफ्यूज मत होना। अगर आप कोई गुड्स कुरियर से ला, लाना चाहते हो, पोस्ट से लाना चाहते हो और अमेजोन से खरीदा है, तो उसमें रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप लाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ओके, पर उसका आपको बिल ऑफ एंट्री या पोस्ट क्लियरेंस, अ, करना पड़ता है, जिसकी ड्यूटी देना पड़ता है, कुरियर क्लियरेंस करना पड़ता है, जिसका क-, क्लियरेंस डॉक्यूमेंट्स आपको लेबल वगैरह जो होता है, जो फॉर्मेलिटीज़ होती है जैसे कस्टम्स में हमने देखी, वो फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करो और उसकी वैल्यू डिक्लेयर करो और उस वैल्यू को डिक्लेयर करके यहाँ पे ओके उसका कस्टम ड्यूटी पे कर दो। लेकिन अगर आप कस्टम क्लियरेंस करना चाहते हो as a gift, okay as a gift मतलब ये गिफ्ट है, वैल्यू नहीं इसकी, तो वो प्रोहिबिटेड है। हाँ, आप राखी और लाइफ सेविंग मेडिसिन ला सकते हो, उसको भी उन्होंने लिमिट दी है। पर हाँ, राखी वगैरह जैसे अब रक्षाबंधन है, राखी आ रही है और राखी आई जिसकी वैल्यू क्या लगाओगे आप, आप उसकी वैल्यू डिक्लेयर नहीं कर रहे हो, तो राखी अलाउड है एज अ गिफ्ट, जिसके ऊपर आपको कस्टम ड्यूटी देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, या लाइफ सेविंग मेडिसिन है कस्टम ड्यूटी देने की ज़रूरत नहीं है। पर बाकी सारे प्रोडक्ट एज अ गिफ्ट नहीं बुला सकते आप, जिसमें आप, आप नॉर्मल क्लियरेंस करोगे, कस्टम ड्यूटी पे करोगे, उसकी वैल्यू डिक्लेयर करोगे, ठीक है। उसके बाद में gift can be imported on payment of applicable custom duties. हाँ, जो गिफ्ट आपको अलाउ किया है, क्या अलाउ किया है, राखी, लाइफ सेविंग मेडिसिन, एक सर्टन लिमिट से ज़्यादा अमाउंट होगी तो उसके ऊपर भी कस्टम ड्यूटी देना पड़ेगा। If duty leviable of rakhi is up to 100, no duty shall be collected. Okay, अगर 100 रुपये का ड्यूटी आ रहा है यहाँ पे राखी पे तो फिर छोड़ दिया जाएगा, और राखी बड़ी महँगी होगी और वो एज अ गिफ्ट आई होगी तो वो सिचुएशन में आपको कस्टम्स ड्यूटी या लाइफ सेविंग मेडिसिन होगी तो वो केस में आपको कस्टम ड्यूटी देना पड़ेगा। Passenger baggage, no doubt. Okay, following are allowed to be imported as a part of passenger baggage without authorization, subject to baggage rule. बहुत सी बार बैग्स में मैं ये गुड्स, गुड्स ला रहा हूँ, वो पर्टिकुलर आइटम्स ला रहा हूँ, ये सवाल होते हैं लोगों के। तो, अ, मुझे पूछते हैं कि सर ये बैगेज में अलाउड है क्या? बैगेज में सिर्फ बैगेज रूल, ऐसा नहीं कि सिर्फ बैगेज रूल आपको फॉलो करना है, आपको ये भी देखना है कि Foreign Trade Policy में वो हैंडबुक ओपन करना है। अब इतना कहते हैं, ये भी पढ़ लो तो आपके लिए बहुत है, कहाँ वो इतनी बड़ी हैंडबुक पढ़ोगे, पर जैसे आपके नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, वो हैंडबुक जो है आप देखना पड़ेगा कि वो हैंडबुक में एज अ बैगेज अलाउड है क्या। हाँ, अगर अलाउड है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, साथ साथ में आपको बैगेज रूल्स भी फॉलो करने पड़ेंगे। और अगर कोई गुड्स आप बैगेज में लाते हो तो आपको वैसे तो ऑथराइजेशन यानी परमिशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। Bonafide household goods and personal effect, इसके लिए कोई परमिशन नहीं चाहिए। बोनाफाइड गिफ्ट या personal effect as per baggage rule एक लिमिट के बाद आपको कस्टम ड्यूटी देनी पड़ेगी, तो वो आप ला सकते हो। Sample of items freely imported under FTP, ऐसे सैंपल्स आप बैगेज में ला सकते हो जिसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, फ्री इंपोर्ट अलाउड है और प्रोहिबिशन नहीं है। Any items including sample prototype of items whose import policy is restricted और प्रोहिबिटेड। ओके, अगर कोई सैंपल है जिसका इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन में आता है या प्रोहिबिशन में आता है और ये channelise through ST are not permitted as a part of baggage except where valid authorization.
ठीक है। And third, drawings, patterns, label, price tags, buttons, belt, trimming, embellishment required for export imported as a part of passenger baggage of exporter coming abroad up to prescribed value limit. Okay, कुछ लिमिट तक ये भी आइटम्स आप ला सकते हो। तो पैसेंजर बैगेज के लिए बेसिकली आपको बैगेज रूल फॉलो करना है। अगर ब्रॉड सेंस में देखा जाए तो Foreign Trade Policy में आप ओके गुड्स ला सकते हो विदाउट, यहाँ पे एज अ बैगेज ला सकते हो विदाउट परमिशन। उसमें आप हाउस होल्ड या पर्सनल इफेक्ट ला सकते हो। लेकिन अगर आइटम रिस्ट्रिक्टेड है, प्रोहिबिटेड है या एसटी स्टेट ट्रेडिंग एंटरप्राइजेस के हो गए, तो वो केस में आपको एज अ बैगेज लाना तभी अलाउड होगा अगर उसके लिए आप स्पेशल वैलिड परमिशन लेते हो। और बाकी ड्राइंग पैटर्न वगैरह कुछ वैल्यू तक आप एज अ बैगेज में ला सकते हो। ठीक है। Re-imported of repaired goods, capital goods, equipments, component parts and accessories, whether imported or indigenous, except those restricted under ITC, may be sent abroad for repair, testing, quality improvement, upgradation or standardization of technology and re-imported without any authorization. मतलब अगर कोई कैपिटल गुड्स आपका स्पेशली कैपिटल गुड्स होगा, इक्विपमेंट होगा, कंपोनेंट पार्ट्स और एसेसरीज हो गए, इस कैटेगरी के गुड्स हो गए जो आपने इंडिया में बनाए होंगे या इंडिया में पहले कभी इंपोर्ट किए होंगे, सुनना, जो आपने इंडिया में बनाए होंगे या इंडिया में पहले कभी आपने इंपोर्ट किए होंगे, ऐसे गुड्स पर वो यहाँ पे आईटीसी में रिस्ट्रिक्टेड नहीं चाहिए। ऐसे गुड्स आप बाहर भेज सकते हो, कौन से पर्पस के लिए? Repair, testing, quality improvement and upgradation और स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ टेक्नोलॉजी एंड उसको वापस में री इंपोर्ट कर सकते हो, जिसके लिए कोई भी परमिशन लेने की जरूरत आपको नहीं है। Goods used in a project abroad. Project contractor after completion of project abroad may import without authorization goods including capital goods used in the project, provided that they have been used at least for 1 year. अगर आपका कोई प्रोजेक्ट इंडिया के बाहर चालू है और वहां आपने कोई कैपिटल गुड्स वगैरह खरीदे होंगे उस प्रोजेक्ट के लिए, तो प्रोजेक्ट खत्म होने के बाद बिना कोई परमिशन के आप इंडिया में ला सकते हो, पर एटलीस्ट ओके आप जो है 1 ईयर बाहर यूज होना चाहिए। उसके बाद में प्रोटोटाइप, न्यू और second hand prototype, second hand sample may be imported without authorization, मतलब उसके लिए कोई स्पेशल परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, on following condition. Importer is actual user industrial, जो उसने प्रोटोटाइप लाया या सेकेंड हैंड प्रोटोटाइप लाया या सेकेंड हैंड सैंपल लाया तो उसने खुद यूज करना चाहिए। ओके, ये पहली कंडीशन है। दूसरा, he is engage in the production of और having industrial licence letter of intent for research in an item for which prototype is sought for product development and research. Okay, ये प्रूव होना चाहिए कि वो उस प्रोटोटाइप को यूज करके प्रोडक्शन प्रोसेस में यूज करने वाला है, और हैविंग इंडस्ट्रियल लाइसेंस और letter of intent for research, मतलब एक लेटर ऑफ इंटेंट उसका होना चाहिए कि भाई मैं रिसर्च के लिए यूज करने वाला हूँ प्रोटोटाइप, तो उसको अलाउ होगा। Importer file self declaration of that effect to the satisfaction of custom authority, कि भाई वो प्रोडक्शन के लिए यूज करेगा या उसके रिसर्च के लिए यूज करेगा और उसका सेल्फ डिक्लेरेशन उसको देना पड़ेगा। चलिए, उसके बाद में metallic waste and scrap, import of any form of metallic waste scrap subject to condition that it will not contain hazardous or toxic waste or radioactive contaminated waste scrap containing radioactive material, arms, ammunition, mines, shells, live and used cartridge or any other explosive material in any form otherwise. India में आप मेटेलिक वेस्ट और स्क्रैप विदाउट ऑथराइजेशन आप ला सकते हो, पर कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है कि उसमें hazardous, toxic waste, radioactive contaminated waste scrap या फिर arms, ammunition, mines, shells, live और कैटरेज एनी अदर एक्सप्लोसिव मटेरियल उसमें नहीं होने चाहिए। और सेकेंड हैंड गुड्स के रिलेटेड हमारी क्या पॉलिसी है, ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। तो चलिए जनरल पॉलिसी क्या है। जनरल पॉलिसी जहां तक देखा जाए सैंपल, भाई सैंपल आप जो फ्रीली इंपोर्टेड आइटम से ला सकते हो, रिस्ट्रिक्टेड आइटम्स हो गए ओके, तो आप एज अ सैंपल उसे बिना परमिशन के ऑथराइजेशन के ला सकते हो, except defence security items, seats and etcetera. चलो फटाफट मेरे साथ रिवाइज कर लो। अ, अ, ड-, आप ड्यूटी फ्री मतलब बिना ड्यूटी के 3 लाख तक एक्सपोर्टर स्पेशली सैंपल ला सकता है। अगर गिफ्ट की हम बात करें तो import of gift, uh, by post और कुरियर प्रोहिबिटेड है। आप एज अ गिफ्ट अगर आप डिक्लेयर कर रहे हो तो आपको वैल्यू डिक्लेयर करनी पड़ेगी, कस्टम ड्यूटी देनी पड़ेगी। Rakhi and life saving medicine आप एज अ गिफ्ट ला सकते हो, वो भी एक सर्टन वैल्यू तक ला सकते हो, जैसे राखी अप टू हंड्रेड, ओके, ड्यूटी देने की जरूरत नहीं है। इसके ऊपर अगर वैल्यू होगी तो अ, अ, क्यों ना वो गिफ्ट हो, आपको ड्यूटी देना पड़ेगा। पैसेंजर बैगेज की बात करें तो आप बैगेज में सारे गुड्स इंपोर्ट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, जो बोनाफाइड होने चाहिए और पर्सनल इफेक्ट होने चाहिए एज पर बैगेज रूल आप कुछ लिमिट तक ला सकते हो। लेकिन जो गुड्स पे रिस्ट्रिक्शंस है, प्रोहिबिशंस है या स्टेट ट्रेडिंग एंटरप्राइजेस के गुड्स है, उसके लिए आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। और drawings, pattern, labels, price tags वगैरह वगैरह होगा तो ऐसे केस में कुछ वैल्यू तक आप ला सकते हो। अ-, अगर कोई आपका इंडिया का कैपिटल गुड्स होगा, इंडिया में बनाया होगा या इंपोर्ट किया होगा, कंपोनेंट्स हो गए, एसेसरीज हो गए, आप बाहर रिपेयर के लिए, टेस्टिंग के लिए या कोई प्रोसेसिंग के लिए भेज सकते हो और वापस री इंपोर्ट कर सकते हो बिना किसी परमिशन के। Goods use as project abroad, yes, आप कोई प्रोजेक्ट के लिए कैपिटल गुड्स बाहर यूज कर रहे थे और वो आपको इंडिया में लाना है तो बिना परमिशन के आप ला सकते हो, कस्टम ड्यूटी तो देनी पड़ेगी लेकिन आप बिना परमिशन के ला सकते हो। ओके, एटलीस्ट आपने लास्ट 1 ईयर इसको यूज किया हुआ है। नाउ नेक्स्ट प्रोटोटाइप्स। प्रोटोटाइप्स आप इंडिया में इंपोर्ट कर सकते हो, अ, विदाउट परमिशन, लेकिन वो एक्चुअल यूजर कंडीशन पे जिसने लाया उसको यूज करना पड़ेगा, उसको अप्रूव करना पड़ेगा कि वो प्रोडक्शन में यूज कर रहा है या लेटर ऑफ इंटेंट देना पड़ेगा कि वो रिसर्च में यूज कर रहा है। ओके, और उसका सेल्फ डिक्लेरेशन उसको देना पड़ेगा। मेटेलिक वेस्ट और स्क्रैप से रिलेटेड आप इंपोर्ट कर सकते हो, उसके लिए कोई स्पेशल परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। जो कस्टम ड्यूटी है वो कस्टम ड्यूटी आपको देना पड़ेगा, पर आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा कि वो हजार्डियस टॉक्सिक वेस्ट या radioactive contaminated waste scrap containing radioactive material, arms और एमुनिशन एक्सेट्रा उसमें नहीं होने चाहिए। अब जो आपको एग्जाम के हिसाब से अच्छे से पढ़ के जाना है वो है सेकंड हैंड गुड्स से रिलेटेड।
Second hand goods, capital goods and other than capital goods. सबसे पहले बात करते हैं कैपिटल गुड्स। क्या हम इंडिया में कोई भी सेकेंड हैंड गुड्स ला सकते हैं? देखो उसके ऊपर Foreign Trade Policy बहुत क्लियर है। अगर सेकेंड हैंड गुड्स बहुत इजीली फ्रीली अलाउ कर दिया गया तो इंडिया में ओके पूरी कंट्रीज अपना ई वेस्ट इंडिया में डंप कर देगी और सारा वेस्ट पूरा ई वेस्ट इंडिया में आ जाएगा। इसलिए हमारी फॉरेन पॉलिसी बहुत स्ट्रिक्ट है regarding to second hand goods. अगर second hand goods capital goods होगा तो देखते हैं क्या पॉलिसी है। Restricted for import and required authorization and fulfillment of specified condition. Yes, restriction है और आपको स्पेशल परमिशन लेनी पड़ेगी। ओके, if any. अगर वो एयर एसी होगा, डीजल जनरेटिंग सेट होगा, डेस्कटॉप कंप्यूटर सेकेंड हैंड हो गए, रिफर्बिश रिकंडीशन स्पेयर्स और रिफर्बिश पार्ट और पर्सनल कंप्यूटर लैपटॉप होगा, रिफर्बिश लैपटॉप भी, क्योंकि ई वेस्ट इंडिया में नहीं होना चाहिए। ऑल नोटिफाइड इलेक्ट्रॉनिक और IT goods, और इसमें कोई गुड्स नोटिफाई हो सकता है। तो AC, DG set, computer, laptop, ये रिफर्बिश रिकंडीशनिंग भी होगा और सेकेंड हैंड होगा तो रिस्ट्रिक्टेड है। अगर इंडिया में इंपोर्ट करना है तो इसका आपको यहाँ पे परमिशन लगेगा। फ्री फॉर इंपोर्ट, ऐसे कौन से सेकेंड हैंड कैपिटल गुड्स है जो फ्रीली अलाउड है? Refurbish, reconditioning spare of capital goods for which chartered engineer certificate existence reduce 80% residual life. कोई ऐसे कैपिटल गुड्स हो गए ये चार छोड़ के जो मशीनरीज इक्विपमेंट्स हो गए जिसकी लाइफ 80% से ज़्यादा अभी भी बाकी है और वो रिफर्बिश है और इसके लिए चार्टर्ड इंजीनियर का सर्टिफिकेट लगेगा। And all other second hand goods, all other second hand capital goods other than those listed above. तो अब देखो uh, इसमें spares of capital goods cover किया है, मतलब आपको किसी मशीनरी का स्पेयर लाना है। सुनिए ध्यान से, अच्छे से पढ़ना। किसी मशीनरी का स्पेयर लाना है तो आप स्पेयर्स ला सकते हो सेकंड हैंड, रिफर्बिश या रिकंडीशन। तो स्पेयर से रिलेटेड फ्री अलाउड है, पर वो स्पेयर की लाइफ 80% से ज्यादा होनी चाहिए रेसिडुअल लाइफ, और उसके लिए चार्टर्ड इंजीनियर का। और all other second hand goods capital goods other than those listed above. मतलब आपको कैसे पढ़ना है, ये कैटेगरी ऑफ कैपिटल गुड्स होगा तो रिस्ट्रिक्टेड है, उसके लिए लाइसेंस चाहिए। स्पेयर्स हो गए कैपिटल गुड्स के तो वो फ्री अलाउड है, पर कंडीशन है कि उसकी रेसिडुअल लाइफ 80% से ज़्यादा होना चाहिए और चार्टर्ड इंजीनियर का सर्टिफिकेट चाहिए। All other second hand goods, okay, all other second hand capital goods other than those listed above, तो वो फ्रीली अलाउड है। सर अगर वो कैपिटल गुड्स नहीं होगा, नॉर्मल मटेरियल होगा, रॉ मटेरियल होगा, तो क्या होगा? अदर देन कैपिटल गुड्स होगा तो वो सिचुएशन में imported for the purpose of repairs, refurbishing, reconditioning और engineering, freely imported subject to specified condition. अगर वो इंडिया में रिपेयर के लिए, रिफर्बिशिंग के लिए, रिकंडीशनिंग के लिए आ रहा है तो यस, कुछ कंडीशन पे वो अलाउड है, पर कंडीशन ये होगी कि भाई रिफर्बिश करो, रिकंडीशनिंग करो, प्रोसेस करो और वापस भेज दो।
Remaining goods restricted for import and can be imported only against import authorization. मतलब अगर आप सेकेंड हैंड गुड्स की पॉलिसी देखते हो तो कैपिटल गुड्स जो है, कुछ कैपिटल गुड्स होके छोड़ के बाकी कैपिटल गुड्स फ्रीली अलाउड है। स्पेयर्स अगर आप सेकेंड हैंड ला रहे हो कैपिटल गुड्स के तो रेसिडुअल लाइफ 80% से ज़्यादा चाहिए, चार्टर्ड इंजीनियर का सर्टिफिकेट चाहिए। लेकिन अगर आपके कैपिटल गुड्स नहीं होंगे और वो प्रोसेसिंग के लिए आ रहे होगे तो अलाउड है, लेकिन जनरल यूज के लिए आ रहे हैं तो वो रिस्ट्रिक्टेड है, जिसके लिए आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। भाई साहब ये चार्ट अच्छे से पढ़ के जाना, बड़ा इंपॉर्टेंट चार्ट है। डन। चलिए next, miscellaneous provision regarding to import. अब ये देखो क्या कहते हैं, goods for import into India can be sold on high seas, high seas subject to FTP and other laws. मतलब अगर कोई गुड्स आप इंपोर्ट कर रहे हो तो हाई सी सेल कर सकते हो, ट्रांजिट, हाई सी सेल मतलब ट्रांजिट सेल कर सकते हो। मर्केंटिंग ट्रेड मीन्स, ओके, uh, यहाँ पे shipment of goods from one foreign country to another foreign country without touching Indian port involving Indian intermediate subject to RBI guideline. It is allowed except goods are CITES और ओके स्कॉमेट लिस्ट। तो कुछ गुड्स का आप डायरेक्ट ब्रोकिंग यानी मर्केंटिंग ट्रेड कर सकते हो, मतलब एक कंट्री से खरीदा दूसरे कंट्री को बेच दिया, इंडिया में आया नहीं, कर सकते हो, लेकिन वो स्कॉमेट के गुड्स नहीं होने चाहिए। साइट्स मतलब convention on international trade is endangered species of wild fauna and flora, यानी तो पढ़ने से मतलब ही नहीं है। ओके, ये साइट्स यानी क्या होता है, बस इतना ध्यान रखना कि आप कुछ गुड्स की ब्रोकिंग कर सकते हो, एक, except of goods in CITES and SCOMET list. Import of capital goods under lease financing does not require any specific permission from DGFT. अगर कोई कैपिटल गुड्स लीज फाइनेंसिंग में ला रहे हो तो फिर कोई उसके लिए लीज फाइनेंस मतलब पाँच, ओके, फाइनेंस लीज में ला रहे होगा पाँच साल की दस साल की, तो उसके लिए कोई स्पेशल परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। Imported goods, bank guarantee, letter of undertaking, bond to be executed with custom for duty free import or otherwise required before clearance of goods. For indigenously sourced goods, an authorization holder has to execute LUT, okay, BG bank guarantee or bond with concern RA before sourcing such material. Okay, अगर आपको आपके एक्सपोर्ट में इंडिजीनियस गुड्स लेने हैं तो उसकी भी आपको बैंक गारंटी देनी पड़ती है कि भाई मैं जो डोमेस्टिक मार्केट से गुड्स उठा रहा हूँ ये मैं एक्सपोर्ट में यूज करूंगा, इसकी भी आपको बैंक गारंटी देनी पड़ेगी। तो ये कुछ जनरल और मिसलेनियस प्रोविजंस हमने देखा for importation. Provision relating to export of goods, जैसे general provision related to import of goods हमने देखा, अब general provision related to export of goods हमें देखना है। All goods may be exported without any restriction except to the extent that such exports are regulated by ITCHS or any provision of FTP or any other law for time in force. Export goods पे जनरली कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, मोस्ट ऑफ द गुड्स जो है ये अलाउड है फ्री एक्सपोर्ट में, जब तक एफटीपी की कोई स्पेशल रिस्ट्रिक्शन उसके ऊपर नहीं हो गया। Benefit for supporting manufacturer. Okay, supporting manufacturer is one who manufacture goods, product or any part or accessories or components of goods product for merchant exporter or merchant manufacturer exporter under the specific authorization.
अब जैसे आगे मैं आपको स्कीम पढ़ाऊंगा, एडवांस ऑथराइजेशन स्कीम, उसमें या डी एफ आई स्कीम, तो उसमें जो है यहाँ पे अगर आप एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन लेते हो, जैसे कि आपने 100 करोड़ का एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन लिया तो आपको बहुत सारे इंसेंटिव्स मिलेंगे, प्रमोशनल स्कीम मिलेगी, तो उसमें आपके सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरर्स जो होंगे, ओके, उनका भी टर्नओवर कंसिडर होता है, सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरर उनका भी बेनिफिट के लिए कंसिडर किया जाता है। For any benefit accrue to supporting manufacturer, name of both supporting manufacturer, merchant exporter must figure in a tax invoice, shipping bill, bill of export और AWB। कभी-कभी क्या होता है कि हमारे सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरर की डिटेल्स आपको देनी पड़ेंगी, इसके बारे में और हम डिटेल में आगे देखेंगे। सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरर की डिटेल्स की भाई कुछ इंपोर्ट करना है आपको, पर आप नहीं यूज करने वाले, आपके सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरर यूज करने वाले हैं, तो उनकी भी सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे देनी पड़ेगी। Third party export, third party export is allowed under FTP, which means export made by an exporter और manufacturer on the behalf of another exporter. मतलब क्या कि किसी और के बिहाफ पे मैं एक्सपोर्ट कर रहा हूँ तो ये एफटीपी में अलाउड है, जिसको थर्ड पार्टी एक्सपोर्ट कहा जाता है कि भाई देखो मेनली उसने कॉन्ट्रैक्ट लिया है पर उसके बिहाफ पे मैं एक्सपोर्ट कर रहा हूँ तो ये अलाउड है। Export document such as shipping bill indicate the name of both manufacturer, exporter, manufacturer and third party exporter. Bank realization certificate BRC, self declaration form, export order and invoice should be in the name of third party exporter. तो ख्याल रहे, जैसे एक्सपोर्ट ऑर्डर मेरे को मिली होगी पर मेरे भी आप पे कोई और कंप्लाई कर सकता है, लेकिन उसका bank realization certificate, self declaration form, export order and invoice should be in the name of third party exporter. Samples, export of trade and technical sample of goods of freely importable items are allowed without any limit. Okay, export of trade and technical sample samples of goods, ठीक है, आर फ्रीली importable, samples आप इंपोर्ट कर सकते हो, ओके, या आप एक्सपोर्ट कर सकते हो samples, okay, allowed without any limit. मतलब एक्सपोर्ट के लिए कोई लिमिट नहीं है, स्पेशली हम सैंपल की बात करें। इंपोर्ट के लिए यस, आपको जहां तक देखा जाए तो इंपोर्ट के लिए वैसे तो लिमिट नहीं है, ओके, पर रिस्ट्रिक्टेड आइटम्स हो गए तो आपको ऑथराइजेशन, रिस्ट्रिक्टेड आइटम पे भी ऑथराइजेशन लेने की जरूरत नहीं है कुछ गुड्स छोड़ के। और जहाँ तक देखा जाए अगर एक्सपोर्ट होगा तो 3 लाख तक आप इंपोर्ट कर सकते हो बिना ड्यूटी के। ओके, एक्सपोर्ट में आप कितने भी सैंपल भेज सकते हो, अगर कोई एक्सपोर्ट ड्यूटी होगी तो लगेगी, अदरवाइज बिना लिमिट के आप सैंपल भेज सकते हो। उसके बाद में अगर गिफ्ट की बात करें एक्सपोर्ट से related, goods including edible items of value not exceeding rupees 5 lakhs in a licensing year may be exported as a gift. हाँ, एज अ देखो गिफ्ट इंपोर्ट का प्रोहिबिटेड है एक्सेप्ट राखी और लाइफ सेविंग मेडिसिन। एक्सपोर्ट का अगर गिफ्ट होगा तो कोई भी गुड्स अलाउड है 5 लाख तक। However, item restricted for export ITC shall not be exported as a gift without authorization. अगर रिस्ट्रिक्शन डाला होगा तो आपको परमिशन लेना पड़ेगा। Passenger baggage, Bonafide personal baggage may be exported along with passenger or if unaccompanied within 1 year before or after passenger departure from India. Bonafide baggage मतलब क्या, जो आपके डेली यूज के गुड्स हो गए या गिफ्ट हो गया, जो भी बोनाफाइड बैगेज होगी वो पैसेंजर के साथ ले जा सकते हैं, कोई उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन नहीं है। और पैसेंजर पहले चले गया, ओके, तो विद इन 1 ईयर वो बैगेज उसके साथ आगे पीछे भेजा जा सकता है।
However, item restricted for export shall not be exported as a gift without authorization. Authorization will be required for restricted items. Samples of freely exportable items may be exported as a passenger of passenger baggage without authorization. Restricted item नहीं ले जा सकते as a gift in a baggage, लेकिन हाँ सैंपल वगैरह होगा तो वो इन अ बैगेज आप ले जा सकते हो। नाउ इंपोर्ट फॉर एक्सपोर्ट, आप इंपोर्ट कर रहे हो एक्सपोर्ट करने के लिए, तो उसके लिए जनरल पॉलिसी क्या है? Goods that are freely importable as well as freely exportable can be imported and then exported in the same and substantially same form without any authorization. जहां तक कस्टम की बात है तो कस्टम में उसके ऊपर इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी लग सकती है, सेक्शन 74 के ड्रॉबैक मिल सकते हैं कि आपने इंपोर्ट किया और री एक्सपोर्टेड एज सच किया तो सेक्शन 74 के ड्रॉबैक मिल सकते हैं, तो वो तो ड्यूटी रिलेटेड मैटर हो गया, ड्रॉबैक रिलेटेड मैटर हो गया। लेकिन जहां तक Foreign Trade Policy है तो जो फ्रीली इंपोर्टेड आइटम्स है वो फ्री और फ्रीली एक्सपोर्टेबल आइटम्स है वो आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हो, जिसके लिए कोई स्पेशल परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। Goods including capital goods, new and second hand, can be imported under the custom bond and then cleared for export against freely convertible foreign currency, provided that they are freely exportable. This includes goods restricted for import. अगर कोई आप ऐसे गुड्स ला रहे हो, सुनो, ऐसे कोई गुड्स ला रहे हो जिसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन है पर वो एक्सपोर्ट के लिए ला रहे हो, ओके, मतलब आपने कहा कि हाँ सर रिस्ट्रिक्शन है, लेकिन मैं ये कैपिटल गुड्स, ओके, या कोई भी सेकेंड हैंड गुड्स या नॉर्मल गुड्स, ओके, आप इवन दो उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस है लेकिन आप एक्सपोर्ट के लिए ला रहे हो तो ठीक है, गवर्नमेंट कहती है रिस्ट्रिक्टेड गुड्स अगर आप एक्सपोर्ट के लिए ला रहे हो, सेकेंड हैंड गुड्स अगर आप एक्सपोर्ट के लिए ला रहे हो, जैसे एसी, एसी रिस्ट्रिक्टेड है, laptop refurbish second hand restricted है, पर मैं वो एक्सपोर्ट के लिए ला रहा हूँ, सुनिए ध्यान से, वो अगर मैं एक्सपोर्ट के लिए ला रहा हूँ तो वो सिचुएशन में यहाँ पे ओके अलाउड है आपको, लेकिन आपको बॉन्ड देना पड़ेगा और पैसा कन्वर्टेबल फॉरेन एक्सचेंज पे लाना पड़ेगा। Capital goods that are freely importable and freely exportable can be imported for export upon execution of LUT bond with a custom authority. Notwithstanding above, goods of other than Indian origin that are restricted for export other than prohibited or scomet items but free for import can be imported for export in a same or substantially same form and shall kept in a bonded warehouse and re-exported subject to section 69 of the Customs Act 1962. मतलब ओके, कोई ऐसे आइटम्स जो इंडियन ओरिजिन के नहीं है and that are restricted for export, मतलब आप अगर कोई आइटम ला रहे हो एज इट इज वो एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, लेकिन सेक्शन 69 में प्रोसेसिंग करके वेयरहाउसिंग करके आपको एक्सपोर्ट करना है तो चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं। ऐसे कुछ आइटम, पॉइंट नंबर 1, ऐसे कुछ आइटम जो इंडियन ओरिजिन के नहीं है और आप इंडिया में उसका इंपोर्ट इंडिया में फ्रीली अलाउड है, इंपोर्ट पर प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसके एक्सपोर्ट पर रिस्ट्रिक्शन है, तो ऐसे आइटम्स आप ला सकते हो, वेयरहाउसिंग कर सकते हो और प्रोसेसिंग के बाद एक्सपोर्ट कर सकते हो। एज सच तो प्रोहिबिटेड है लेकिन उसके ऊपर या रिस्ट्रिक्टेड है, लेकिन उसके ऊपर प्रोसेसिंग के बाद आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। Goods imported against payment in freely convertible foreign currency can be exported only against payment in freely convertible foreign currency unless otherwise notified. Very important.
अगर आपने इंपोर्ट करते वक्त फॉरेन करेंसी दिया है तो वो जब एक्सपोर्ट करोगे तो आपको फॉरेन करेंसी ही लाना पड़ेगा। सुनो, ओके, ये एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन है, इंपोर्ट फॉर एक्सपोर्ट, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है भाई, थ्योरी है, ओके, मेरे से ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना, कंप्लीटली थ्योरी है। ओके, तो अ, हमारी Foreign Trade Policy क्या कहती है, अगर आप एक्सपोर्ट के लिए ला रहे हो, पहली पॉलिसी तो ये कहती है कि जो without any restriction import allowed है, एक्सपोर्ट अलाउड है, उसके लिए परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। कोई गुड्स और कैपिटल गुड्स जो रिस्ट्रिक्टेड है पर आप एक्सपोर्ट के लिए ला रहे हो तो कोई बात नहीं, बॉन्ड एग्जीक्यूट करो और पैसा कन्वर्टेबल फॉरेन एक्सचेंज में लाओ। कैपिटल गुड जो फ्रीली इंपोर्टेबल, कैपिटल गुड जो फ्रीली इंपोर्टेबल एक्सपोर्टेबल है तो वो कर सकते हो बिना कोई परमिशन से, सिर्फ बॉन्ड एग्जीक्यूट करो। ऐसे कोई गुड्स जो इंडियन ओरिजिन के नहीं है बट आप इंपोर्ट तो फ्रीली कर सकते हो पर एक्सपोर्ट पर रिस्ट्रिक्शन है, तो वो केस में आप उसको लाके वेयर हाउस में रख सकते हो, प्रोसेसिंग करने के बाद एक्सपोर्ट कर सकते हो। और लास्ट पॉलिसी जो है कि अगर आप कोई गुड्स इंपोर्ट कर रहे हो एक्सपोर्ट के लिए, तो अगर इंपोर्ट के लिए आपने फॉरेन करेंसी में पैसा दिया होगा तो एक्सपोर्ट वाला भी पैसा आपको फॉरेन करेंसी में लाना पड़ेगा। ओके, तो ये कुछ जनरल पॉलिसी हमने देखा। और next, payment and receipt on import export. भाई हमारी Foreign Trade Policy पैसा कैसे लाना चाहिए, पेमेंट करना चाहिए, इससे रिलेटेड क्या कहता है। Denomination of export contract. Export contract may be denominated either in Indian rupees or freely convertible currency, but export proceeds should be realized in freely convertible foreign currency. अगर जब भी आप एक्सपोर्ट के कॉन्ट्रैक्ट करते हो, सुनना ध्यान से, जब भी आप एक्सपोर्ट के कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो एक्सपोर्ट के कॉन्ट्रैक्ट में आपका कॉन्ट्रैक्ट आइदर इंडियन रुपीस में होना चाहिए या फ्रीली कन्वर्टेबल करेंसी में होना चाहिए। ल-, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट कोई भी इसमें डिनोमिनेट करो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पैसा तो आपको फ्रीली कन्वर्टेबल फॉरेन करेंसी में ही लाना पड़ेगा unless allowed by RBI. Freely convertible foreign currency refer to currency that can be exchanged or converted into other currency without significant restrictions and limitations imposed by government. However, in specified cases, export process may be realized in rupees subject to fulfillment of specified conditions. कुछ केस में आरबीआई आपको अलाउ कर सकती है कि वो इंडियन रुपीस में पैसा लेके आओ, ठीक है। Non realization of export proceeds. If an exporter fails to realize export proceeds within the specified time by RBI, he shall liable to return all benefits, incentives availed against such export and shall liable to penal action under Foreign Trade and Development Regulation Act. However, if such non-realization is for reason beyond his control, he may approach to RBI for writing of unrealized amount. देखो भाई, पैसा हम सब एक्सपोर्ट को प्रमोट क्यों करते हैं, इंसेंटिव्स क्यों देते हैं, स्कीम्स क्यों देते हैं, क्योंकि आप पैसा लाओगे और आप पैसा कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में लाओगे। अगर आपने पैसा कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में नहीं लाया, ओके, तो दिए गए सारे बेनिफिट्स और इंसेंटिव्स निकाल लिए जाएँगे एंड आपके अगेंस्ट में पिनल एक्शन होगी। पर कोई ऐसे रीजंस है जो कंट्रोलेबल नहीं है, आपके कंट्रोल में नहीं है, बियॉन्ड योर कंट्रोल है, तो आप आरबीआई को रिक्वेस्ट कर सकते हो और आरबीआई कह सकते हो कि सरकार हम नहीं ला सकते, तो वो सिचुएशन में यस आरबीआई आपको अलाउ कर देगी। एक्सपोर्ट क्रेडिट एजेंसी इसी है, इसे provide financial support to exporter by issuance और गारंटी और also direct lending. For instance export credit guarantee corporation India limited, Exim bank etcetera, तो ये एक्सपोर्टर को सपोर्ट करती है, ठीक है।
Next, export promotional council. Export promotional council जिसे ईपीसी कहते हैं, are organisation of exporter setup to promote and develop Indian exporters. कैसे कि इंडिया की जो एक्सपोर्टर्स है उनकी एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसे ईपीसी कहा जाता है। ये ऑर्गेनाइजेशन इंडिया का एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए और इंडियन एक्सपोर्ट को डेवलप करने के लिए बनाई गई है। Each council is responsible for promotion of particular group of product, project और सर्विसेज। ओके, प्रोडक्ट वाइज काउंसिल बन सकता है, प्रोजेक्ट वाइज या सर्विस वाइज भी काउंसिल बन सकता है। EPC are also eligible for function as a registering authority to issue registration cum membership certificate. भाई ये काउंसिल होता है, जैसे शेयर ट्रेडिंग का बीएसई का अपना एक ग्रुप होता है, मेंबर का ग्रुप होता है, इंडस्ट्री का एक काउंसिल होता है, एक परिषद होती है, तो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल भी है, ओके, जो अपने मेंबर्स बनाता है, सर्टिफिकेट देता है। RCMC is required to be furnished by any person applying for authorization to import export under FTP और applying for any other benefits और कंसेशन अंडर एफटीपी। ये मेंबरशिप सर्टिफिकेट आपको देना पड़ता है जब आप कोई भी okay permission authorisation benefits claim कर रहे हो तो आपको ये ईसीएमसी का सॉरी आरसीएमसी का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा। ठीक है, तो ये था export promotion council. Self certification of origin of goods, अब देखो ये समझ लो। Till now, certificate of origin of goods for export was issued by designated agency. Now self certification has been enabled for approved exporter. Okay, क्या है, जब आप कोई एक्सपोर्ट करते हो, इंपोर्ट करते हो, तो वो केस में कंट्री ऑफ ओरिजिन का सर्टिफिकेट चाहिए। स्पेशली एक्सपोर्ट के केस में भाई इंडियन ओरिजिन का गुड्स है, क्योंकि इंडियन ओरिजिन का गुड्स होगा तो अदर कंट्री में कुछ बेनिफिट्स मिल सकते हैं। तो इंडियन ओरिजिन का सर्टिफिकेट पहले कुछ गवर्नमेंट की एजेंसी से लेना पड़ता था, लेकिन अब कुछ लोगों को ये जो है यहाँ पे सेल्फ सर्टिफिकेशन कर लो, मतलब गवर्नमेंट की एजेंसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, सेल्फ सर्टिफिकेशन पे अलाउ कर दिया है। और ये एक यूनिक फीचर है of Foreign Trade Policy 2023। Manufacturer who are also status holder will eligible for approved exporter scheme. Okay, हाँ, जैसे स्टेटस होल्डर होगा तो सेल्फ सर्टिफिकेशन कर सकते हैं। Approved exporter will be entitled to self-certify their manufactured goods originating from India to qualify for preferential treatment under different preferential trade agreement, free trade agreement, comprehensive eco-, uh, economic cooperation agreements, comprehensive economic partnership agreement which are in operation. बहुत सारे गवर्नमेंट के एग्रीमेंट होते हैं, okay, preferential trade agreement countries के होते हैं, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स होते हैं। तो इस तरह के एग्रीमेंट में अगर इंडियन ओरिजिन का गुड्स होगा तो फॉरेन कंट्री में बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। तो अब उसके लिए गवर्नमेंट एजेंसी के पास सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप अप्रूव्ड एक्सपोर्टर स्कीम में हो, जैसा स्टेटस होल्डर हुआ, तो ये सेल्फ सर्टिफिकेशन कर सकता है। ये अच्छा यूनिक फीचर है regarding to self certification under Foreign Trade Policy 2023। Self certification will be permitted only for the goods that are manufactured as per IEM, IL और LOI issued to the manufacturer. ठीक है, टेक्निकल टर्म है। ओके, जो, अ, स्टैंडर्ड्स है उस स्टैंडर्ड से मैन्युफैक्चर होगा तो वो केस में सेल्फ सर्टिफिकेशन अलाउड है। ठीक है, तो ये था सेल्फ सर्टिफिकेशन एंड ओके, यहाँ पे।
ओरिजिन से रिलेटेड। तो दोस्तों ये हमने देखा about foreign trade policy, general policy of import export. Okay, यहाँ पे अब इसके बाद का डिस्कशन जो है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट। इसके बाद हम कुछ स्कीम्स देखेंगे, uh, कुछ स्कीम्स को डिस्कस करेंगे जो एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है, जो आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो मैं आपका ध्यान चाहूँगा कुछ स्पेशल स्कीम पे हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे।
वेल सो दोस्तों अभी हमें देखना है कुछ यहाँ पे एग्जम्पशन और रेमिशन स्कीम, जो प्रमोशनल स्कीम कही जाती है एग्जिम की, स्पेशली फॉर एक्सपोर्ट्स। ओके, क्योंकि गवर्नमेंट एक्सपोर्ट को प्रमोट करना चाहती है और गवर्नमेंट कहती है कि जो अच्छे एक्सपोर्टर्स हैं, जो कंटिन्यूस एक्सपोर्ट करते हैं, जैसे स्टार ट्रेडिंग हाउसेस हुए या जो रेगुलर एक्सपोर्टर्स होते होते हैं, तो इनको हम प्रमोशन जरूर देंगे। भाई ये गवर्नमेंट के लाडले, ये गवर्नमेंट कहती है तुम करो यार एक्सपोर्ट, क्या करना है तुमको, क्या बेनिफिट चाहिए, हम आपको देने के लिए रेडी है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने एक्सपोर्ट प्रमोशंस के लिए कुछ स्कीम्स लाई है, जो स्कीम्स यहाँ डिस्कस करने वाला है। अभी का जो डिस्कशन है बेटा, ये डिस्कशन आप यहाँ पे अच्छे से कर लेना, क्योंकि एग्जाम में ये स्कीम्स पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, सिंपल क्वेश्चंस होते हैं। और मैं आपको फिर से कहता हूँ कि FTP even though theoretical है, लेकिन अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हो तो out of five two to three marks आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। और आने वाले एग्जाम में हमारा टारगेट जो है इस बार अस्सी पार डेफिनेटली रहेगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे ओके ये स्कीम्स देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। बड़ी इंटरेस्टिंग स्कीम है और अभी तक थोड़ा आपको थ्योरेटिकल लग रहा होगा, लेकिन अब जो है बड़ा इंटरेस्टिंग आएगा और मज़ा भी आएगा आपको। ओके, और यही पार्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे डिस्कशन के लिए, ये सारी स्कीम्स हमें देखना है। नाउ स्कीम्स जो है ये तीन पार्ट में डिवाइड हुई है। एक ड्यूटी एग्जम्पशन स्कीम अगर हम देखें तो duty exemption scheme, okay duty exemption scheme में दो स्कीम हम देखने वाले हैं। कौन सी दो स्कीम्स हम देखने वाले हैं? एक है एडवांस ऑथराइजेशन स्कीम, ओके, और दूसरा है duty free import authorisation scheme. ये दोनों स्कीम्स हम डिस्कस करेंगे, इसके डिफरेंसेस भी हम देखेंगे। नेक्स्ट है duty remission scheme. Duty remission scheme में ड्यूटी ड्यूटी ड्रॉबैक स्कीम हम ऑलरेडी देख चुके हैं कस्टम्स में। अगर आपको section 74, okay section 74 and section 75 याद होगा तो ड्यूटी ड्रॉबैक स्कीम हम ऑलरेडी डिटेल में देख चुके हैं। ओके, ड्यूटी रिमिशन स्कीम में हाँ एक स्कीम जिसको मैं रोड टेप कहता हूँ, okay that scheme for remission of duties and taxes on exported product. This schemes is notified by okay uh, Department of Commerce and administered by Department of Revenue. तो ये जो स्कीम है जनरली इनपुट्स पे या स्क्रिप्ट के फॉर्म में आपको बेनिफिट दिया गया है। और आपको ये बता दूं आके एक स्पेशली कैपिटल गुड्स पे स्कीम आएगी जिसको हम कहते हैं ईपीसीजी स्कीम, वो भी एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। और there after S E Z and deem export, ये कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे देखेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं स्कीम, बड़ा इंटरेस्टिंग है, मजा आएगा आपको। ओके, यहाँ पे तो आ, पहला स्कीम स्टार्ट करते हैं। आ जाइए ड्यूटी एग्जम्पशन स्कीम पे। थोड़ा ये पूरा कॉन्सेप्ट जो है मैं समझा देता हूँ और फिर धीरे धीरे एक एक कॉन्सेप्ट के साथ आपको कोरिलेट करूंगा। देखो मैंने एक डायग्राम बनाई हुई है, आपको बाद में इसका पिक्चर स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लेना। पहले ये डायग्राम से मैं पूरे कॉन्सेप्ट्स आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। समझ लो इंडिया के मैन्युफैक्चरर है, ध्यान से देखना। ओके, समझ लो इंडिया के मैन्युफैक्चरर है या ओके मर्चेंट एक्सपोर्टर है। ओके, यहाँ मैन्युफैक्चरर और एमी मतलब मर्चेंट एक्सपोर्टर। भाई ये क्या कर रहे हैं? ओके, ये जो है यहाँ पे इंडिया के बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हैं। ओके, या एसईजेड को सप्लाई कर रहे हैं या डीम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। सर ये तीनों में क्या डिफरेंस है? पहला, एक्सपोर्ट मतलब फिजिकली गुड्स इंडिया के बाहर जा रहा है, एक तो मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्ट कर रहा है, दूसरा या एमी एक्सपोर्ट कर रहा है। ओके, एमी मतलब सर मर्चेंट एक्सपोर्टर, ठीक है। आ, अब ठीक है, आपका एक सवाल आ सकता है सर मैन्युफैक्चरर और मर्चेंट एक्सपोर्टर में क्या डिफरेंस है? मैन्युफैक्चरर जो मतलब खुद फिजिकली ये गुड्स बना रहा है और मर्चेंट एक्सपोर्टर मतलब कौन? तो मर्चेंट एक्सपोर्टर मतलब खुद नहीं बना रहा है पर अपने सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरर से मैन्युफैक्चर करवा के ले रहा है और आगे एक्सपोर्ट कर रहा है। ओके, इंडिया में बहुत सारे ऐसे मर्चेंट एक्सपोर्टर है जो बाहर से ऑर्डर लेते हैं, फिर वो ऑर्डर अपने सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरर को देते हैं, उनसे बनवा के लेता है और वो इंडिया के बाहर एक्सपोर्ट कर रहा है। ओके, इसे हम क्या कहते हैं? मर्चेंट एक्सपोर्टर। ये चलो अच्छी बात है। और ये जो है एक्सपोर्ट तीन फॉर्म में कर रहा है। कौन से तीन फॉर्म में कर रहा है? ओके, ये एक्सपोर्ट फिजिकली इंडिया के बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हैं, या एसईजेड को सप्लाई कर रहे हैं, या डीम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। सर डीम एक्सपोर्ट मतलब ईओयू को सप्लाई कर रहे हैं। ओके, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट्स जो है उनको सप्लाई करना मतलब डीम एक्सपोर्ट कहा जाता है। ओके, और कुछ ऐसी अथॉरिटीज है जिनको सप्लाई किया तो डीम एक्सपोर्ट कहा जाता है। या फिर कोई ऐसा वेसल जो फॉरेन गोइंग वेसल है, मतलब इंडिया के बाहर जा रहा है और उनको स्टोर सप्लाई कर रहा है, जैसे ओके फूड प्रोडक्ट्स हो गए, और फूड प्रोडक्ट्स मैं शिप पे, एयरक्राफ्ट पे एज अ स्टोर सप्लाई कर रहा हूँ। स्टोर चैप्टर कस्टम्स का आपको याद होगा। ओके, स्टोर्स की डेफिनेशन हमने गुड्स के फॉर्म में देखी थी, if you remember. तो कोई फॉरेन गोइंग वेसल होगा तो वो उनको सप्लाई कर रहे हैं। तो इनके चार तरीके के एक्सपोर्ट हो सकते हैं। कौन से चार तरीके के एक्सपोर्ट हो सकते हैं? एक फिजिकली उन्होंने एक्सपोर्ट किया, या फिर उन्होंने यहाँ पे एसईजेड को सप्लाई किया, या फिर ईओयू को सप्लाई किया, या फिर यहाँ पे फॉरेन गोइंग वेसल्स को सप्लाई किया जो एज अ स्टोर सप्लाई किया। चलो अच्छी बात है। ओके, तो ये जो है मैन्युफैक्चरर या मर्चेंट एक्सपोर्टर, ओके, अब गवर्नमेंट क्या कहती है? गवर्नमेंट कहती है कि अगर इनके पास एक्सपोर्ट कॉन्ट्रैक्ट है या एक्सपोर्ट कॉन्ट्रैक्ट इनके पास आ सकता है, दोनों, एक प्री एक्सपोर्ट कॉन्ट्रैक्ट है मतलब एक्सपोर्ट के पहले इनके पास ओके एक्सपोर्ट का कॉन्ट्रैक्ट है, या फिर फ्यूचर में आने वाला है, ये ऑब्लिगेशन ले रहे हैं कि हम एक्सपोर्ट करेंगे। तो ऐसे सिचुएशन में ओके ये पूरे कॉन्सेप्ट का मेन थीम बस यही है कि ये मैन्युफैक्चरर जो खुद फाइनल प्रोडक्ट बना रहा है या मर्चेंट एक्सपोर्टर जो किसी से बनवा के ले रहा है, तो वो जो है वो इस एक्सपोर्ट गुड्स के लिए या डीम एक्सपोर्ट के लिए या एसईजेड के लिए ओके या एफजीबी को स्टोर दे रहा दिया जा रहा है, इनके लिए उनको उसको जो इनपुट्स लगेंगे, कम ऑन कम ऑन, उसको जो इनपुट्स लगेंगे या ये सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरर को इनपुट्स लगेंगे, ओके ये सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरर को इनपुट्स लगेंगे, तो ये इनपुट्स वो इंपोर्ट कर सकते हैं। I repeat, ये इनपुट्स वो इंपोर्ट कर सकते हैं without payment of import duty. Okay, अब देखो कि अगर आपको ड्यूटी ड्रॉबैक कॉन्सेप्ट याद होगा तो हमने क्या देखा था ड्यूटी ड्रॉबैक कॉन्सेप्ट में? ड्यूटी ड्रॉबैक कॉन्सेप्ट में हमने ये देखा था ओके कि भाई आप इंपोर्ट करो, ओके सेक्शन 75 याद करो, आप इंपोर्ट करो, ओके इंपोर्ट करने के बाद फिनिश गुड्स में यूज करो, फिनिश गुड्स एक्सपोर्ट करो, और जो इंपोर्ट पे कस्टम ड्यूटी आपने दी होगी उसका आपको ड्यूटी ड्रॉबैक मिल जाएगा। All industry rate, brand rate, special brand rate के हिसाब से आपको ड्यूटी ड्रॉबैक मिल जाएगा। अरे भाई साहब याद आया कि नहीं आया? बोलो हाँ सर याद आ रहा है। ओके, तो ये स्कीम हमने देखी थी, किसमें देखी थी? हमने ड्यूटी ड्रॉबैक स्कीम में देखी थी। अब दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि ये जो आप इंपोर्ट कर रहे हो, ओके गवर्नमेंट कहती है कि अगर आप एक्सपोर्ट करने का हमें पहले से वादा करते हो, ओके, वादा करते हो क्योंकि आपके पास एक्सपोर्ट ऑर्डर है या आने वाली एक्सपोर्ट ऑर्डर है। ओके, और आप हमें पहले से वादा करते हो कि आप एक्सपोर्ट करोगे तो छोड़ो ना यार। ओके, पहले आप कस्टम ड्यूटी दोगे फिर उसका ड्रॉबैक लोगे तो छोड़ो। ओके, हम without import duty, come on come on come on, क्या बोला मैंने, विदाउट इंपोर्ट ड्यूटी जो है ओके हम आपको इनपुट्स लाने देंगे। ये बहुत अच्छी बात है भाई, आप हमारे लाडले हो, चल लेके आ भाई इनपुट्स लेके आ। ओके, समझ लो कोई मैन्युफैक्चरर मर्चेंट एक्सपोर्टर मेरे सामने बैठा हो और मैं डीजीएफटी हूँ या रीजनल अथॉरिटी हूँ, ओके जो डीजीएफटी की ब्रांच होती है, तो भाई हाँ तू एक्सपोर्ट करने वाला, अरे क्या बात है, तू मेरा लाडला है भाई, ओके मजा आ गया, मजा आ गया। ओके तेरे पास एक्सपोर्ट ऑर्डर है? हाँ हाँ मेरे पास एक्सपोर्ट ऑर्डर है, चलो मजा आ गया। ओके तू एक्सपोर्ट करेगा? हाँ सर मैं एक्सपोर्ट करूंगा। क्या चाहिए तेरे को बोल, क्या चाहिए सर? ओके मुझे इनपुट लाना है विदाउट इंपोर्ट ड्यूटी। अरे बोलो मेरे साथ, विदाउट इंपोर्ट ड्यूटी मुझे इनपुट लाना है, क्योंकि सर मैं उस पर ड्यूटी पे करूंगा, मेरा पैसा ब्लॉक होगा, फिर ड्रॉबैक मिलेगा, वो भी average all industry rate brand rate से मिलेगा। सर मुझे विदाउट ड्यूटी अलाउ कर दो ना। चलिए भाई ओके, एडवांस ऑथराइजेशन, तुझे एडवांस में ही लाइसेंस देते हैं। एडवांस ऑथराइजेशन बोलो मेरे साथ, एडवांस ऑथराइजेशन मतलब तुझे एडवांस में ही लाइसेंस दे देते हैं कि तू इनपुट्स ला सकता है विदाउट ड्यूटी, स्वाहा। ओके तू लेके आ जा भाई इनपुट, ओके विदाउट ड्यूटी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके तो अभी अभी देखो ये विदाउट ड्यूटी इनपुट ला सकता है, हाँ गवर्नमेंट अपनी कंडीशंस तो रखेगी ना, बहुत सारी कंडीशंस रहेगी। ओके तो ये जो मैन्युफैक्चर, ये जनरली लाइसेंस, ऑथराइजेशन मतलब क्या, लाइसेंस, बोलो एक बार फिर से मेरे साथ, ऑथराइजेशन मतलब लाइसेंस। गवर्नमेंट ये लाइसेंस ओके वो मैन्युफैक्चरर या वो एमई को देगा ओके जो ओके गवर्नमेंट के एक्रेडिटेड प्रोग्राम में है, ओके स्पेशल एईओ प्रोग्राम होता है, एक्रेडिटेड प्रोग्राम, ओके उनको है, या फिर जो टू स्टार और अबो स्टेटस होल्डर है उनको ये लाइसेंस देती है कि भाई दो, दो स्टार या अबो, अब सर ये स्टेटस होल्डर क्या, आप भूल गए होंगे तो दो पेज पीछे जाओ और देख लो। ओके तो गवर्नमेंट के एईओ प्रोग्राम का होगा, एक्रेडिटेड प्रोग्राम का होगा, ओके या फिर ओके गवर्नमेंट का वो स्टेटस होल्डर होगा, कम ऑन वो कौन होगा, स्टेटस होल्डर होगा, ओके और वो मैन्युफैक्चरर होगा या मर्चेंट एक्सपोर्टर होगा, ओके तो उनको जो है यहाँ पे ओके ये लाइसेंस दे दिए जाएंगे। चलिए भाई ओके तो अब यहाँ पे ये जो लाइसेंस मिल रहा है, अब जिस दिन भी उनको ऑथराइजेशन दिया कि चलो लाओ आप अपना इनपुट्स लेके आ जाओ विदाउट ड्यूटी, तो सर ये पूरे स्कीम में बेनिफिट क्या, बेनिफिट एक ही है बेटा कि आप इनपुट्स ला सकते हो without payment of import duty for use in such type of exports, for use in such type of export. चलिए तो सर ये कितने दिन में लाना पड़ेगा, जिस दिन आपको ऑथराइजेशन दिया वहां से 12 महीने के अंदर आपको ओके इनपुट्स लाना पड़ेगा, ओके और रिवैलिडेशन एंड ओके वो और एक्सटेंड हो सकता है फॉर अनदर 12 मंथ। ओके तो आपको 12 प्लस 12 यानी 24 मंथ्स में वो इनपुट्स इंपोर्ट कर लेना पड़ेगा, वो इनपुट्स इंपोर्ट कर लेना पड़ेगा। चलो अब ये इनपुट्स के बारे में बात करते हैं। सर हम कितने भी इनपुट्स ला सकते हैं क्या विदाउट ड्यूटी? ओके समझ लो एक शर्ट बनाने के लिए मैं शर्ट एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, ओके और एक शर्ट, एक शर्ट बनाने के लिए 2 मीटर फैब्रिक्स मुझे लगेगा। ओके तो सर एक काम करते हैं, हम 5 मीटर बता देंगे एक शर्ट को, अरे ओके ढीला ढीला फैब्रिक्स बनाया, पांच, ओके 5 मीटर का फैब्रिक्स बनाया, तो हम 5 मीटर का लाएंगे सर, 2 मीटर यूज करेंगे विदाउट ड्यूटी और 3 मीटर मार्केट में ब्लैक मार्केटिंग कर देंगे। भाई दामाद समझ कर रखा है कि गवर्नमेंट को।
नहीं बेटा। ओके, यहाँ पे जहां तक देखा जाए, ओके, ये जो इनपुट गवर्नमेंट आपको लाने देगी, गवर्नमेंट ने जो सियोन फिक्स किया होगा, सुना याद आ रहा है कि आपको? ओके, सियोन क्या रहता है? सियोन बोलो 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 बोलो। हाँ, standard input output norms. Okay, government ने जो सियोन फिक्स किया होगा, ओके, उस सियोन के हिसाब से गवर्नमेंट आपको जो है यहाँ पे इनपुट्स लाने देगी। ओके, गवर्नमेंट आपको इनपुट्स लाने देगी। तो ऐसे सिचुएशन में okay, standard input output norms मतलब गवर्नमेंट ने अगर स्टैंडर्ड सियोन फिक्स किया है one is to two, come on कितना, वन इज टू टू, तो ऐसे सिचुएशन में आपको दो मीटर का फैब्रिक से गवर्नमेंट आपको इस स्कीम के under without payment of import duty लाने देगी। उसके बाद में ओके, अगर, अ, सियोन नहीं रहेगा तो सेल्फ डिक्लेरेशन भी अलाउड है कि अभी समझ लो, अ, यहाँ पे, अ, सेल्फ डिक्लेरेशन बेसिस पे भी आप ला सकते हो, या स्पेसिफिक, अ, आप रिक्वायरमेंट दे सकते हो नॉर्म्स कमेटी को कि हमें ये स्पेशल टाइप का इनपुट लगेगा या थोड़ा इनपुट ज़्यादा लगेगा, सियोन से ज़्यादा लगेगा, तो नॉर्म्स कमेटी उसके ऊपर विचार करेगी और, और आपको स्पेसिफिक रेशियो अलाउ करेगी। या सेल्फ रेटिफिकेशन स्कीम, अब ये सेल्फ रेटिफिकेशन स्कीम क्या होता है, समझ लो आपके शर्ट में कोई आप ऐसा एम्ब्रॉयडरी के लिए कुछ ऐसा इनपुट्स यूज करना चाहते हो जो सियोन में नहीं है। ओके, सियोन में सिर्फ फैब्रिक्स दिया है, बटन्स दिया है, ओके, कॉलर मटेरियल दिया है, पर एम्ब्रॉयडरी नहीं दिया है, पर आप अपने शर्ट में एम्ब्रॉयडरी के मटेरियल भी यूज करना चाहते हो, तो ऐसे केसेस में आपको सेल्फ रेटिफिकेशन में अप्लाई करना पड़ता है। ओके, स्पेशली वो मटेरियल के लिए जो मटेरियल सियोन में कवर्ड नहीं है। ओके, तो आपको चार तरीके से ओके, आप इसमें इनपुट्स, अ, के बेनिफिट्स ले सकते हो। समझ लो एग्जांपल लो, आप दस हजार शर्ट एक्सपोर्ट कर रहे हो तो बीस twenty thousand metres of fabrics, buttons वगैरह कुछ तो वो तो सियोन के हिसाब से होगा। अब कुछ ऐसा मटेरियल है जो आपके सियोन में कवर्ड नहीं है, तो वो केस में आप सेल्फ रेटिफिकेशन स्कीम में जा सकते हो। सेल्फ रेटिफिकेशन स्कीम क्या होगी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो चलिए बेटा, ये तो हमने देखा। ओके, तो सर इसमें बेनिफिट क्या मिलेगा? बेनिफिट आपको ये मिलेगा ओके कि आपको यहाँ पे इंपोर्ट गुड्स पे जो आप इनपुट्स ला रहे हो वो इनपुट्स पे आपको बीसीडी, एसीडीज, एसीडी मतलब आईजीएसटी या सारी ACDs, education cess, anti dumping duty, countervailing duty, safeguard duty, ये ड्यूटीज आपको देने की कोई भी जरूरत नहीं होगी। ये ड्यूटीज देने की कोई भी जरूरत नहीं होगी। इतना बेनिफिट है आपको जो ओके, तो ये एडवांस ऑथराइजेशन का बेनिफिट है, आपका पैसा ब्लॉक नहीं होगा। Okay, pre pre import conditions क्या है? ओके, प्री इंपोर्ट कंडीशंस ये है कि अगर ओके ये, अ, एक्चुअल यूजर कंडीशन पे होगा, मतलब क्या, मतलब ये कि वो जो भी इनपुट्स लाया गया वो आपके एक्सपोर्ट गुड्स में फिजिकली इनकॉर्पोरेट होना जरूरी है। ओके, फिजिकली इनकॉर्पोरेट होना जरूरी है। Okay, and local procurement prior to manufacture. हाँ, अगर अब समझ लो ओके आपने जो इनपुट्स लाया वो तो हम एक्सपोर्ट में यूज करने वाले हैं, ये प्री कंडीशन है बेटा, प्री इंपोर्ट कंडीशन है कि आपको ये एक्सपोर्ट में ही यूज करना पड़ेगा। दूसरी बात, दूसरी बात यहाँ पे क्या है, ओके, दूसरी बात यहाँ पे ये है कि अगर कोई लोकल मार्केट का गुड्स चाहिए आपको, मैं मैन्युफैक्चर हूँ शर्ट के लिए मैं बटन्स इंडिया से खरीद रहा हूँ, अगर शर्ट के लिए मैं बटन्स इंडिया से खरीद रहा हूँ तो लोकल मैन्युफैक्चरर से भी आप प्रोक्योर कर सकते हो विदाउट जीएसटी, जिसके लिए आपको इनवैलिडेशन लेटर या एआरओ लेटर, एआरओ मतलब क्या होगा मैं आगे बताऊंगा। ओके, तो इनवैलिडेशन या यहाँ पे एआरओ लेटर या फिजिक लाना जरूरी है और फिजिकली वो इनकॉर्पोरेट होना जरूरी है। ओके, तो ये कुछ पॉइंट्स हमने देखे। और ये जो आप एक्सपोर्ट करने वाले हो, ओके, ये चारों मोड में एक्सपोर्ट करने वाले हो, ये आपको 90 डेज के अंदर जिस दिन ऑथराइजेशन मिला, ओके, गुड्स मैन्युफैक्चर हो गया, वहां से 90 ऑथराइजेशन मिला नहीं, ओके, गुड्स यहाँ पे मैन्युफैक्चर हो गया, ओके, तो एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन पीरियड जो दिया गया है वो 90 डेज दिया गया है, ओके, और 90 डेज में आप यहाँ पे एक्सपोर्ट करना चाहिए। अब 90 डेज, ओके, या देखो दोनों में कंफ्यूज मत होना, जिस दिन लाइसेंस मिला वहां से 12 मंथ्स में आप ला सकते हो, जिस दिन लाइसेंस मिला, ओके, वहां से 12 मंथ्स में आप कभी भी गुड इनपुट इंपोर्ट कर सकते हो, और जैसे ही फाइनल प्रोडक्ट बन जाता है वहां से 90 डेज में आपको ये एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। तो चलिए ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने ये स्कीम में देखे। ओके, हाँ हाँ हाँ, और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दो, बहुत सी बार फिनिश गुड्स बनता है, ये फिनिश गुड्स बनने के बाद इसके साथ स्पेयर्स भी देने पड़ते हैं, ओके, एसेसरीज भी देनी पड़ती है। तो वो स्पेयर्स और एसेसरीज जब हम दे रहे हैं तो अब तो मैं तो इनपुट सियन के हिसाब से ही ला रहा हूँ, जो भी इनपुट्स लग रहे हैं वो तो सियन के हिसाब से ला रहा हूँ, तो क्या वो स्पेयर्स और एसेसरीज एक्स्ट्रा ला सकता हूँ क्या? तो गवर्नमेंट कहती है yes, okay, import of spares 10% of CI value of export goods, यानी जो एक्सपोर्ट करने वाले हो उसकी जो सीआईएफ वैल्यू होगी, ओके, जो एक्सपोर्ट करने वाले हो उसकी जो सीआईएफ वैल्यू होगी उसका 10%, ओके, आप जो है ओके एक्स्ट्रा इनपुट्स ला सकते हो as a spares, as a spares जो आप सप्लाई करने वाले हो एक्सपोर्ट गुड्स के साथ। तो चलिए दोस्तों, ओके, और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेंगे इससे रिलेटेड। ओके, एक जनरल थीम तो आपको समझ में आई होगी, ये ड्रॉ जरूर करना, और कुछ जो मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे डिस्कस करूंगा वो भी इसमें इनकॉर्पोरेट कर लेना और एक अच्छा डायग्राम बना लेना। मैं आपको कहना चाहता हूँ क्योंकि ये जो है ना अभी तो आप पढ़ोगे, लेकिन कुछ दिन यानी 10 दिन बाद भी आपको याद नहीं रहेगा, इसलिए आप बार बार ये डायग्राम देखना क्योंकि स्कीम्स बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में स्कीम्स ही आएगी। लिख लो मेरी बात, आपके एग्जाम में स्कीम्स ही आएगी। ओके, तो बार बार अगर आप डायग्राम भी देख लेते हो तो एग्जाम के पहले महीने में आपको यहाँ पे आसान रहेगा, ओके, कि आप जो है ओके कॉन्सेप्ट को पढ़ के लिख सकते हो। इसलिए ये डायग्राम खुद ड्रॉ करना, अभी स्क्रीनशॉट ले लो और ये डायग्राम खुद ड्रॉ करना, जो भी मैं एक्स्ट्रा पॉइंट आप, आपको बताऊंगा वो इसमें इनकॉर्पोरेट जरूर करना। तो चलिए स्क्रीनशॉट ले लो इसका फटाफट। चलो बेटा, तो यहाँ पे advance authorisation scheme very very important, very very important, priority A plus plus. Okay, ये क्या कहता है? Import, inputs imported without payment of duty. भाई ये स्कीम में सबसे बड़ा फायदा क्या है कि आप इनपुट्स, इनपुट जो फिजिकली इनकॉर्पोरेट होने वाला है एक्सपोर्ट गुड्स में, except normal wastage and fuel oil catalysts consume और utilize in production process of export product are imported duty free against A. Okay, ऐसे इनपुट जो फिजिकली इनकॉर्पोरेट होगा और उसके लिए ऑडिट भी होगा आपका, हाँ कोई वेस्टेज होगा तो वो कंसीडर होगा, कैटलिस्ट होगा, ऑयल होगा तो वो कंसीडर किया जाएगा, वो फिजिकली नहीं भी दिख रहा है तो भी आपने यूज किया इतना सफिशियंट है, वो आपको इस स्कीम के तहत इंपोर्ट करने दिया जाएगा ड्यूटी फ्री। चलो।
Next, eligible applicant for export, भाई इसके लिए कौन अप्लाई कर सकता है? इसके लिए जो ए ए मतलब एडवांस ऑथराइजेशन, मैन्युफैक्चरर, एक्सपोर्टर और merchant exporter tied to supporting manufacturer, ये अप्लाई कर सकते हैं। और A A for pharmaceutical product manufacture through non infringing process shall be issued to manufacturer exporter only. मतलब अगर फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट हो गए और ये नॉन इंफ्रिजिंग हो गए, मतलब, मतलब जिसके कोई पेटेंट्स नहीं है और फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट है, ओके, नॉन इंफ्रिजिंग मतलब जिसके कोई पेटेंट्स नहीं है, ओके, और वो मैनी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट है, तो ऐसे केस में वो सिर्फ मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्टर को ही ए ए मिलेगा, वो एमई को नहीं मिलेगा, सिर्फ मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्टर को ही मिलेगा। चलो ये भी पॉइंट हो गया। नेक्स्ट, एलिजिबल सप्लाई, ओके, तो यहाँ पे कौन सा आप सप्लाई करोगे तो आपको इनपुट्स पे बेनिफिट मिलेगा। आप फिजिकल एक्सपोर्ट कर रहे हो इंक्लूडिंग एसईजेड, हमने देखा कि आप फिजिकली गुड्स एक्सपोर्ट कर रहे हो including SEZ and intermediate supply, अगर कोई इंटरमीडिएट गुड्स एक्सपोर्ट कर रहे हो या डीम एक्सपोर्ट कर रहे हो, डीम एक्सपोर्ट मतलब ईओयू को सप्लाई कर रहे हो, डीम एक्सपोर्ट मतलब ईओयू को सप्लाई कर रहे हो, या supply of stores on the boats of foreign going vessel और एयरक्राफ्ट, ओके, तो अगर ये चार टाइप के सप्लाई आप कर रहे हो तो वो सिचुएशन में आपको ये इनपुट्स पर एडवांस ऑथराइजेशन मिल जाएगा और आपको कस्टम ड्यूटी का बेनिफिट मिल जाएगा। चलिए बेसिस ऑफ इश्यूएंस, भाई ए ए के लिए क्या बेस है, क-, कब आपको ओके, एडवांस ऑथराइजेशन मिलेगा, ओके, और, अ, कौन से क्राइटेरिया पे मिलेगा? तो स्पेशली वो इनपुट्स का आपको एडवांस ऑथराइजेशन मिलेगा जिसका सियन नोटिफाइड है। सियन मतलब standard output input norms, okay, तो जिसका ओके सियन नोटिफाइड है या सेल्फ डिक्लेरेशन बेसिस पे भी मिलेगा, मतलब सियन नहीं होगा और आप खुद डिक्लेयर कर रहे हो उस पर भी मिलेगा। Applicant specific prior fixation of norms committee, अगर आपका गुड्स का सियन नहीं होगा, सुनो आपके गुड्स का सियन नहीं होगा तो आप ओके नॉर्म्स कमेटी के पास जा सकते हो कि भाई मेरे लिए फिक्स कर दो, स्पेसिफिक मेरे लिए फिक्स कर दो, या सेल्फ रेटिफिकेशन स्कीम पे मिलेगा। हमने ये चारों देखे, अगर डायग्राम आपको याद होगी तो ओके, हमने नो, ओके सियन नोटिफाइड होगा तो ठीक है, या सेल्फ डिक्लेरेशन या स्पेसिफिक नॉर्म्स कमेटी आपके लिए फिक्स करेगी, या सेल्फ रेटिफिकेशन स्कीम। भाई ये सेल्फ रेटिफिकेशन स्कीम क्या होती है? If there is no SION or valid ad hoc norms for an export product or SION is notified but exporter intend to use additional imports in manufacturing process. कभी-कभी क्या होता है, आपके प्रोडक्ट का सियन फिक्स नहीं है, क्योंकि आपके प्रोडक्ट में अलग-अलग टाइप के इनपुट्स लगते हैं, तो गवर्नमेंट के लिए सियन फिक्स करना आपके लिए पॉसिबल नहीं है। ओके, या कोई आप एडिशनल एम्ब्रॉयडरी के लिए कोई एडिशनल मटेरियल यूज कर रहे हो। Eligible exporter can apply for A under the scheme of self declaration and self ratification basis. तो वो कहेगा कि भाई मैं सेल्फ अपना डिक्लेयर करता हूँ और सेल्फ मुझे रेटिफिकेशन दो। Additional inputs refer not to additionally in terms of quantity or value of input specified in the norms, but another additional inputs. Say if the input specified in norms are x1, x2 and y will be additional input. समझ लो, समझ ये एडिशनल इनपुट्स का मतलब क्या? मतलब ऐसा नहीं कि तुमको 2 मीटर ऑफ फैब्रिक्स लग रहा है तो आप कहोगे नहीं मुझे 4 मीटर चाहिए, नहीं वो नहीं, इन टर्म्स ऑफ क्वांटिटी नहीं, इन टर्म्स ऑफ वैल्यू नहीं, सेम इनपुट्स एडिशनल नहीं रहेगा। फिर क्या होगा कि आप बटन्स यूज कर रहे हैं, ठीक है, आप फैब्रिक्स यूज कर रहे हैं, ठीक है, वो सियन में कवर्ड है, लेकिन आप एम्ब्रॉयडरी मटेरियल यूज करना चाहते हो, अगर आप एम्ब्रॉयडरी मटेरियल यूज करना चाहते हो और वो सियन में कवर्ड नहीं है तो वो आप additional inputs self ratification system में क्लेम कर सकते हो।
RA may issue A and such cases need to be preferred to norms committee for ratification of norms. Okay, RA A दे देगा और कमेटी के पास भेज देगा। Okay, application under scheme shall be made along with certificate from chartered engineer. हाँ, ये चार्टर्ड इंजीनियर का भी सर्टिफिकेट आना पड़ेगा कि रियली आपको वो इनपुट्स लग रहे हैं, ओके, जो सियन में कवर्ड नहीं है। चलिए दोस्तों, तो ये हमने देखा regarding to basis of issuance, okay, कौन से बेसिस पे आपको इशू किया जा रहा है। Done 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 done. Eligibility to opt for this scheme, okay, ये स्कीम किसको मिलेगी? ओके, ऐसा एक्सपोर्ट मैन्युफैक्चरर या मर्चेंट एक्सपोर्टर जिसके पास एईओ सर्टिफिकेट है, स्पेशल एक्रेडिटेड प्रोग्राम्स होता है उसका सर्टिफिकेट है, under the common accreditation programme of CBIC, eligible to opt for this scheme. मतलब ये सबको नहीं, सभी एक्सपोर्टर को नहीं है जिनके पास एईओ का सर्टिफिकेट है। दूसरा, status holder who is a manufacturer cum actual user and hold valid 2 star and above status, okay, and who already submitted its application for grant of AEO, okay, मतलब जिसके पास 2 स्टार या अबव स्टेटस है और एईओ, एईओ तो होना बहुत जरूरी है। और दूसरा, डीजीएफटी में deny authorization to 2 star and above status holder based on the risk management principle. DGFT के पास पूरी पावर है कि वो डिनाई भी कर सकता है। Scheme, scheme is not available to specified export product and specified inputs. हाँ, कुछ एक्सपोर्ट प्रोडक्ट जो जैसे स्टेट एंटरप्राइजिंग के, अ, एसटी के प्रोडक्ट है या स्कॉमेट के प्रोडक्ट है, हो सकता है उसके ऊपर डिनाई हो, या कुछ गवर्नमेंट लिस्ट बनाएगी जिसके ऊपर एडवांस ऑथराइजेशन नहीं मिलेगा। ओके, तो ये एलिजिबिलिटी थी स्पेशली एडवांस ऑथराइजेशन के लिए। उसके बाद में प्री इंपोर्ट कंडीशन, भाई प्री इंपोर्ट कंडीशन क्या बढ़ाया था मैंने, वो भी चार्ट में कवर किया है। प्री इंपोर्ट कंडीशन मतलब वो फिजिकली इनकॉर्पोरेटेड होना चाहिए सब। Okay, uh, normal allowances for wastage consider होगा, पर वो दिखना चाहिए कि आपने इनकॉर्पोरेट किया है। एंड अगर आप लोकल गुड्स परचेस कर रहे हो, समझ लो बटन्स डोमेस्टिक मार्केट से परचेस कर रहे हो, तो आपका इनवैलिडेशन और एआरओ लेटर चाहिए। Inputs shall be procured prior manufacture of export. हाँ, एक्सपोर्ट के पहले, मैन्युफैक्चर करने के पहले उसने आपने प्रोक्योर कर लेना चाहिए एंड फिजिकली इनकॉर्पोरेटेड। सर ये इनवैलिडेशन लेटर और एडवांस रिलीज ऑर्डर क्या होता है, एआरओ क्या होता है? Okay, regional authority shall issue invalidation letter when domestic supplier intend to obtain duty free material for input through A for supplying resultant product to another AA, DFIA and EPCG authorization. Okay, invalidation letter क्या होता है कि भाई मैं, मेरे पास एडवांस ऑथराइजेशन है, मैं ए है और किसी दूसरे के पास एडवांस ऑथराइजेशन भी पड़ा हुआ है, पर उसके पास मटेरियल पड़ा हुआ है, ओके, ड्यूटी फ्री मटेरियल पड़ा है, मतलब उसने ऐसा इनपुट्स लाया हुआ है। ओके, एक बार फिर से, मेरे पास एडवांस ऑथराइजेशन है, कोई दूसरी कंपनी उसके पास भी एडवांस ऑथराइजेशन मिला हुआ है और उसने ड्यूटी फ्री इंपोर्ट ला के रखा हुआ है और वो इनपुट मुझे चाहिए, तो वो अगर इनपुट्स मुझे चाहिए, मैं लोकली खरीद रहा हूँ, मैं कोई इंपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, पर उसने ऑलरेडी इंपोर्ट करके रखा हुआ है ड्यूटी फ्री, तो मैं अगर उससे मुझे चाहिए तो मैं इनवैलिडेशन लेटर किससे लूँगा बेटा, तो मैं इनवैलिडेशन लेटर रीजनल अथॉरिटी से यहाँ पे कंसिडर करूँगा। दूसरा, advance release order, regional authority shall issue advance release order if domestic supplier intend to seek refund of duties exempted through deemed export mechanism. हाँ, या फिर एडवांस रिलीज ऑर्डर कब लगती है? कोई डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर से मैं बटन खरीद रहा हूँ और डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर को जीएसटी लग रहा है, ओके, या कोई टैक्स लग रहा है, और वो अगर मुझे सप्लाई करेगा, क-, क-, जीएसटी याद करो, जीएसटी में रिफंड चैप्टर याद करो, डीम एक्सपोर्ट। कोई डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर अगर ऐसे बंदे को सप्लाई कर रहा है जिसके पास एडवांस ऑथराइजेशन है, तो वो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर का डीम एक्सपोर्ट माना जाता है और उसको रिफंड मिलता है। ओके, 89 फोर ए, ओके, आपको याद होगा तो रूल 89 फोर ए जीएसटी का याद करना। तो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर को जीएसटी का रिफंड मिल जाता है और उसके लिए एआरओ जो इशू करता है वो रीजनल अथॉरिटी उसे इशू करता है। ओके, तो ये दो लेटर पर मैं डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर से एक्सपोर्ट मैन्युफैक्चर करने के पहले ओके इनपुट्स खरीद सकता हूँ बिना टैक्सेस का, बिना टैक्सेस का। वेरी गुड। चलो next, validity period for import. Validity period जो है इंपोर्ट का 12 months from the date of authorization within which import must be made. Revalidation for another 12 months can be allowed. मतलब आपने 12 महीने के अंदर, ये भी हमने डायग्राम में देखा, अगर 12 मंथ्स के अंदर आपने इंपोर्ट कर लेना चाहिए from the date of authorization, जिसको रिवैलिडेट किया जाएगा for further 12 months. Okay, A for deem export shall to coterminous with contracted duration project execution of 12 months from the date of authorization which is later. अब, अ, डीम एक्सपोर्ट मतलब क्या, अगर आप ईओयू को सप्लाई कर रहे हो तो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से जो कॉन्ट्रैक्टेड पीरियड होगा उसके हिसाब से आपका टाइम डिसाइड होगा। ओके, या 12 months whichever is later. Okay, उसके बेस पे टाइम फिक्स किया जाएगा for importation. Now A for annual requirement, ये वर्डिंग्स ध्यान से देखना, एनुअल रिक्वायरमेंट। ओके, अब कैसा है कि अभी तक हम क्या देख रहे थे, कोई एक आधा कॉन्ट्रैक्ट मेरे पास है, ओके, कंसाइनमेंट कॉन्ट्रैक्ट है, ओके, और स्पेसिफिक वो कॉन्ट्रैक्ट के लिए इनपुट्स ला रहा हूँ, ओके, इनपुट्स ला रहा हूँ, मतलब वन टू वन चल रहा है। ओके, लेकिन अब मैं पूरे साल का, अ, अ, एडवांस ऑथराइजेशन लेना चाहता हूँ। मैं गया ओके रीजनल अथॉरिटी के पास, मैंने कहा कि सर ओके मेरे कंटिन्यूअस एक्सपोर्ट ऑर्डर रहते ही है, ओके मुझे एनुअल, अ, रिक्वायरमेंट चाहिए, मुझे इतना इनपुट्स लगता ही है, मेरा प-, पुराना पास 2-3 साल का डेटा देख लो, ओके मुझे इतना इनपुट्स लगता ही है एक्सपोर्ट के लिए, आप बार बार हर कंसाइनमेंट पे मैं आपके पास आऊँ, ऑथराइजेशन लूँ, लाइसेंस लूँ, फिर कंसाइनमेंट इंपोर्ट करूँ, मुझे बहुत परेशानी हो जाती है सर। पूरे साल का एक बार का दे दो ना सर यहाँ पे। ओके, रोज रोज ओके आप सुबह सुबह दूध खरीदने जा रहे हो, ओके मुश्किल है ना, महीने का लगा दो ना, महीने का लगा दो। वैसे ही रोज रोज मैं एडवांस ऑथराइजेशन के लिए जाऊँ, ओके सर साल का ही दे दो ना मुझे, एक, एक साथ दे दो ना, मैं इतना इंपोर्ट, इनपुट, इनपुट मैं ला सकता हूँ फॉर एक्सपोर्ट। तो क्या एनुअल रिक्वायरमेंट हमारी एडवांस ऑथराइजेशन में पूरी हो सकती है क्या? हो सकती है। अच्छा क्वेश्चन है, इसके ऊपर एग्जाम में स्पेसिफिकली एनुअल रिक्वायरमेंट पे पूछा जा सकता है। ओके, तो वो देखो क्या कहते हैं, it shall only be issued for the items notified in SION. हाँ, अब ख्याल रहे, देखो अगर आप वन टू वन ला रहे होगे तो सियोन, सियोन नहीं होगा, तो, अ, सेल्फ डिक्लेरेशन एंड रेटिफिकेशन या फिर ओके नॉर्म्स कमेटी, स्पेसिफिक आपके लिए नॉर्म्स कमेटी फिक्स करेगी। लेकिन अगर एनुअल रिक्वायरमेंट है आपकी तो हम उसी इनपुट्स को लाने देंगे जो जिसके लिए सियोन फिक्स है। It shall not be available for ad hoc norms और self declaration authorization where SION not exist. Okay, तुम्हारे सेल्फ डिक्लेरेशन पे नहीं लाने देंगे। तो पहले ये बता भाई, तो पूरे एनुअल का इनपुट चाहता है? हाँ चाहता हूँ सर। विदाउट ड्यूटी चाहता है? हाँ सर विदाउट ड्यूटी चाहता हूँ। तो फिर मैं उसी प्रोडक्ट का इनपुट्स लाने दूँगा जिसका सियोन फिक्स है, मतलब मैं तुझे सिर्फ फैब्रिक्स लाने दूँगा। सर मुझे एम्ब्रॉयडरी नहीं, एम्ब्रॉयडरी के लिए होगा तो फिर वन टू वन मुझे प्रूव करके दे। ओके, या कोई दूसरा मटेरियल होगा तो वन टू वन प्रूव करके दे। अगर तू साल भर का लेना चाहता है तो मैं वही मटेरियल लाने दूँगा जिसका सियोन फिक्स है। ठीक है। It shall also, uh, not available for SION where inputs is notified.
हाँ, अगर आपके इनपुट्स, अ, अ, प्रोहिबिटेड में नोटिफाइड होगा, प्रोहि-, अ, बहुत से इनपुट्स प्रोहिबिटेड में नोटिफाइड है, ओके, तो फिर वो नोटिफाइड कहाँ पे, तो लिख देना वहाँ पे कि प्रोहिबिटेड रिस्ट्रिक्टेड हो गए, तो वो इवन दो सी ऑन फिक्स होगा वो केस में एनुअल रिक्वायरमेंट्स नहीं रहेगी। Export with past performance, okay, at least 2 preceding financial year shall be entitled for this. 2 साल का आपका पास्ट परफॉर्मेंस देखा जाएगा और उसके बेस पे आपको एनुअल एडवांस ऑथराइजेशन दिया जाएगा। और next, entitlement in terms of CI value of import shall up to 300% of FOB value of physical export और FOR value of deemed export, uh, in preceding financial year और 1 करोड़ whichever is higher. Okay, पिछले साल आपने जितना एक्सपोर्ट किया उसका 300% तक आप इंपोर्ट कर सकते हो। ओके, पिछले साल, ओके, ये अच्छा इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, एमसीक्यू में आ सकता है। पिछले साल आपने जो एफओबी पे एक्सपोर्ट किया या एफओआर फ्री ऑन रोड, एफओआर मतलब फ्री ऑन रोड, ओके, एफओआर के बेसिस पे आपने डीम एक्सपोर्ट किया यानी ईओयू को किया, तो उसके 300% का सीआई वैल्यू तक आप इंपोर्ट कर सकते हो। मतलब उसका 300% तक इंपोर्ट की जो सीआई वैल्यू होगी उतना आप इंपोर्ट कर सकते हो और rupees 1 crore whichever is higher. Okay, ये याद में रखना, ओके, एनुअल रिक्वायरमेंट के रिलेटेड। चलिए नाउ अब एडवांस ऑथराइजेशन अगर आपको मिला है तो आपका मिनिमम वैल्यू एडिशन जो होना चाहिए, मिनिमम वैल्यू एडिशन 15% है। ओके, मिनिमम वैल्यू एडिशन मतलब क्या, अगर आप 100 मटेरियल, 100 रुपए का गुड्स ला रहे हो, आपका इंपोर्ट 100 रुपए का है, ओके, तो आपका एक्सपोर्ट, आपका एक्सपोर्ट वैल्यू, आपकी एक्सपोर्ट वैल्यू जो होनी चाहिए वो 115, 115 मिनिमम तो 115 होनी चाहिए या उससे ज्यादा होनी चाहिए। उसका एक फॉर्मूला दिया है, ओके, तो वो फॉर्मूला क्या है, okay, value addition equals to A minus B divided by B into 100। Okay, तो सर इतना अगर हमने एक्स्ट्रा नहीं लाया तो एक्स्ट्रा नहीं लाया तो आपके दिए गए सारे बेनिफिट्स विड्रॉ कर लिए जाएंगे और आपसे इंटरेस्ट और पेनल्टी भी रिकवर की जाएगी। FOB value of export realise और FOR value of supply received, okay, मतलब ए मतलब क्या, FOB value of export realise या FOR value of supply received, FOR use होता है डीम एक्सपोर्ट में, तो ए मतलब आपकी, ओके, ए मतलब आपकी एफओबी वैल्यू, ए मतलब आपकी एफओबी वैल्यू, यानी अगर मैं फॉर्मूला लूँ तो 115, ओके, और minus, minus CI value of inputs under A A, okay, I repeat, CI value of inputs under A and value of any other inputs used on which benefits of duty drawback is claimed or intended to be claimed. हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो आप इंपोर्ट कर रहे हो उसकी सीआईएफ, ये सीआईएफ पे देखा जाता है और एक्सपोर्ट एफओबी पे देखा जाता है। कस्टम में हमने वैल्यूएशन चैप्टर इसके बेस पर ही किया, जब एक्सपोर्ट देखते हैं तो एफओबी देखते हैं और इंपोर्ट देखते हैं तो सीआईएफ वैल्यू। तो सीआईएफ वैल्यू आपके 100 रुपीज, ओके, प्लस ऐसे कुछ इनपुट्स हो गए जो आप जिसकी ड्यूटी पे होगी और बाद में आपने ड्रॉबैक क्लेम किया होगा, ओके, बाद में आपने ड्रॉबैक क्लेम किया होगा, समझ लो ऐसे कुछ, ओके, 15 रुपए के गुड्स है, ओके, सॉरी, ऐसे, ओके, 5 रुपए के गुड्स है, आपने ड्रॉबैक क्लेम किया होगा, तो वो भी आपको ऐड करना पड़ेगा। ओके, फॉर्मूला अच्छे से पढ़ के जाना, वो भी आपने ऐड करना पड़ेगा, डिवाइडेड बाय बी, बी मतलब 115, और ये फॉर्मूला से आपका वैल्यू एडिशन जो आना चाहिए सॉरी इंटू हंड्रेड। तो ये फॉर्मूला से आपका वैल्यू एडिशन जो आना चाहिए वो वैल्यू एडिशन 15% से ज्यादा होना चाहिए, 15% से 15% या 15% से ज्यादा होना चाहिए। और specified product like petroleum product तो it could be more than 15%। अगर 50 पेट्रोलियम प्रोडक्ट होगा तो आपका वैल्यू एडिशन 15% से ज्यादा, ओके, ज्यादा भी हो सकता है। सर ये वैल्यू एडिशन की कंडीशन क्यों रखी? भाई साहब आप जब इंपोर्ट कर रहे हो, ओके, आप जब इंपोर्ट कर रहे हो तो 100 रुपया खर्चा कर रहे हो, यानी फॉरेन एक्सचेंज कितनी जा रही है, 100 रुपीज की। तो गवर्नमेंट कहती है कि तो अगर भाई हम इंडिया से इंपोर्ट करने के लिए फॉरेन एक्सचेंज 100 रुपए का खर्चा कर रहे हैं तो तुझे 115 के ऊपर फॉरेन एक्सचेंज लाना पड़ेगा, जो तब जाके तू इंडियन कंट्री के फॉरेन एक्सचेंज में कंट्रीब्यूट करेगा ना। ओके, तो हमें तू अगर 15% से ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज लाके देता है, आई रिपीट, हमें तू 15% से ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज लाके देता है तो भाई ये स्कीम में तुझे हम इंपोर्ट करने देंगे without duty for the purpose of export. Okay, तो हमें फायदा है, नहीं तो क्या फायदा है ये सारी चीजों करने का। ओके, तो ये तो वैल्यू एडिशन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसके ऊपर एक आधा प्रैक्टिकल क्वेश्चन 2-3 मार्क का आ सकता है। ठीक है, now next, import of mandatory spares. Yes, आप स्पेयर ला सकते हो, और कितना स्पेयर्स ला सकते हो तो 10% of CIF value of export goods, export goods की जो सीआईएफ वैल्यू है, okay, in addition to CION, मतलब जो सियोन फिक्स किया हुआ है, ओके, जैसे एग्जांपल के तौर पे आ, आपका जो सियोन फिक्स किया है फैब्रिक्स के लिए, ओके, वो वन इज टू टू है, मतलब आप 10,000 शर्ट बना रहे हो तो 20,000 फैब्रिक्स ला सकते हो, प्लस आप कुछ एक्स्ट्रा अगर यहाँ पे स्पेयर्स वगैरह देना है, अब शर्ट के केस में स्पेयर्स नहीं होता है पर कोई मशीनरी होगी और एक्स्ट्रा स्पेयर्स देना है तो आप extra in addition to CION, okay, आप 10% of CIF value of export goods extra spares ला सकते हो। चलिए उसके बाद में डिटेल्स ऑफ ड्यूटी एग्जाम्प्टेड, तो ख्याल रहे आपको बीसीडी जो इंपोर्ट आप करोगे, BCD, additional duty, education cess, anti dumping duty, countervailing duty, safeguard duty, और कोई स्पेसिफिक सेफगार्ड ड्यूटी होगी तो, ये पहले थी अब तो नहीं है, ओके, होगी तो वो सारी एग्जाम की जाएगी। Specified deemed export are not exempted from the payment of anti-dumping duty, countervailing duty, safeguard duty, transition product specific safeguard duty, very important नहीं है, इतना भी याद रख लिया तो बहुत ठीक है। पर हाँ, कुछ गवर्नमेंट डीम एक्सपोर्ट स्पेसिफाई करेगी जिसमें आपको anti dumping duty, countervailing duty, safeguard duty का बेनिफिट नहीं मिलेगा। Deemed export specified for this purpose are supply of capital goods against EPCG scheme, supply of goods to UN or international organization for their official use और supply to project finance by okay them. अब ये कौन से डीम एक्सपोर्ट है जो नोटिफाई हुए हैं? अगर आप कैपिटल गुड्स ईपीसीजी स्कीम में सप्लाई कर रहे होगे तो वो सिचुएशन में, ओके सुनिए, वो कैपिटल गुड्स ईपीसीजी स्कीम में सप्लाई कर रहे होगे तो वो सिचुएशन में आपको ये ड्यूटी का बेनिफिट नहीं मिलेगा। या यूएन या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को ऑफिशियल यूज के लिए दे रहे होगे, ओके, या ऐसे प्रोजेक्ट को दे रहे हो जो फाइनेंस बाय यूएन वगैरह होगा, तो वहां पे ओके कुछ ड्यूटी का बेनिफिट मिलेगा, कुछ ड्यूटी का बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। Import under AA for physical as well as deemed export are also exempt, okay, from whole of IGST, okay, उसके ऊपर आईजीएसटी और जीएसटी सेस नहीं लगेगा। अगर आ, डीम एक्सपोर्ट के लिए अगर आप इनपुट्स ला रहे हो, इंपोर्ट कर रहे हो, तो उसके ऊपर एसीडीज वगैरह नहीं लगेगी। चलो, तो ये हमने देखा details of duty exempted. Actual user condition very important under A, ये आपको चार्ट में ऐड करना है। ओके, अगर आप चार्ट बना रहे हो तो ऐड इन चार्ट, ये, ये पॉइंट्स ऐड कर देना आपको चार्ट्स में। ओके, और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। A A advance authorization and or material imported under advance authorization is subject to actual user condition. What is this actual user condition? Okay, it shall not be transferable even after completion of export obligation. मतलब ये हुआ कि आपने जो मटेरियल लाया है, ओके, आपने जो मटेरियल लाया है वो मटेरियल जैसा 20,000 metres of fabrics, 20,000 metres of fabrics आपने जो लाया है, तो वो फैब्रिक्स आप किसी और को, आई रिपीट, वो फैब्रिक्स आप किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकते, किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकते, वो आपको ही यूज करना पड़ेगा। सर मेरा एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन खत्म हो गया, ओके, मेरे पास फैब्रिक्स बचा हुआ है, मैं, मेरा एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन था 10,000 शर्ट का, उसको 18,000 मीटर्स ही लगे सर, कम लगे, कुछ छोटे शर्ट बने कुछ बड़े शर्ट बने, कम लगे, 2,000 मीटर्स ऑफ फैब्रिक्स बच गया। बचा होगा तो भी, भी आप किसी और को नहीं बेच सकते, आपको ही यूज करना पड़ेगा, even though you completed export obligation. However, authorization holder can dispose of product manufactured out of duty free inputs once export obligation is completed. अब वो पॉइंट क्या कहते हैं कि ठीक है, तुम्हारा 2000 मीटर ऑफ फैब्रिक्स बच गया है और आपका एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन जो ईओ है, एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन पूरा हो गया। हाँ सर, एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन पूरा हो गया, ओके, और यहाँ पे ये तो बच गया है। तो ऐसे केस में सुनिए, तो ऐसे केस में अगर आपका रॉ मटेरियल बच गया है जो विदाउट ड्यूटी आपने लाया था, उससे फाइनल प्रोडक्ट बनाओ, वो तो आपको यूज करना पड़ेगा। सुनो, वो आपको ही यूज करना पड़ेगा, उससे आप फाइनल प्रोडक्ट बनाइए, ओके, बनाना पड़ेगा आपको फाइनल प्रोडक्ट, और वो फाइनल प्रोडक्ट बना के फिर वो इंडियन मार्केट में आप डिस्पोज कर सकते हो। रॉ मटेरियल डिस्पोज नहीं कर सकते, फाइनल प्रोडक्ट ही बनाना पड़ेगा और वो डिस्पोज कर सकते हो। मतलब इसको कहा जाता है actual user condition. If CENVAT or ITC facility on inputs has been availed for exported goods, even after completion of export obligation, goods imported against such AA shall be utilized only in the manufacture of dutiable goods within the same factory or outside by supporting manufacturer. मतलब अगर आपने आईटीसी लिया होगा, स्पेशली आईटीसी किसका, एसीडी का, ओके, आपने, क्योंकि, अ, मैं आपको ये बता दूँ, जब आप इंपोर्ट करते हो तो आपको एसीडी, एडिशनल कस्टम ड्यूटी का आईटीसी चाहिए तो आईटीसी भी आपको मिल सकता है, या विदाउट एसीडी भी आप एडवांस ऑथराइजेशन ले सकते हो। मतलब, मतलब जो आप इनपुट्स इंपोर्ट कर रहे हो उस पर क्या लगेगा बीसीडी, उसके ऊपर क्या लगेगा एसीडी, उसके ऊपर क्या लगेगा education cess, okay, safeguard duty, specific safeguard duty, ये सारी ड्यूटीज उसके ऊपर लगेगी। इसमें से एक ड्यूटी जो एसीडी है, आपको एग्जम्पशन लेना है तो लो, आपको आईटीसी लेना है तो लो। तो अगर आपने उस इनपुट्स का जो एडवांस ऑथराइजेशन में है अगर आईटीसी लिया होगा तो, अ, आपका ईओ खत्म होने के बाद वो आईटीसी आप ड्यूटेबल गुड्स के अगेंस्ट में यूज कर सकते हो, आप ड्यूटेबल गुड्स के अगेंस्ट में यूज कर सकते हो अगर आईटीसी लिया होगा तो। Next, waste of scrap from manufacturing process as allowed can be dispose of on payment of applicable duty even before fulfilment of export obligation. अब समझ लो शर्ट बना रहा और शर्ट से चिंदी निकला, ओके, यानी वेस्ट निकल गया। अब, अ, मेरे एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन खत्म नहीं हुआ, पर अब वो चिंदी का करूँ क्या, मुझे इंडियन मार्केट में बेचना है। तो वो फैब्रिक्स जो हमने ड्यूटी फ्री लाए थे और उसका वेस्ट निकला और इंडियन मार्केट में मुझे बेचना है, तो मैं बेच सकता हूँ, पर फिर मुझे as a waste, come on, फिर मुझे एज अ वेस्ट यानी एज अ चिंदी मुझे उसका ड्यूटी पे करना पड़ेगा। ये भाई ओके एक्चुअल यूजर कंडीशंस जो है, ये कंडीशंस, अ, आपको लिखनी पड़ती है जब भी ये स्कीम्स के बारे में आपको पूछा गया। Next, free of cost supply by foreign buyer. अब foreign buyer, okay, A also available where, uh, some or all input supplied free of cost to exporter by foreign buyer. Here notional value of free of cost inputs is added in CI value of import and FOB value of export for contribution of value addition. However, realization of export proceeds will be equivalent to an amount excluding notional value of such inputs. ठीक है, realization of export proceeds will be equivalent to amount of, uh, excluding notional value of such inputs. चलिए, हाँ, अब देखो, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पॉइंट समझ लेना। हमने जो ये डायग्राम देखी थी, हमने जो ये डायग्राम देखी थी मैं बताता हूँ। अब कुछ ऐसे इनपुट्स हैं, कुछ ऐसे इनपुट्स हैं यहाँ पे जो मैं जिस बंदे को एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, ओके, जिस बंदे को एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, जो मेरा बायर है, वो फ्री सप्लाई कर रहा है। ओके, आपको याद है कस्टम में रूल टेन वन बी, okay, ten one B, material component parts freely supplied by buyer to seller. तो वहाँ का बंदा मुझे फ्री सप्लाई कर रहा है। क्या अगर कोई इनपुट्स वो मुझे फ्रीली सप्लाई कर रहा है, ध्यान सुनना, अगर कोई इनपुट्स वो मुझे फ्रीली सप्लाई कर रहा है, ठीक है, तो क्या वो इनपुट जो है यहाँ, <clears throat> क्या वो इनपुट्स मैं एडवांस ऑथराइजेशन में ला सकता हूँ क्या? बिल्कुल ला सकता हूँ, जरूरी नहीं कि आपने खरीदा होना चाहिए। अगर वो कोई फ्री सप्लाई कर रहा है तो वो जो फ्री सप्लाई का इनपुट्स भी आप ला सकते हो, प्रोवाइडेड that उसकी नोशनल वैल्यू, ओके, अगर फ्री सप्लाई होगा, फ्री सप्लाई होगा, ओके, तो उसकी नोशनल वैल्यू निकाली जाएगी और नोशनल वैल्यू जो है वो आपके इंपोर्ट में भी कंसीडर होगी और एक्सपोर्ट में भी कंसीडर। उसकी नोशनल वैल्यू हमारे फॉर्मूला के लिए, क्योंकि वैल्यू एडिशन भी निकालना है, उसकी नोशनल वैल्यू इंपोर्ट वैल्यू में भी और एक्सपोर्ट वैल्यू में भी कंसीडर होगी। ओके, तो वो क्या कहते हैं, थोड़ा इस पॉइंट को समझ लो। वो क्या कहते हैं, थोड़ा इस पॉइंट को समझ लो।
ठीक है। Notional value of free of cost input is added in CIF value of import, यानी इंपोर्ट में भी ऐड हो जाएगा उसकी जो भी नोशनल वैल्यू होगी, and FOB value of export for computation of value addition. Simple way में अगर इसके ऊपर आपको कोई क्वेश्चन या प्रॉब्लम पूछा गया तो आपको ये दोनों इसमें ऐड करना पड़ेगा। ओके, ऐड करना। However realization of export proceeds will be equivalent to an amount excluding notional value of such inputs. हाँ, लेकिन फॉर्मूला के लिए तो ऐड करना पड़ेगा, पर जो आपका पैसा आएगा, क्योंकि आगे कंडीशन है कि आपका रियलाइजेशन कन्वर्टेबल फॉरेन एक्सचेंज में होना चाहिए, ओके, तो ही तो फायदा है ना भाई। ओके, तो जब रियलाइजेशन आएगा तो इतनी कम वैल्यू आएगी वो चलेगा, क्योंकि ये फ्री आया था, इतनी कम वैल्यू आएगी वो चलेगा, वो अलाउ रहेगा आरबीआई से। ओके, सम, अ, लेकिन आपको ये ऐड करना पड़ेगा। जैसे समझ लो इंपोर्ट की, ओके, इंपोर्ट की आपकी सीआई वैल्यू जो आपने इंपोर्ट खरीदा, इनपुट खरीदा था उसकी सीआई वैल्यू यहाँ पे एक सौ पचास रुपए है। ओके, इंपोर्ट की सीआई वैल्यू, और अगर जो आप फाइनल प्रोडक्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं उसकी एफओबी वैल्यू, एफओबी वैल्यू सुनो, उसकी एफओबी वैल्यू यहाँ पे टू फिफ्टी है, एफओबी वैल्यू टू फिफ्टी है, और फ्री सप्लाई, फ्री सप्लाई जो बायर ने आपको किया उसकी नोशनल वैल्यू फिफ्टी है और उसकी नोशनल वैल्यू यहाँ पे फिफ्टी है। ओके, तो ये फिफ्टी फिफ्टी आपको दोनों में ऐड करना पड़ेगा। मतलब क्या हुआ, मतलब ये हो गया टू हंड्रेड, ये हो गया थ्री हंड्रेड। अब आपका फॉर्मूला क्या हुआ, आपका फॉर्मूला हुआ B minus A divided by B. कुछ याद आया आपको? ओके, वैल्यू एडिशन याद आया क्या? बोलो ना भाई। ओके, बोलो यस सर, वैल्यू एडिशन है, सॉरी बी माइनस ए नहीं, A minus B, okay divided by B. A क्या था? ए था, अ, एक्सपोर्ट वैल्यू, जो आपकी एक्सपोर्ट वैल्यू वो लिया जाएगा, तो A minus B divided by B, तो आपका A minus B divided by B मतलब क्या, three hundred minus two hundred, okay divided by three hundred रहेगा। ओके, ये ऐड करके लिया जाएगा, और ये वैल्यू एडिशन आपका पंद्रह परसेंट मिनिमम रहना चाहिए या उससे ज्यादा होना चाहिए, तो आप एडवांस ऑथराइजेशन में बेनिफिट ले सकते हो। लेकिन इवन दो आपने ये ऐड किया, ओके, इवन दो और आपने एक्सपोर्ट वैल्यू थ्री हंड्रेड बताया, पर आप रियलाइज कर पाओगे ओनली टू फिफ्टी, आप रियलाइज कर पाओगे ओनली कितना बेटा, टू फिफ्टी। ओके, तो ये था regarding to free of cost supply by foreign buyer. ठीक है, done. Next, export obligation period and its extension. ठीक है, export obligation EOP of A issued shall be ninety days from the date of clearance of import consignment and extension shall not be allowed in EOP. Okay, ध्यान सुनिएगा, आप जब यहाँ पे एक्सपोर्ट करोगे, इस पॉइंट को समझ लेना, मैंने डायग्राम में आपको बोला था कि मैन्युफैक्चर से, ओके, थोड़ा करेक्शन कर लेना, आप इंपोर्ट कर सकते हो इनपुट ट्वेल्व मंथ्स में, जिस दिन ऑथराइजेशन मिला वहाँ से ट्वेल्व मंथ्स में आप इंपोर्ट कर सकते हो। लेकिन जैसे आपने इंपोर्ट कर लिया, जैसे आपने इंपोर्ट कर लिया, यहाँ से नाइंटी डेज में आपको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। तो दोस्तों नाइंटी डेज कहाँ से? From the date of importation, और वो आपको एक्सटेंशन मिल जाएगा। Okay, export obligation means obligation to export product covered by authorization or permission in terms of quantity, okay, value or both as the case may be prescribed or specified by regional or competent authority. मतलब आपने जो ऑब्लिगेशन लिया दस हजार शर्ट मैं एक्सपोर्ट करूँगा, तो जिस दिन भी आपने इंपोर्ट कर लिया वो मटेरियल, पूरा मटेरियल बारह महीने के अंदर जिस दिन भी कंप्लीट मटेरियल इंपोर्ट कर लिया, वहाँ से नब्बे दिन के अंदर आपको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, एक्सटेंशन मिल सकता है।
Import shall be subject to actual user condition. No transfer of imported raw material for any purpose including job work shall be permitted. Now आपको ही यूज करना पड़ेगा या आपके सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरर को ही यूज करना पड़ेगा, आप ये मटेरियल किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकते इंक्लूडिंग जॉब वर्कर। ओके, छोटा सा एमसीक्यू क्वेश्चन आ सकता है इसके ऊपर, आप जॉब वर्कर को भी ट्रांसफर नहीं कर सकते। वेरी गुड, चलो ये पॉइंट भी हमने देख लिया। Admissibility of drawback. Duty drawback as, uh, as the rate determined and fixed by custom authority is available for duty paid imported or indigenous inputs used in the export product. समझ लो आप कोई ऐसे लोकल मार्केट से गुड्स खरीद रहे हो, अब लोकल मार्केट से जब गुड्स खरीद रहे हो तब हो सकता है वो गुड्स खरीदे जो ऑलरेडी इंपोर्टेड थे जिसके ऊपर कस्टम ड्यूटी दे दी गई है, या आपने डोमेस्टिक मैन्युफैक्चर गुड्स खरीदे। अगर आपने लोकल मार्केट से वो गुड्स खरीदे जिसके ऊपर ऑलरेडी कस्टम ड्यूटी किसी ने दे दी है तो उसका ड्रॉबैक क्लेम कर सकते हो, या फिर आपके पास पुराने कोई इनपुट्स है जो आपने ड्यूटी पे करके लाए थे उसका भी ड्रॉबैक आप क्लेम कर सकते हो। आपके स्टॉक में पड़े तब, तब आपके पास ए नहीं था क्योंकि आप स्टेटस होल्डर नहीं थे, आप ओके एक्रेडिटेड प्रोग्राम के अंदर नहीं थे, पर आपके पास इंपोर्टेड गुड्स का स्टॉक पड़ा हुआ है और उसके ऊपर ड्यूटी दिया हुआ है, तो आप उसका ड्रॉबैक क्लेम कर सकते हो इस स्कीम के तहत। साथ साथ में लोकल मार्केट से आपने कोई गुड्स खरीदा होगा ओके तो उसका भी ड्रॉबैक आप क्लेम कर सकते हो। Applicant shall indicate the details of duty paid in inputs in application A A. चलो ठीक है। Next audit, special audit. Audit तो होगा ना भाई, क्या आप इनपुट्स एक्चुअल यूजर कंडीशन पे यूज कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। Concern norm committee may conduct audit of manufacturer. It may also initiate special audit considering the nature and complexity of the case and revenue of government. If his opinion at any stage of scrutiny, inquiry, investigation that norms have not been claimed correctly or excess benefit has been availed. Special audit can be conducted even manufacturer is audited before. ये ऑडिट से रिलेटेड स्पेशल प्रोविजन थी। ओके, तो इस तरह से हमने एडवांस ऑथराइजेशन के सारे पॉइंट्स कवर किए। सो दोस्तों हमारे डायग्राम में एक्चुअल यूजर कंडीशंस का पॉइंट डाल देना, यस फ्री सप्लाई का पॉइंट्स डाल देना, और आज ही ये डायग्राम ड्रॉ करना मेरे साथ कंप्लीट करना है आपको, मेरे साथ कंप्लीट करना है आपको, और आज ही ये कंप्लीट करना है। डन। तो चलिए ये हमने देखा रिगार्डिंग टू क्या, क्या देखा बेटा यहाँ पे हमने, ओके एडवांस ऑथराइजेशन स्कीम के सारे पॉइंट्स हमने यहाँ पे कवर कर लिए हैं। डन, बोलो डन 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 डन। ओके, अब हम duty free import authorisation scheme देख लेते हैं।
चलिए बेटा अब हम देखेंगे नेक्स्ट स्कीम जो है duty free import authorisation DFIA। ये स्कीम लगभग जो है एडवांस ऑथराइजेशन जैसी है, ये भी इनपुट्स के बेनिफिट्स देती है, लेकिन एडवांस ऑथराइजेशन में बेनिफिट्स ज़्यादा है, जैसे वहाँ पे सारी कस्टम्स ड्यूटीज़ का बेनिफिट है, आपको देने की ज़रूरत नहीं है, पर रिस्ट्रिक्शंस बहुत ज़्यादा है। ओके, अ, ये स्कीम में आपको, अ, जहाँ तक देखा जाए तो duty free import authorisation scheme, जिनको एसीडी यानी कोई आप ऐसा प्रोडक्ट इंपोर्ट कर रहे हैं जिसके लिए बीसीडी लगता है, एसीडी लगता है, ओके, बीसीडी लगता है, एसीडी लगता है, और आपको एसीडी के क्रेडिट चाहिए, सिर्फ बीसीडी से बेनिफिट चाहिए। ओके, थोड़ा मैं आपको इसके एक्सप्लेन करूँगा तो तब ये भी इनपुट पे मिलती है, और ये जो है यहाँ पे कहीं ओपन कहीं रिस्ट्रिक्टेड, लेकिन ये भी एक स्कीम दिया है, दोनों में से जो जिसको ज़्यादा बेनिफिशियल है वो स्कीम ले सकता है। पहले मैं पढ़ा देता हूँ, फिर हम डिफरेंसेस देखेंगे। DFI is issued to allow duty free import of inputs, oil, catalyst, consume, utilize in production process of export product. हाँ, ये स्कीम का सबसे बड़ा फायदा क्या है कि इम्पो, इनपुट्स तो ड्यूटी फ्री अलाउ होता है, लाइक ए ए, ए जैसा इनपुट, अ, ड्यूटी फ्री अलाउ होता है, साथ साथ में ऑयल और कैटलिस्ट भी अलाउड है। ए ए में ऑयल कैटलिस्ट अलाउड नहीं है क्योंकि वो फिजिकली इनकॉर्पोरेटेड दिखता नहीं है, फिजिकली इनकॉर्पोरेटेड दिखता नहीं है। ए में, डीएफआई में ऑयल भी ला सकते हो, कैटलिस्ट भी ला सकते हो। Okay, consume utilise in production process of export product. Import of tyre under DFI scheme is not allowed, tyre allowed नहीं है। सेकंड, ड्यूटी एग्जाम्प्टेड, इसमें सिर्फ बीसीडी का बेनिफिट मिलता है, बाकी ड्यूटीज लगती है, एंटी डंपिंग ड्यूटी वगैरह होगी। ये एसीडी लगता होगा तो एसीडी का क्रेडिट मिल जाता है, तो ओनली बीसीडी का बेनिफिट इसमें दिया गया है। Drawback as per rate determined और fix by custom authority shall be available for duty paid inputs under export product. हाँ, ये तो दोनों में मिलता है, ये, अ, ए में भी आपको ड्रॉबैक मिल जाता है, यानी ऑलरेडी आपके पास कोई ड्यूटी पेड गुड्स हो गए, अ, या सेकंड आपके पास डोमेस्टिक मार्केट से गुड्स खरीदे होगे जिसमें ड्यूटी पेड गुड्स हो गए, तो वो केस में आपको ये ड्रॉबैक यहाँ पे मिल जाता है। और इसमें भी आपको, अ, ड्यूटी पेड इनपुट्स अगर आप यूज़ कर रहे हो तो उसका ड्रॉबैक क्लेम कर सकते हो। ओके, तो दो चीज़ें हैं कि एक ऐसा इंपोर्ट कर रहे हो जो ऑलरेडी पता है कि एक्सपोर्ट के लिए, तो उसके ऊपर ड्यूटी देने की जरूरत नहीं है, स्पेशली बीसीडी। और एक ऐसा इनपुट यूज़ कर रहे हो जिसके ऊपर ड्यूटी हमने पहले दे दिया क्योंकि पुराना स्टॉक था या डोमेस्टिक मार्केट से खरीदा है, ओके, तो उसका आप ड्रॉबैक क्लेम कर सकते हो। Next third, eligibility. DFI is issued on post export basis for product for which CON is notified. अब पोस्ट एक्सपोर्ट बेसिस मतलब क्या? मतलब ये है कि आपके पास ऑर्डर पहले से नहीं है। एडवांस ऑथराइजेशन दोनों केस में मिलता है। एडवांस ऑथराइजेशन आपके पास पहले से ऑर्डर है, ओके, पहले से ऑर्डर है, ओके, सुनो ध्यान से, ये बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। पहले से ऑर्डर है और आप गए आरए के पास कि भाई सर मेरे पास पहले से ऑर्डर है, आप मुझे, अ, एडवांस ऑथराइजेशन दे दो, अ, या फिर आप बाद में annual requirement, I repeat annual requirement में आप एक ईओ ले रहे हो कि सर मेरी एनुअल रिक्वायरमेंट इतनी है, दो साल का डेटा है मेरे पास, आप मेरे को, मैं इतना एक्सपोर्ट करता हूँ, तो एनुअल रिक्वायरमेंट में आपने बाद में भी एक्सपोर्ट किया तो भी चलता है। ये डीएफआई जनरली कब प्रीफर किया जाता है कि आप, आप जब ये डीएफआई स्कीम में जा रहे हो, I repeat, जा, जब आप ये डीएफआई स्कीम में जा रहे हो, आपके पास तब एग्जिस्टिंग कोई एक्सपोर्ट ऑर्डर नहीं है, ओके, डीएफ एक्सपोर्ट ऑर्डर नहीं है, इसलिए वो एक्सपोर्टर जिनके पास अभी एक्सपोर्ट ऑर्डर नहीं है पर फ्यूचर में आ सकती है, ओके, उनके डेटा के बेस पर फ्यूचर में आ सकती है, तो वो ए ए उनको जल्दी, अ, लाइसेंस नहीं मिलता ए ए का, क्योंकि ए का बेसिक क्राइटेरिया वो देखते हैं कि आपके पास एक्सपोर्ट ऑर्डर है क्या, ओके, पहले से एक्सपोर्ट ऑर्डर है क्या, और एनुअल रिक्वायरमेंट में फिर वो बाद में भी एक्सपोर्ट किया तो चलता है, पर वो एनुअल रिक्वायरमेंट की अपनी अलग कंडीशन है। डीएफआई में ओके आप बाद में भी एक्सपोर्ट करोगे और पहले डीएफआई ले लिया तो भी चलता है। और जनरली ये पोस्ट एक्सपोर्ट जिसको करना है ओके वो लेता है, और ये और उसी प्रोडक्ट को मिलता है जिसका सियोन है। एक तीसरा डिफरेंस, एडवांस ऑथराइजेशन सियोन होगा या फिर आप सेल्फ डिक्लेरेशन, सेल्फ रेटिफिकेशन, क्योंकि आपके पास पहले से एक्सपोर्ट ऑर्डर है, या नॉर्म्स कमेटी से स्पेसिफिक आपने फिक्स कर लिया, ओके, तो वो यहाँ पे आपके पास पहले से एक्सपोर्ट ऑर्डर नहीं है। अब पहले से एक्सपोर्ट ऑर्डर नहीं है तो फिर यहाँ रिस्ट्रिक्शन क्या आ गया कि जो प्रोडक्ट का सियोन फिक्स है उसी प्रोडक्ट का आपको यहाँ पे डीएफआई मिलेगा। Application to be filed with concern regional authority before starting export under DFI. Okay, हाँ, क्योंकि आपके पास पहले से एक्सपोर्ट ऑर्डर नहीं थी, आपने इनपुट ला लिया डीएफआई में विदाउट ड्यूटी, बीसीडी स्पेशली, और बाद जब एक्सपोर्ट करोगे तो आपको आरए को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। Merchant exporter shall mention name and address of supporting manufacturer of export product और, uh, on export document, shipping bill, bill of export, tax invoice for export prescribed under GST rules. Okay, उसके बाद में next, no DFI for inputs which with actual user condition. ठीक है, uh, डीएफआई उनको नहीं मिलता है जो जहां एक्चुअल यूजर कंडीशन है, क्योंकि डीएफआई में ट्रांसफरेबल है। जैसे आपने हैंडबुक ओपन किया, हैंडबुक होती है, हैंडबुक में आपने देखा सियोन, सियोन के नीचे लिखा है एक्चुअल यूजर कंडीशन पे, मतलब क्या, ओके, ये इनपुट्स तभी लाने दिया जाएगा जो खुद यूज करेगा। तो फिर डीएफआई जनरली उन, अ, वो केस में नहीं मिलता है जहां एक्चुअल यूजर, यूजर कंडीशन लिखा हुआ है। हाँ, कुछ इनपुट्स में नहीं लिखा है, सियोन है पर नहीं लिखा है कि भाई एक्चुअल यूजर कंडीशन नहीं, मतलब वो ट्रांसफरेबल है। तो शॉर्ट में क्या, शॉर्ट में यह है कि एडवांस ऑथराइजेशन में आप इन, आप इनपुट ट्रांसफर नहीं कर सकते हो, आपको यूज करना पड़ता है। डीएफआई में सबसे बड़ा फायदा क्या है, ट्रांसफरेबल है। तो एक्सपोर्ट, कौन से एक्सपोर्टर डीएफआई लेते हैं, ओके, कि भाई जिनको ये है कि भाई देखो मेरे पास फ्यूचर में एक्सपोर्ट ऑर्डर आएगी, मुझे इनपुट लाने दो, नहीं आई तो मैं ट्रांसफर कर दूंगा, इनपुट ट्रांसफर कर दूंगा, तो उनको डीएफआई काम का है। DFI shall, shall not be issued for inputs which is subject to pre-import condition or where Sion prescribe actual user condition or certain other specified inputs with a pre-import condition. मतलब जो प्री इंपोर्ट कंडीशन है ना, सियोन की कंडीशन है और एक्चुअल यूजर कंडीशन है कि आपको ही यूज करना पड़ेगा, ओके, तो उसके लिए डीएफआई नहीं मिलता है, क्योंकि डीएफआई का बेसिक फीचर है कि ये ट्रांसफरेबल है। ओके, इसमें आप इनपुट किसी और को डिस्पोज कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे मिनिमम वैल्यू एडिशन यहाँ 20% है। वैल्यू एडिशन का फॉर्मूला वही है, क्या है, A minus B divided by B into hundred. Okay, ये वैल्यू एडिशन का फॉर्मूला है। Transferability, regional authority shall issue transferable DFI. आप डीएफआई किसी और को शिफ्ट कर सकते हो, इसके अंदर का इनपुट जो है आप इजीली शिफ्ट कर सकते हो। उसके बाद में next, validity of DFI, export shall be completed within 12 months from the date of online filing of application and generation of file number. क्योंकि आपके पास पहले से एक्सपोर्ट ऑर्डर नहीं है, इसलिए आपने इनपुट्स ले लिया और इनपुट्स ले लिया डीएफआई में, तो वहां से 12 महीने के अंदर एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। DFI is valid for 12 months from the date of issue.
No further revalidation shall be granted by regional authority. Separate DFI shall be issued for each Sion. यहाँ एनुअल नहीं मिलता है। ओके, यहाँ पे हर, हर बार ओके जब जब भी कंसाइनमेंट आपको एक्सपोर्ट करना है इस सियोन के लिए ओके आपको सेपरेट डीएफआई लेना है। ओके, तो आप दो तीन प्रोडक्ट बना रहे होगे तो दो तीन प्रोडक्ट के लिए अलग अलग आपको डीएफआई लेना पड़ेगा। Okay, next, common provision applicable to advance authorization or DFI scheme. Accounting of inputs. If Sion permit the use of generic inputs or alternate inputs, the name description of inputs in authorization must be match exactly with the name description of endorsed in shipping bill. कभी-कभी क्या इनपुट के नाम से नहीं हो रहा है पर जेनेरिक इनपुट्स है, मतलब वो नेचर के इनपुट्स है, तो यस आप वो नेचर के इनपुट्स सियोन के हिसाब से ला सकते हो और आपको शिपिंग बिल में बताना है कि वो मैच हो गया है। Next, at the time of discharge of export obligation और redemption, regional authority shall allow only the inputs that are specifically indicated in shipping bill together with the quantity. ख्याल रहे, अगर आपने एडवांस ऑथराइजेशन स्कीम लिया है या डीएफआई स्कीम लिया है तो एक्सपोर्ट का शिपिंग बिल बहुत डिटेल में दो, कौन सा गुड एक्सपोर्ट किया, सियोन के हिसाब से कौन-कौन से जेनेरिक इनपुट्स यूज किए गए, क्योंकि जो तुमने शिपिंग बिल में जेनेरिक इनपुट्स बताया उस पर ही आपको इंपोर्ट ड्यूटी फ्री अलाउ होगी। This applies also, this also supplies of SEZ and supplies made under deem export. चलो ठीक है। Importability and exportability of items that are prohibited, restricted or ST. Prohibited items, export import of items shall not be allowed under AA or DFI. अगर prohibited items होगा तो AA DFI नहीं मिलता है। Export of prohibited items A, A may be allowed under A if separately notified with or without condition. हाँ, वैसे जनरली तो अगर प्रोहिबिटेड होगा तो आपको AA DFI नहीं मिलता है, लेकिन स्पेशल परमिशन पे AA मिल सकता है, प्रोहिबिटेड आइटम्स पे AA मिल सकता है। स्टेट ट्रेडिंग एंटरप्राइजेस, ST मतलब स्टेट ट्रेडिंग एंटरप्राइजेस के item reserved for import by state trading enterprises cannot be imported against AA or DFI, but it can be procured from STE against ARO or invalidation letter. Okay, invalidation letter लेते हुए ARO, okay, तो वो सिचुएशन में आप जो है वो भी आइटम प्रोक्योर कर सकते हो जो स्पेशली STE के लिए प्रिजर्व करके रखे थे। Item reserved for export ST can be exported under AADFI only after obtaining no objection certificate from the STE. Restricted items. Import of restricted item is allowed under AADFI unless specifically disallowed. Export of restricted or SCOMET item shall be subject to all conditionalities and requirement of export authorization and permission. तो ये भी एक अच्छा पॉइंट है, ओके, कॉमन पॉइंट है कि क्या हमें एडवांस ऑथराइजेशन प्रोहिबिटेड आइटम का मिलेगा क्या? ए मिल सकता है, डीएफआई नहीं मिलेगा। बहुत सी केस में तो दोनों नहीं मिलते। स्टेट ट्रेडिंग एंटरप्राइजेस के गुड्स हम इंपोर्ट कर सकते हैं, कर सकते हैं, जिसका स्पेशल इनवैलिडेशन लेटर्स वगैरह लगेंगे, और हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, नो एनओसी लेना पड़ेगा एसटी से। और रिस्ट्रिक्टेड आइटम्स इंपोर्ट भी कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं, subject to various conditions. Now domestic sourcing of inputs. Holder of A or DFI can procure inputs from indigenous supplier, STE, EOU, ESTP, BTP, STP, direct import. ये ESTP electronic hardware technology park, biotechnological park, software technological park, ये आगे मैं आपको डिटेल में सब बताऊंगा, इनसे आप इनपुट्स प्रोक्योर कर सकते हो। Such procurements can be against ARO और invalidation letter. Validity of ARO और invalidation letter shall be coterminous with the validity of authorization. ठीक है।
Next, currency for realisation of export, freely convertible currency चाहिए और इंडियन रुपीस अगर आरबीआई अलाउ करता है तो इसमें ही आपको पैसा लाना पड़ेगा। Realisation and non realisation of export process can already discuss in general provision of import and export, वो पहले देखा हुआ है, पर पैसा कन्वर्टेबल फॉरेन एक्सचेंज में आना चाहिए, ओके, या इंडियन रुपीस में आना चाहिए। Next, reimport of exported goods, goods exported under AA और DFI may be re-imported in a same or sustain, substantially same from subject to specified condition. आप एक्सपोर्ट करके री-इंपोर्ट कर सकते हो सब्जेक्ट टू वेरियस कंडीशंस, जो जनरल कंडीशंस दिया है, ओके, तो इसमें कर सकते हो। चलो, और एक ड्यूटी रेमिशन स्कीम है, ड्यूटी ड्रॉबैक ऑलरेडी हम सेक्शन 75 ऑफ कस्टम्स एक्ट में पढ़ चुके हैं। तो इस तरह से हमने यहाँ पे दो मेजर स्कीम देखी और वो एक है ए ए जिसके ऊपर सवाल पूछे जाते हैं और डी एफ आई है, दोनों का डिफरेंस भी हम देखेंगे, मैं आपको लिखा के दूंगा। लेकिन ओके, ये सेशन हम यहाँ एंड करते हैं आज। वो ओके अच्छे से पढ़ो जो भी हमने देखा, और कल मैं थोड़ा इसको रिवाइज करूंगा और आगे बचा हुआ पोर्शन लूंगा। और कल मैं जो है इसमें, आ,
जो हमारे क्वेश्चनर के क्वेश्चंस है वो हम कवर करेंगे, जो आपके क्वेश्चन में दिए गए। और आपको ये बता दूं कि ये Foreign Trade Policy मई 24 एग्जाम को वही अप्लीकेबल है जो नवंबर को अप्लीकेबल थी, क्योंकि इसमें 5 साल तक बहुत कम रेयरली चेंज होते हैं, तो वही Foreign Trade Policy आपको कंटिन्यू रहेगी। थैंक यू सो मच, मिलते हैं कल।